Hello friends, welcome to my channel. I am Akanksha Grehari. आज मैं आपको जीएस दृष्टि के भारतीय इतिहास में आधुनिक भारत के इतिहास पूरा एक ही वीडियो में बताने जा रही हूँ। देखिए, वैसे तो सारे सेगमेंट हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, लेकिन आज भी इसका वेटेज है बहुत ज़्यादा है। आधुनिक भारत के इतिहास यानी मॉडर्न हिस्ट्री का वेटेज आज भी बहुत ही ज़्यादा है। जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लगा रहे होंगे तो मॉडर्न हिस्ट्री से क्वेश्चन आपको बहुत देखने को मिले होंगे। देखिए, मैंने आपको बताया है कि इस बुक की खास बात यह है कि इसमें चित्रात्मक प्रस्तुति की गई है, मीन्स सभी टॉपिक को बहुत ही अच्छे से चित्र के माध्यम से और रे डायग्राम के माध्यम से कवर किया गया है।
देखिए, मैंने पहले ही बताया कि जिन लोगों ने पहले से हिस्ट्री को पढ़ रखा है वे इस सीरीज को रिवीजन के तौर पर ले सकते हैं, बट जिन लोगों ने बिल्कुल भी नहीं देखा है वो भी ये सीरीज़ देख सकते हैं, क्योंकि मैंने बताया कि इसमें मैंने बहुत ही अच्छे से, बहुत ही बेसिक से सारे टॉपिक को कवर किया गया है। देखिए, इसमें उतना ही दिया है जो एग्जाम की दृष्टि से आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप मोटी मोटी बुक को पढ़कर एग्जाम दे सके, क्योंकि आप देख रहे हैं एग्जाम का टाइम बहुत ही कम है। जब वो RO/ARO की बात कर लेते हैं, चाहे UPPCS की बात कर लेते हैं, तो आप इस सीरीज एग्जाम देने से पहले सीरीज को जरूर देख कर जाए, चाहे दो दिन पहले ही आप इसको रिवीजन के तौर पर जरूर लेके जाएं। देखिए, मैं आपको बता रही हूँ कि मैं क्या कवर करूँगी आज, आधुनिक भारत के इतिहास पूरा। आप देख रहे हैं कितना कम पेज में, कितना कम पेज में पूरा आधुनिक भारत का इतिहास इसमें कवर कर दिया गया है। तो आइए हम देखेंगे इसमें हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे। देखिए, लेक्चर देखने के बाद आप, आप लोग फीडबैक जरूर शेयर करिएगा और लेक्चर कैसा लगा आपको ये भी बताना है, और लेक्चर जितना हो सके आप शेयर करिए। ओके फ्रेंड्स, आइए देखते हैं हम लोग आज क्या-क्या पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे यूरोपीय कंपनी का आगमन, क्षेत्रीय राज पंजाब एवं मैसूर के बारे में, गवर्नर या गवर्नर जनरल वायसराय के बारे में, भू राजस्व व्यवस्था, धन का बहिर्गमन सिद्धांत, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, अन्य जन आंदोलन, आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास, आधुनिक भारत में प्रेस का विकास, सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन, कांग्रेस से पूर्व स्थापित राजनीतिक संस्थाएं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारत में क्रांतिकारी आंदोलन, भारत में बाहर क्रांतिकारी गतिविधियां, बंगाल विभाजन तथा स्वदेशी आंदोलन विविध। और हम देखेंगे होम रूल लीग आंदोलन, महात्मा गांधी, किसान आंदोलन और किसान सभा, ट्रेड यूनियन एवं साम्यवादी दल, रोलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड, खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, स्वराज पार्टी, 1920 के दशक के दौरान भारत में क्रांतिकारी लाला लाजपत राय, साइमन कमीशन, ला, कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन, सविनय अवज्ञा आंदोलन से लेकर भारत का विभाजन एवं स्वतंत्रता, फिर गीत, पुस्त-, पत्रिकाएं, पुस्तकें और उनके लेखक और मिसलेनियस, ये सब हम आज सारा एक ही वीडियो में कंप्लीट करेंगे, जिससे आप कम टाइम में रिवीजन कर सकें। मैंने बताया कि आप लेक्चर को देखकर जरूर फीडबैक शेयर करिएगा। ओके फ्रेंड्स, आइए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर।
सबसे पहले हम देखेंगे इसमें आधुनिक भारत का इतिहास, जो कि अभी भी इसका वेटेज बहुत है एग्जाम में। वैसे मैंने अभी बताया है कि वेटेज तो सारे सेगमेंट का है, लेकिन अभी भी इसका वेटेज बहुत है। तो आइए सबसे पहले हम क्या देखते हैं टॉपिक कौन सा, यूरोपीय कंपनियों का आगमन। देखिए इसमें सबसे आपसे क्वेश्चन ऐसे बनते हैं कि बताइए कि यूरोपीय कंपनी का आगमन, आगमन सबसे पहले कौन-कौन से हुए हैं, यानी कि आपको दे दिया जाएगा चार ऑप्शन और आपसे पूछ लिया जाएगा कि पहले कौन आई थी, फिर उसके बाद कौन आई थी और आखिरी में कौन आई थी। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। ओके, आइए देखते हैं। तो आप इतना याद रखिए, ये क्वेश्चन बहुत बनते हैं, आप यहीं पे याद कर लीजिए। सबसे पहले जो कंपनी हमारी आई थी भारत में वो पुर्तगाली आई थी, फिर कौन सी आई थी, डच आई थी, फिर अंग्रेज आई थी। कौन सी आई थी, अंग्रेज, अंग्रेज आई थी। कौन आई थी कंपनी, कंपनी अंग्रेज आई थी, फिर अंग्रेज आई ब्रिटिश, फिर, फिर क्या आई थी, डेन आई थी और फिर फ्रांसीसी आई थी। तो ये आप पूरा याद रखिएगा, ये आप पूरा सीरीज याद कर रखिएगा। सबसे पहले कौन सी आई थी, आप फिर से करिए। सबसे पहले पुर्तगाली आए थे, यानी कि पुर्तगाल लोग आए थे, फिर डच आए थे, फिर कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं अंग्रेज आए थे, फिर इसके बाद डेन आए थे, फिर फ्रांसीसी आए थे, ठीक है, फिर फ्रांसीसी आए थे। आप याद रखिए। देखिए एक क्वेश्चन और बनता है, सबसे पहले भारत में आने वाली कंपनी कौन सी थी, सबसे पहले कौन सी थी, तो वो थी पुर्तगाली, और आखिरी सबसे बाद में भी जाने वाली कौन सी थी, तो वो भी पुर्तगाली ही थी, ठीक है। ओके, आइए सबसे पहले हम देखते हैं पुर्तगाली। देखिए पुर्तगाली वास्को डी गामा का नाम आता है। वास्को डी गामा क्या आपने जानते हैं कि क्या है कि वास्को डी गामा भारत आए थे, जिन्होंने, अ, किसने स्वागत किया था, जैमोरिन, जैमोरिन द्वारा इनका स्वागत किया गया था। कहाँ पे आए थे, ये कालीकट में आए थे। कहाँ पे, कालीकट में आए थे। और हाँ देखिए, लौटते समय ये जो अपने साथ मसाला ले गए थे, इनको व्यापार के साठ गुना अधिक मुनाफे की प्राप्ति मिली थी। और जो वास्को डी गामा ही हैं जो भारत के लिए नए समुद्री मार्ग की खोज की थी। किसने की थी, नए समुद्री मार्ग की खोज? वास्को डी गामा। और ये भी अपडेट याद रखिएगा 1498, ठीक है, चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। और इनके सहायक कौन है, अहमद इब्न मजीद सहायक हैं इनके। तो ये था पुर्तगाली के बारे में, जो इतना इंपॉर्टेंट है, ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बना हुआ है। अब नेक्स्ट देखिए क्या आते हैं पुर्तगाली में, फ्रांसिस्को दा अल्मीडा। देखिए भारत में पदभार ग्रहण करने वाला प्रथम पुर्तगाली वायसराय कौन था, फ्रांसिसो, फ्रांसिस्को दा अल्मीडा थे। इन्होंने कब किया था, 1505 में किया था। और इन्होंने ही एक पॉलिसी लाई थी, ब्लू वाटर पॉलिसी। कौन सी पॉलिसी, ब्लू वाटर पॉलिसी। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि ब्लू वाटर पॉलिसी किसकी है, तो किसकी है, द अल्मीडा की है। यानी नीले शांत जल की नीति का प्रतिपादक भी इनको कहा जाता है। इनका किस लिए आई थी, हिंद महासागर में प्रभुत्व स्थापना हेतु। नेक्स्ट देखिए क्या है, अल्फांसो दा अल्बुकर्क। कौन से हैं, अल्फांसो दा अल्बुकर्क। ये भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक इन्हें ही माना जाता है। बट अगर एग्जाम में क्वेश्चन आपसे बनता है कि भारत में पदभार ग्रहण करने वाला प्रथम पुर्तगाली वायसराय कौन था, तो आप क्या लगाएंगे, द अल्मीडा।
फ्रांसिस्को दा अल्मीडा थे। लेकिन अगर वास्तविक संस्थापक की बात करें तो अल्फांसो दा अल्बुकर्क थे। अब देखिए इन्होंने क्या किया था, 1510 ईस्वी में बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से गोवा को छीना था। गोवा को इन्होंने छीना था। मलक्का, मलक्का एवं हरमुज पर इन्होंने अधिकार कर लिया था। मलक्का कहाँ पे है? दक्षिण पूर्व एशिया की प्रमुख मंडी है। और हरमुज कहाँ है? फारस की खाड़ी के मुहाने पर स्थित है, उसे हरमुज है। तो मलक्का एवं हरमुज पर इन्होंने अधिकार कर लिया था। कोचीन, कोचीन यानी कोचीन कहाँ है? भारत में। प्रथम यूरोपीय एवं पुर्तगाली दुर्ग का निर्माता भी इनको कहा जाता है। कौन है? कोचीन, भारत में है कोचीन, जानते हैं आप, ठीक है। प्रथम यूरोपीय एवं, सबसे पहले कहा प्रथम यूरोपीय एवं पुर्तगाली, यूरोपीय अगर पूछा जाए एवं पुर्तगाली दुर्ग का निर्माता किसको माना जाते हैं? अल्फांसो द अल्बुकर्क को माने जाते हैं, ठीक है, ओके। अब देखिए डच इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो हम आते हैं देखते हैं ईस्ट अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी। इसका देखिए आरंभिक वर्ष क्या है? वर्ष पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में इंग्लैंड में एक मर्चेंट एडवेंचर्स नामक दल द्वारा शुरुआत की गई थी। दिसंबर 1600 में, याद रखिएगा ये डेट इंपॉर्टेंट है, दिसंबर 1600 में कंपनी का निगमीकरण तथा एलिजाबेथ प्रथम द्वारा कंपनी को पूर्व के साथ व्यापार करने हेतु एकाधिकार पत्र प्रदान किया गया था। ये कितने वर्षों के लिए था? केवल 15 वर्षों के लिए था। उस समय मुगल बादशाह कौन थे? अकबर थे, याद रखना, ठीक है, अकबर थे। बस अब इतना याद रखिएगा कि 1600 ईस्वी में, 1600 में क्या किया गया था? एलिजाबेथ प्रथम द्वारा कंपनी को पूर्व के साथ ये व्यापार करने की इनको अनुमति दे दी गई थी, एकाधिकार पत्र प्रदान किया गया, तो भी कितने वर्षों तक के लिए? 15 वर्षों के हेतु। और यहाँ पे भारत के उसमें मुगल बादशाह कौन थे? अकबर थे। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, 1611 ईस्वी में कंपनी द्वारा सर्वप्रथम अस्थायी कारखाना, कौन सा अस्थायी, स्थायी अभी नहीं, तो सर्वप्रथम अस्थायी कारखाना मसूलीपट्टनम में स्थापित किया गया था। और उस समय मुगल बादशाह कौन से थे? मुगल शासक कौन थे? जहांगीर थे, ठीक है, जहांगीर थे। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं ऐसे कि सर्वप्रथम अस्थायी कारखाना कहाँ पे स्थापित किया गया था, तो आप क्या बताएंगे? मसूलीपट्टनम में अंग्रेजों द्वारा। और फिर क्या किया गया था दो साल बाद 1613 ईस्वी में सूरत में, कहाँ पे? सूरत में, सूरत में अंग्रेजों का प्रथम स्थायी कारखाना स्थापित किया गया था, ठीक है, मसूलीपट्टनम में अस्थायी और सूरत में स्थायी कारखाना खोला गया था। ये ध्यान रखिएगा, दोनों क्वेश्चन बन चुके हुए हैं। अब देखिए क्या आते हैं नेक्स्ट, देखिए डेन भी इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, तो हम आते हैं, हैं किस पे? फ्रांसीसी पे। फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी क्या है? फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी, इनका मूल नाम क्या है? कंपनी फ्रांसीसी देश इंदेश ओरी ओरिएंटलेस। क्या है? ओरिएंटलेस है। देखिए मैंने बताया था कुछ वर्ड इतने इसके उच्चारण टफ होते हैं, लेकिन आप एक से दो बार आप रिवाइज करेंगे, रिपीट करेंगे तो आपको पढ़ने में आसान हो जाएंगे, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी? सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। और किसके अनुरोध पर? उनके जो मंत्री थे काल्बर्ट के अनुरोध पर लुई फोर्टीन द्वारा। आप इतना रखिए कि लुई फोर्टीन द्वारा, ठीक है। इसकी प्रकृति क्या है? राज्य द्वारा निर्मित है। खर्च हेतु धन राज्य द्वारा प्रदान किया गया था। देखिए सिक्सटीन सिक्सटी सेवन ईस्वी में फ्रांसिस कैरो अभियान दल के साथ भारत रवाना हुआ। किसके द्वारा? किसके, कौन रवाना हुआ? फ्रांसिस कैरो। फिर सिक्सटीन सिक्सटी एट ईस्वी में सूरत में प्रथम फ्रांसीसी व्यापारिक कारखाने की स्थापना की है। इन्होंने भी सूरत में भी कारखाने की स्थापना कर ली थी। अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आइए देखते हैं। देखिए मैंने बताया है कि महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन होते हैं वो इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए आप इसको इग्नोर बिल्कुल भी नहीं करिएगा। आइए देखते हैं क्या है। अंग्रेजों के व्यापार केंद्र के लिए हुगली के स्थान पर सूतानूती यानी कि या, या सूता, सूतानूती बोलिए या सुतनौती का चयन करने वाला कासिम बाजार का बाजार की फैक्ट्री का प्रमुख कौन था? जॉब चरनाक। कौन था? जॉब चरनाक था, ठीक है, जॉब चरनाक था। क्या था? हुगली के स्थान पर सूतानूती का चयन, यानी हुगली के स्थान पर सूतानूती का चयन करने वाला कासिम बाजार की फैक्ट्री का प्रमुख कौन था? जॉब चरनाक था। कोची ब्रिटिश उपनिवेश के तहत सम्मिलित हुआ। कब हुआ? हुआ 1814 में जो कोची है, कोची है ब्रिटिश उपनिवेश के तहत ये भी सम्मिलित हुआ। अब देखिए क्या है, अंग्रेजी शासनकाल में अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध भारतीय राज्य कौन था? कौन था? बिहार था। पुर्तगालियों को स्वाली नामक स्थान पर हराने वाले अंग्रेज अधिकारी का नाम था थॉमस बेस्ट। यानी कि क्या है, पुर्तगालियों को हरा दिए थे अंग्रेज, तो उनका नाम कौन से अंग्रेज ने हराया था? थॉमस बेस्ट ने। हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए अड्डे के रूप में प्रयोग करने वाली यूरोपीय शक्ति कौन थी? पुर्तगाली। जो पुर्तगाली थी इन्होंने क्या किया था? हुगली को क्या कर दिया था? बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के अड्डे के रूप में प्रयोग कर, प्रयोग किया था इन्होंने। नेक्स्ट देखिए क्या है, यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों के भारत आने का क्रम क्या है? मैंने अभी बताया था, सबसे पहले पुर्तगाल है, फिर डच है, फिर अंग्रेज है, फिर डेन है, फिर फ्रांसीसी, सबसे लास्ट में फ्रांसीसी है, ठीक है, फ्रांसीसी कंपनी सबसे लास्ट में आई थी। अब देखिए कुछ और प्रश्न है, देखिए क्या है, भारत में सबसे पहले आने वाले कौन है? सबसे पहले आने वाले पुर्तगाली है, अभी हमने बताया था, और सबसे अंत में जाने वाले भी पुर्तगाली हैं, ठीक है। कब गए थे? 1961 में गए थे, ठीक है, 1961 में पुर्तगाली गए तो कब आए थे? चौदह सौ अट्ठानवे में ये आए थे। नेक्स्ट देखिए क्या है, यूरोपीय शक्तियों में सर्वप्रथम भारत में सामुद्रिक व्यापारिक केंद्र स्थापित किया, इसके द्वारा पुर्तगाली व्यापारियों ने। पुर्तगालियों ने अपनी दूसरी फैक्ट्री स्थापित की कहाँ पे? कन्नूर में। कहाँ पे? कन्नूर में स्थापित की। नेक्स्ट देखिए, हुगली स्थित पुर्तगाली बस्तियों को पूरी तरह से नष्ट किया। किसने नष्ट किया है? हुगली में जो इनकी पुर्तगाली बस्ती है उसको नष्ट किया किसने? मुगल बादशाह शाहजहां द्वारा नष्ट कर दिया गया है। प्रथम डच फैक्ट्री की स्थापना स्थल कौन सी है? मसूलीपट्टनम है। क्या है? मसूलीपट्टनम है। ये भी ये भी अस्थायी कारखाना किसका था? अंग्रेज का भी। ठीक है। डचों की डचों की बंगाल में प्रथम फैक्ट्री की स्थापना स्थल क्या है? पीपली। डच ने भी बंगाल में प्रथम फैक्ट्री की स्थापना की थी, तो वो कहाँ था, कौन से स्थान है? पीपली नामक स्थान पे इन्होंने की थी। ओके, आप इन दोनों क्वेश्चनों में आप कंफ्यूजन कंफ्यूज मत हो जाइएगा। देखिए, प्रथम अगर एग्जाम में आता है प्रथम डच फैक्ट्री की स्थापना स्थल कहाँ है, तो मसूलीपट्टनम आप बताएंगे। ठीक है, अगर पूछते हैं कि बंगाल में यानी डचों की बंगाल में प्रथम फैक्ट्री की स्थापना कहाँ पे की गई थी, तब आप बताएंगे पीपली में। ठीक है, ओके। अब आइए देखते हैं हम क्या है। देखिए, विभिन्न यूरोपीय कंपनियां हैं जो जिनकी स्थापना वर्ष है। आइए हम सब देखते हैं कि कब कब इनकी कंपनी की स्थापना हुई थी। देखिए, सबसे पहले कौन सी आई थी? पुर्तगाली कंपनी। किस नाम से? इस्तादो द इंडिया। सबसे कब आई थी? 1505 ईस्वी में आई थी। अब देखिए, 1600 ईस्वी में कौन सी आई थी? The governor and company of merchants of London trading in to the East Indies. यानी कहने का मतलब है अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी कब आई थी? 16 में आई थी। फिर डच आई थी, फिर अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी। ठीक है, फिर कौन सी आई थी? डच आई थी। 1602 ईस्वी में डच आई थी। किस नाम से? डच ईस्ट इंडिया कंपनी। इसका नाम क्या है? वेरेनिगदे ओस्ट इंडिसे कंपनी। फिर डेन आई थी, डेन आई थी, डेन ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से कब आई थी? 1616 में। फिर 1664 में कौन सी आई थी? कंपनी फ्रांसीसी देश इंदेश ओरिएंटलेस फ्रांसीसी, ये आई थी। ठीक है, ओके। अब आइए नेक्स्ट देखिए, कुछ महत्वपूर्ण संधियां हैं, ट्रिटी हैं, जो कि हम आइए देखते हैं और एग्जाम में पूछ लिया जाता है। देखिए, इलाहाबाद की दो संधि हुई थी। देखिए, जो प्रथम संधि है ये कब हुई थी? याद रखिएगा डेट पूरा, 12 अगस्त 1765 में, पैंसठ में हुई थी। किसके बीच में हुई थी? अंग्रेजों और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के मध्य। किसके, किस किस के मध्य? अंग्रेजों एवं और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के मध्य। और इलाहाबाद की द्वितीय संधि भी कब हुई थी? 16 अगस्त, यानी कुछ दिन बाद ही 16 अगस्त 1765 में हुई थी। कौन कौन से थे इसके पक्ष? अंग्रेजों और अवध के नवाब शुजाउद्दौला के मध्य हुई थी। ठीक है, ये थी इलाहाबाद की संधि। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बने हुए हैं। अब देखिए, मंगलौर की संधि, मंगलौर की संधि कब हुई थी? सत्रह सौ चौरासी में मंगलौर की संधि हुई थी अंग्रेज और टीपू सुल्तान के बीच में। अब देखिए, और मद्रास की संधि कब हुई थी? 1769 में मद्रास की संधि हुई थी अंग्रेज और हैदर अली के बीच में। ये भी इंपॉर्टेंट है। सालबाई की संधि सत्रह सौ बयासी ईस्वी में अंग्रेज और मराठे के बीच में सालबाई की संधि हुई थी। देखिए इसमें जितनी भी संधियां हैं, चार हैं संधि, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। अब देखिए क्या है, प्रमुख डच व्यापारिक केंद्र कौन-कौन से हैं, बस एक बार आप देख लीजिए कौन-कौन से नाम। अहमदाबाद, नागपट्टिनम, चिंसुरा, मसूलीपट्टनम, सूरत, पीपली, भरूच, आगरा, कोचीन, ये थे प्रमुख डच व्यापारिक केंद्र। अब भाई नेक्स्ट देखिए क्या है, आंग्ल फ्रांसीसी संघर्ष हुआ था। कब हुआ था आंग्ल फ्रांसीसी संघर्ष? आइए हम देखते हैं क्या है। देखिए कर्नाटक का प्रथम युद्ध कब हुआ था? कर्नाटक का प्रथम युद्ध हुआ था 1746 से 1748 ईस्वी तक हुआ था, ठीक है, के बीच में हुआ था। उसका कारण क्या था उस समय का, तात्कालिक कारण क्या था? अंग्रेज कैप्टन बर्नेट के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना द्वारा कुछ फ्रांसीसी जहाज़ों पर अधिकार कर लिया गया था। यानी कि क्या हुआ था, अंग जो अंग्रेज कैप्टन बर्नेट के नेतृत्व में जो अंग्रेजी सेना द्वारा फ्रांसीसी जहाज पर इन्होंने अधिकार कर लिया था। और क्या, ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार युद्ध का विस्तार मात्र। एक्सला, ये कई बार कई बार पूछा गया है, एक्सला सापेल की संधि संधि कब हुई थी? तो 1748 में हुई थी। इसी से ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रिया का, ऑस्ट्रेलिया नहीं ऑस्ट्रिया जो कि यूरोप की कंट्री है, ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकार युद्ध समाप्त हो गया है। किस कौन सी संधि से? कई बार एग्जाम में पूछता है, एक्सला सापेल की संधि से। वांडीवास युद्ध अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में हुआ था। कब हुआ था? 1760 में हुआ था। अंग्रेज और, और अंग्रेज कौन थे इनमें से? अंग्रेज कौन थे? आयर कूट अंग्रेजी सेना का कर रहे थे नेतृत्वकर्ता, काउंट डी लाली फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व कर रहे थे। और इसका क्या हुआ परिणाम? अंग्रेज विजेता हो गए। समझ गए? कई बार पूछा गया कि वांडीवास का युद्ध अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में हुआ था, कब हुआ था? 1760 में हुआ था। और जो कौन नेतृत्व करता थे? अंग्रेजी सेना का नेतृत्व जो कर रहे थे वो आयर कूट थे, और फ्रांसीसी सेना का जो जो कर रहे थे नेतृत्व वो थे काउंट डी लाली थे। और कौन विजयी हुए? अंग्रेज विजयी हुए। ये आपको याद रखना है। अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण वर्ष हैं, आइए हम लोग एक एक करके देखते हैं। आइए सबसे पहले अगर हम बात करें, देखते हैं हम पंद्रह सौ उनतीस, किसकी? पंद्रह सौ उनतीस से है 1538 ईस्वी में क्या हुआ है? नूनो दा कुन्हा ये पुर्तगाली गवर्नर थे। पंद्रह सौ उनतीस से 1538 ईस्वी में क्या है? नूनो दा कुन्हा पुर्तगाली गवर्नर थे। बस आप इसको ऐसे याद रखिएगा। 1505 ईस्वी में क्या हुआ था? फ्रांसिस्को दा अल्मीडा वायसराय नियुक्त हुए थे, ये हमने पहले डिस्कस कर चुके हुए हैं। अब क्या है, अज्जी दीव, कन्नानोर व कन्नूर, कन्नानोर बोलो या कन्नूर में पुर्तगाली दुर्गों का निर्माता किसको मानते हैं? फ्रांसिस्को दा अल्मीडा को मानते हैं, फ्रांसिस्को दा अल्मीडा को। फिर क्या हुआ था, वर्ष 1961 में क्या हुआ था? मैनुअल एंटोनियो वस्सालो एस सिल्वा, सिल्वा, ये गोवा का पुर्तगाली गवर्नर जनरल थे। ठीक है, जब यानी कि पुर्तगाल जा रहे थे, देखिए पुर्तगाल कब जा रहे गए थे? उन्नीस सौ इकसठ में। तो उस समय कौन थे गोवा का पुर्तगाली गवर्नर जनरल? मैनुअल एंटोनियो वास वासलो ए सिल्वा। पुर्तगाली शक्ति का भारत से पलायन हो गया था उस समय, उस समय। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट देखिए पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में क्या हुआ था। देखिए गियासुद्दीन महमूद शाह, ये बंगाल के शासक थे। इन्होंने क्या किया, सतगांव और चटगांव में पुर्तगाली को, पुर्तगालियों को फैक्ट्री स्थापित करने की इन्होंने क्या कर दी है, अनुमति दे दी गई है। एक बार आइए हम रिपीट करते हैं। देखिए पंद्रह सौ पाँच ईस्वी में कौन आए थे, फ्रांसिस्को द अल्मीडा वायसराय नियुक्त हुए थे। इन्होंने यहाँ पे अज्जी दीव और कन्नानूर में पुर्तगाली दुर्गों का निर्माता माना जाते हैं। और फिर क्या हुए हैं, नूनो द कुन्हा पुर्तगाली गवर्नर बनकर आए हैं पंद्रह सौ उनतीस में। फिर पंद्रह सौ चौंतीस में गियासुद्दीन मोहम्मद महमूद शाह ने, जो कि बंगाल के शासक थे, इन्होंने क्या कर दिया गया है, क्या किए हैं कि सतगांव और चटगांव में पुर्तगालियों को फैक्ट्री स्थापित करने की अनुमति दे दी गई है। और भारत कब छोड़े थे, उन्नीस सौ इकसठ में भारत छोड़ दिए गए थे। छोड़ दिए गए थे कौन, किसके द्वारा छोड़ा, छोड़ा गया था भारत, पुर्तगालियों द्वारा। अब देखिए क्या हुआ था, एक संधि हुई थी जिसको बोलते हैं वैवाहिक संधि। ये कब हुई थी, सोलह सौ इकसठ में एक संधि हुई थी। चार्ल्स द्वितीय ये इंग्लैंड के सम्राट हैं और उनकी जो बेटी थी पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन, कैथरीन उनकी बेटी थी जो पुर्तगाली राजकुमारी है। इनका विवाह हुआ है, कब हुआ है विवाह, सोलह सौ बासठ में विवाह हुआ था। इन्होंने चार्ल्स द्वितीय जो, जो इंग्लैंड के सम्राट हैं उनको दहेज के रूप में बम्बई दे दिया गया था। ठीक है, आप देखिए दहेज के रूप में भी बहुत कुछ दिया जाता है, तो इन्होंने क्या कर दिया था, पूरा बम्बई ही दहेज के रूप में दे दिया गया था चार्ल्स द्वितीय को। किसके द्वारा, पुर्तगालियों द्वारा। अब देखिए क्या है, फिर सोलह सौ अड़सठ में, सोलह सौ अड़सठ में चार्ल्स द्वितीय बम्बई द्वारा, जो इंग्लैंड के सम्राट थे चार्ल्स द्वितीय, उन्होंने क्या कर दिया है, दस पाउंड वार्षिक किराए पर, दस पाउंड वार्षिक किराए पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को प्रदान कर दिया गया है। जो बम्बई है वो दस पाउंड वार्षिक किराए पर इनको दे दिया गया है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को इन्होंने दे दिया है। यहीं से स्टार्ट होती है इनकी, इनकी अधिकार, किनकी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की। ठीक है, ओके। अब देखिए क्या है, एक है हमारा, अ, ये विविध, आइए देखते हैं विविध क्या है। राजसी उपाधि अधिनियम ये कब पारित हुआ था, ये पारित हुआ था अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में पारित हुआ है। किसके द्वारा पारित किया गया है, ब्रिटिश संसद द्वारा पारित किया गया था। इसका प्रावधान क्या है, महारानी विक्टोरिया भारत की सामग्री घोषित हुई थी। कब हुई थी, जनवरी अठारह सौ सतहत्तर में घोषित की दी गई थी। किस, महारानी विक्टोरिया।
ठीक है, राजसी उपाधि अधिनियम, ये याद रखिएगा कि महारानी विक्टोरिया भारत की सामग्री बन गई है। कब बनी है? 1877 में। देखिए एक अधिनियम आया था, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, ये किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था, किसके समय में? लॉर्ड डलहौजी के समय में। कब अधिनियम तिथि है? 26 जुलाई अठारह सौ, अठारह सौ छप्पन में। उस समय गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड कैनिंग थे। और नियम 15 है, याद रखिएगा, लॉर्ड कैनिंग थे गवर्नर जनरल, और किसके समय में? लॉर्ड डलहौजी के समय में। इसमें जो भी था नियम 15, विधवा विवाह वैध है और उससे उत्पन्न संतान भी वैध हैं। अब देखिए कुछ प्रश्न है, आइए हम देखते हैं। देखिए रणजीत सिंह तोप गोला और बारूद बनाने के कारखाने स्थापित किए थे, कहाँ पे? लाहौर तथा अमृतसर में। आमेर के सवाई जयसिंह ने यूक्लिड के रेखा गणित के तत्वों का अनुवाद कराया किस भाषा में? संस्कृत भाषा में। संग्रे-, श्रृंगेरी मंदिर में शारदा देवी की मूर्ति निर्माण हेतु धन देने वाले मुस्लिम शासक का नाम कौन थे? कई बार पूछा गया है कि श्रृंगेरी मंदिर में शारदा देवी की मूर्ति निर्माण करने हेतु मुस्लिम शासक कौन था? तो वो कौन था? टीपू सुल्तान था। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, लॉर्ड हेस्टिंग ने पेशवाई को समाप्त किया, कब किया है? 1818 ईस्वी में। द पायनियर समाचार पत्र का प्रारंभ अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में इलाहाबाद, जो कि अब प्रयागराज से किया था, किसने? जॉर्ज एलन ने। 1878 ईस्वी में देसी भाषा, ये इंपॉर्टेंट है, 1878 ईस्वी में देसी भाषा जो वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम से बचने के लिए रातों रात अंग्रेजी भाषा में रूपांतरित की गई पत्रिका कौन सी थी? अमृत बाजार पत्रिका। क्या था ये आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि vernacular press act, vernacular press act कब आया था? तो ये आया था 1878 में आया था। ये क्या था, मतलब देसी भाषा में, में पत्रिका छापी जाती थी, लेकिन इस अधिनियम से बचने के लिए रातों रात अंग्रेजी भाषा में रूपांतरित कौन सी की गई थी पत्रिका? अमृत बाजार पत्रिका। ठीक है, अब आइए देखिए बंगाल के नवाब और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, आइए हम एक एक करके एक एक के बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं मुर्शिद कुली खान। क्या हुआ था? मुर्शिद कुली खान ने क्या किया था? मुगल सम्राट द्वारा स्वतंत्र रूप से बंगाल में नियुक्त अंतिम गवर्नर कौन है? मुर्शिद कुली खान है। इन्होंने क्या किया था? इजारा व्यवस्था भूमि बंदोबस्त में प्रारंभ किया गया था। राजधानी इन्होंने क्या किया था? ढाका से मकसूदाबाद या मुर्शिदाबाद स्थानांतरित इन्होंने किया था। ठीक है, मुर्शिद कुली खान ने क्या किया था? जब औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी तो इन्होंने क्या कर दिया था कि बंगाल को क्या कर दिया था, ये मुगल सम्राट द्वारा स्वतंत्र रूप से बंगाल को बंगाल में नियुक्त ये अंतिम गवर्नर थे। कौन थे? मुर्शिद कुली खान थे। अब देखिए अली वर्दी खान, ये कौन थे? यूरोपीय शक्तियों की तुलना मधुमक्खी से की जा गई है, यानी कि क्या है, अलीवर्दी खान ने किसकी है, क्या की थी कि जो यूरोपीय शक्ति की तुलना मधुमक्खी से की गई है, यानी कि अंग्रेजों के प्रति उनका कथन क्या है, यदि उन्हें ना छेड़ा जाए तो वे शहद देंगी और यदि छेड़ा जाए तो वे काट काट कर मार डालेंगी। ये अलीवर्दी खान का कथन है अंग्रेजों के प्रति। अब देखिए सिराजुद्दौला 1756 से सत्तावन के बीच में इनका वो आता है अधिकार, एक ही साल तक इन्होंने राज किया। देखिए अली वर्दी खां का दौहित्र था एवं उत्तराधिकारी था, कौन था? सिराजुद्दौला। ब्लैक होल की घटना जो कि है 20 से 21 जून 1756 ईस्वी में घटित हुई थी। इसमें क्या किया गया था, एक छोटे से बंद कमरे में बहुत सारे अंग्रेजों को बंद कर दिया गया था, जिसमें से कुछ लोग घुटन के मारे ही उनकी डेथ हो गई थी, मारे गए थे। ठीक है, प्लासी के युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव से इन्होंने ये, ये हार गए थे। देखिए इसकी जो नीति थी, ये युद्ध था, ये एक तरफा युद्ध था। जो इनके से, सेना थे ये सब जाके अंग्रेजों से मिल, जो सिराजुद्दौला के सेना थे ये सब जाके अंग्रेजों से मिल गए थे। ठीक है, फिर आते हैं मीर कासिम, 1760 से से सत्रह ईस्वी में अली वर्दी खां के उत्तराधिकारी नवाबों में सबसे योग्य है ये मीर कासिम। पूर्णिया तथा रंगपुर का फौजदार पूर्व में राजधानी उन्होंने क्या कर दिया था, मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थापित कर दिया गया था। सेना का गठन भी इन्होंने क्या, कौन सी पद्धति पर किया था, यूरोपीय पद्धति पर किया गया था। मुंगेर में इन्होंने क्या किया था, तोपे तथा तोड़ेदार बंदूकें बनाने की व्यवस्था इन्होंने ने मीर कासिम ने कर दी थी। बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों से ये हार गए थे। ठीक है, अब देखिए रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है, रॉबर्ट क्लाइव को क्या माना जाता है, भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन है, तो वो रॉबर्ट क्लाइव है। सिराजुद्दौला को, को, को किसने हराया है प्लासी के युद्ध में, तो क्लाइव ने हराया ही है। ठीक है, अब देखिए बंगाल का गवर्नर, बंगाल का गवर्नर सत्रह सौ अट्ठावन से 1760 ईस्वी में बने हैं और फिर 1765 से सत्रह सौ सड़सठ में बने हैं। ठीक है, ओके, भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व की नींव रखने वाला, रखना, रखने वाला भी ये था। इलाहाबाद की संधि भी किसने की थी, किनके बीच में हुई थी, अभी हमने देखा था, शाह आलम द्वितीय, द्वितीय अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ ये अवध, अवध, अवध के नवाब जो शुजाउद्दौला थे और मुगल सम्राट कौन थे, शाह आलम द्वितीय थे, ये दोनों के साथ इन्होंने संधि की थी। श्वेत विद्रोह अंग्रेजी सैनिकों का था। ठीक है, संस्थापक देखिए क्या है संस्थापक, बंगाल में लुटेरा राज्य का संस्थापक भी इन्होंने ही, इनको ही माना जाता है, रॉबर्ट क्लाइव को ही। जननेता, सैनिक के रूप में जननेता भी रॉबर्ट क्लाइव को ही माना जाता है। अब देखिए क्या है, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्लासी, वर्तमान नाम पलासी है, का युद्ध मैदान पश्चिम बंगाल राज्य के नदिया जिले में स्थित है। ये क्वेश्चन पूछा गया कि प्लासी का युद्ध किस नदी के बीच में हुआ, किस राज्य के नदी के बीच में हुआ था? तो नदिया जिले में स्थित भागीरथी नदी के किनारे हुआ था। कंपनी द्वारा नियुक्त दो उपदीवान कौन से थे? उपदीवान मतलब दीवानी कार्य हेतु। तो मोहम्मद रजा खान, इन्होंने बंगाल के लिए नियुक्त किया गया था। राजा सिताब राय बिहार के लिए नियुक्त किया गया था, राजा सिताब को, राजा सिताब राय को। बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? मीर जाफर था। अब देखिए बक्सर का युद्ध कब हुआ था, डेट याद इंपॉर्टेंट है, 1764 में, 22 अक्टूबर 1764 में बक्सर का युद्ध हुआ था। कौन से पक्ष थे? एक थे मीर कासिम, अवध के नवाब शुजाउद्दौला तथा मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय का नाम आता है। द्वितीय और किनके बीच में हुआ था? अंग्रेज। इनमें तीन महा, तीन इंपॉर्टेंट शक्तिशाली थे, एक थे मीर कासिम और एक थे शुजाउद्दौला अवध के नवाब और मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय, और फिर और दूसरी ओर कौन थे? अंग्रेज थे। अंग्रेजी सेना का जो कमान था वो कौन हैंडल कर रहे थे? मेजर हेक्टर मुनरो ने। बंगाल का तत्कालीन नवाब कौन था उस समय? मीर जाफर थे। क्या थे? मीर जाफर थे। अब देखिए क्या है, शाह आलम द्वितीय 1759 से 1806 ईस्वी तक इनका है। इलाहाबाद की दूसरी संधि के बाद घटनाक्रम, इलाहाबाद की दूसरी संधि के घटना के बाद के बाद देखिए आप क्या है, शाह आलम द्वितीय किसके आ गए संरक्षण में? अंग्रेजी संरक्षण में इलाहाबाद में रखा गया इनको। अवध के नवाब द्वारा छोड़े गए इलाहाबाद तथा कड़ा के क्षेत्र शाह आलम को प्रदान किए गए। अवध के नवाब द्वारा छोड़े गए इलाहाबाद तथा कड़ा के क्षेत्र को किसको दिया गया? शाह आलम को दिया गया। 12 अगस्त 1765 को का फरमान, फरमान देखिए क्या है, क्या ये संधि हुई थी ना, फरमान क्या आया है, कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी स्थायी रूप से प्रदान की गई है, ठीक, स्थायी रूप से। और कंपनी द्वारा सम्राट को 26 लाख रुपए पेंशन प्रतिवर्ष देना है। देखिए क्या हुआ था, 12 अगस्त 1765 का एक फरमान यानी कि एक संधि घोषित की गई थी, इलाहाबाद की संधि मानी जाती है। कंपनी को उन्होंने क्या कर दिया गया था, बंगाल, बिहार एवं उड़ीसा की दीवान दे दी गई थी और बदले में कंपनी सम्राट को क्या दी है, 26 लाख रुपए पेंशन प्रतिवर्ष इनको देती थी, ठीक है, ओके। अब देखिए डुप्ले, कुछ महत्वपूर्ण और हैं, हैं लोग। पहली बार यूरोपीय सेना को भारतीय व्यय पर भारतीय राज दरबारों में नियुक्त करवाया। क्या था डुप्ले की नीति, क्या थी? इन्होंने यूरोपीय सेना को भारतीय व्यय यानी कि भारतीय के खर्चों पर और भारतीय राज दरबारों में, में ही नियुक्त करवाया है। सूरत, सूरत फ्रांस का, फ्रांस का भारत में पहला व्यापारिक कारखाना था। सूरत जो है फ्रांस का भारत में पहला व्यापारिक कारखाना था, ठीक है।
आइए देखते हैं क्षेत्रीय राज्य पंजाब एवं मैसूर। देखिए अब हम देखेंगे कि पंजाब में कौन-कौन से इवेंट हुए थे और मैसूर में कौन-कौन से इवेंट हुए थे। देखिए मैसूर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसमें आपने सुना होगा हैदर अली का नाम, हैदर अली और टीपू सुल्तान से क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, आइए हम लोग एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पंजाब में। पंजाब में एक है रणजीत सिंह, इनका जो जन्म हुआ था तेरह नवंबर, तेरह नवंबर 1780 को इनका जन्म हुआ था। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जन्म, बट आप एक ऐसे देख लीजिए कहाँ पे हुआ था, किसके घर में हुआ था, तो सुकरचकिया मिसल के मुखिया महासिंह के घर में हुआ था। ये देखिए ये इंपॉर्टेंट है, अमृतसर की संधि किनके बीच हुआ था, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए जो इंपॉर्टेंट होगा ना मैं आपके लिए आपको बता दूंगी। जो अमृतसर की संधि है ये हुई थी महाराजा रणजीत सिंह और, और चार्ल्स मेटकाफ के मध्य। कौन? महाराजा रणजीत सिंह और चार्ल्स मेटकाफ के मध्य हुई थी। कब हुई थी? कई, कई बार क्वेश्चन ऐसे बन जाता है मिलान के रूप में। तो ये हुई थी ये पंद्रह अप्रैल। आपको इतना डीप में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है कि पंद्रह अप्रैल आप याद रखिए, आपको बस इतना याद रखना है कि अठारह सौ नौ में, नौ में हुई थी अमृतसर की संधि। चिनाब नदी में गिरी जमान शाह की तोपों को निकलवा कर वापस जमान शाह के पास भेजा है। और इन्होंने क्या, क्या, क्या काम क्या किया है रणजीत सिंह ने, जो चिनाब नदी में गिरी जमान शाह की तोपों को, वो उसमें जो तोप थे वो नदी में गिर गई थी, तो उनको निकलवा कर वापस जमान शाह के पास भेज दिया था। जमान शाह ये कौन थे? ये अहमद शाह अब्दाली का पोता था। किसका पोता था? अहमद शाह अब्दाली का पोता था। जमान शाह ने लाहौर पर रणजीत सिंह को अधिकार करने की अनुमति प्रदान की थी। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में लाहौर पर अधिकार कब किया गया था? लाहौर पर अधिकार सत्रह सौ निन्यानवे में लाहौर पर अधिकार, लाहौर को राजनीतिक राजधानी बनाया। जमान शाह ने राजा की उपाधि दी और लाहौर को अपना, लाहौर का अपना सूबेदार माना इनको। अब देखिए 1802 में क्या हुआ था? 1802 में भंगी मिसल से अमृतसर छीना। क्या हुआ था? 1802 में भंगी मिसल से अमृतसर छीना। शाह शुजा क्या है? देखिए रणजीत सिंह को जो है कोहिनूर का उपहार दिया। जो शाह शुजा है ये रणजीत सिंह को कोहिनूर जो हीरा है उसको इन्होंने गिफ्ट के तौर पर दिया है। विक्टर जाकमा ये फ्रांसीसी यात्री हैं। रणजीत सिंह की तुलना नेपोलियन बोनापार्ट से की है। जो विक्टर, विक्टर जाकमा है इन्होंने रणजीत सिंह की जो तुलना है, कंपेयर है, किससे की है? नेपोलियन बोनापार्ट से की है। अब देखिए फकीर अजीजुद्दीन, फकीर अजीजुद्दीन रणजीत सिंह का विदेश मंत्री है। इनका एक कथन है, प्रसिद्ध कथन है, क्या है देखिए, ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। क्या है ये जो फकीर अजीजुद्दीन का क्या है, ये एक ये, ये रणजीत सिंह के विदेश मंत्री थे और इनका जो कथन है क्या है, ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। देखिए पंजाब, लाहौर जो था, लाहौर इसकी राजनीतिक राजधानी थी और जो अमृतसर था, अमृतसर है ये क्या है, धार्मिक राजधानी थी। दोनों पर इनका अधिकार था। अब देखिए एक युद्ध है चिलियावाला युद्ध। क्या है, चिलियानवाला युद्ध। देखिए जो युद्ध है ये कब हुआ था, तो ये जो युद्ध हुआ था तेरह जनवरी, तेरह जनवरी अठारह सौ अठारह सौ उनचास में हुआ था। आप लोग ध्यान में रखिएगा, बस आप इतना याद रखिएगा कि जो, जो चिलियावाला युद्ध है ये हुआ था अठारह सौ उनचास में। लॉर्ड गफ अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किए थे, शेर सिंह सिख सेना का नेतृत्व किए थे। परिणाम क्या हुआ था, अनिर्णित, कोई भी परिणाम नहीं निकला था। उस समय जो गवर्नर जनरल कौन थे, लॉर्ड डलहौजी थे। अब आइए नेक्स्ट हम और देखते हैं, ये जो हमारा हुआ था अठारह सौ उनचास ईस्वी में चिलियावाला का युद्ध हुआ था, ठीक है। जो इसका परिणाम क्या था, कोई भी, आ, कोई भी नहीं निकला था, ठीक है। अब देखिए द्वितीय आंग्ल द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध की समाप्ति हुई थी। पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर दिया गया था। लॉर्ड डलहौजी द्वारा पंजाब प्रशासन हेतु तीन सदस्यीय परिषद का गठन किया गया था। जो लॉर्ड डलहौजी है इनके द्वारा क्या किया गया था, तीन सदस्यीय परिषद का गठन किया गया था। किस, किस लिए, कि पंजाब में शासन कर सके। जिसके अध्यक्ष थे कौन थे, सन हेनरी लॉरेंस इसके अध्यक्ष थे। और जो सदस्य हैं कौन से थे, एक अध्यक्ष और दो सदस्य थे, यानी कि तीन सदस्य थी परिषद का गठन किया गया था। सदस्य थे जो जॉन लॉरेंस थे और एक कौन थे, चार्ल्स ग्रेनविले मानसेले। इतने इंपॉर्टेंट नहीं है बट आप ऐसे बस ध्यान रख सकते हैं, बस इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देखिए दलीप सिंह, दलीप सिंह इनके जो है, दलीप सिंह का जो कार्यकाल था ये अठारह सौ तिरालीस से अठारह सौ उनचास तक इनका कार्यकाल था। ये क्या है, ये धर्म परिवर्तन, इन्होंने क्या किया था, धर्म परिवर्तन किया था। सिख से ईसाई बन गए थे। यात्रा इन्होंने रूस की की थी। पलायन अंग्रेजों से पेंशन लेकर ये ब्रिटेन चले गए थे। इनका जो निधन हुआ था अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे में हुआ था निधन, और पेरिस में। इनके जो अंत्येष्टि कहाँ हुई थी, इंग्लैंड में हुई थी। अंतिम शासक, ये सिख साम्राज्य के अंतिम शासक थे। पूछ सकता है जो दलीप सिंह थे वो सिख शास-, सिख साम्राज्य के अंतिम शासक कौन थे, दलीप सिंह। तो इन्होंने क्या क्या किए थे मेजर इवेंट, तो एक इन्होंने किए थे सिख से ईसाई में परिवर्तन, धर्म परिवर्तन कर लिया था, रूस की यात्रा की थी, पलायन अंग्रेजों से पेंशन लेकर ब्रिटेन चले गए थे, ठीक है। बस आपको इतना ध्यान में रखने की जरूरत है। अब देखिए मैसूर, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और इसकी समयावधि मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, कई बार पूछा गया है। मैसूर, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध प्रथम आंग्लो मैसूर युद्ध किन किन के बीच हुआ था? तो आप बताएंगे कि हैदर अली बनाम और अंग्रेज के बीच में हुआ था, यानी कि हैदर अली और अंग्रेजों के बीच में प्रथम आंग्लो मैसूर युद्ध हुआ था। उस समय जो गवर्नर थे, अंग्रेज गवर्नर थे, कौन थे? वेरे, वेरिलस्ट थे। कौन थे? वेरेलस्ट थे। और इनकी जो समय इनकी जो समयावधि थी क्या है, 1767 से 1769 ईस्वी तक इनका जो युद्ध है वो चला। आप ध्यान में रखिएगा, 1767 से 1769 में इनके विजेता कौन हुए थे? हैदर अली विजेता हुए थे। युद्ध की समाप्ति एक महत्वपूर्ण संधि से हुई थी। कई बार संधि पूछी गई थी, कब हुई थी? तो 1700 कब हुई थी? 1769 में। कितने? 1769 में ये संधि हुई थी और उसी के साथ ये युद्ध समाप्त हो जाता है मद्रास की संधि के साथ। ठीक है, आप ध्यान में रखिएगा। अब नेक्स्ट देखिए द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। देखिए प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था? 1767 से 1769 से। ठीक है, ये दो साल लगभग वह युद्ध चला। अब जो ये था द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध है, ये चला है 1780 से 1784 तक, लगभग चार साल तक ये युद्ध चला है। इसमें हैदर अली ने क्या किया था? जुलाई 1780 में कर्नाटक पर आक्रमण कर दिया था। कर्नल बेली के नेतृत्व वाली अंग्रेजी सेना को हराकर अर्काट पर अधिकार कर लिए थे। ठीक है, अर्काट पर इन्होंने अधिकार कर लिए थे। किसके नेतृत्व में? कर्नल बेली के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना को हराकर इन्होंने किस पे अधिकार कर लिया था? अर्काट पर अधिकार कर लिया था। अब देखिए टीपू, टीपू आया है, ये पोल्लीलूर हेक्टर मुनरो की सेना को परास्त कर दिया। ये जो पोल्लीपुर हेक्टर मुनरो की सेना को समाप्त कर दिया, यानी समाप्त मतलब कि वो परा, परास्त कर दिया, हर, हरा दिया। ठीक है, अब देखिए सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में क्या हुआ था? हैदर अली और आयर कूट के बीच युद्ध हुआ था। किस पे? हैदर अली और आयर कोट के बीच में युद्ध हुआ था। और देखिए इस पे क्या है, आयर कूट ने हैदर अली को हराया था बहुत बुरी तरीके से। आयर कोट ने हैदर अली को बहुत बुरी तरीके से हराया था पोर्टोनोवो, पोल्लीलूर और सोलिंगर को लेकर। दिसंबर अठा सत्रह सौ बयासी में हैदर अली की मृत्यु हो गई है और फिर इनके बाद युद्ध का जो नेतृत्व कौन संभालते हैं? टीपू सुल्तान संभालते हैं। ओके, हैदर अली की मृत्यु हुई, हुई थी सत्रह सौ बयासी ईस्वी में। अब देखिए सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में मंगलौर की संधि हुई थी। किन किन के बीच में पूछा जाता है? जो मंगलौर की संधि हुई थी टीपू और अंग्रेजों के बीच में, बीच के मध्य मंगलौर की संधि हुई थी, वो भी सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। और इसी के साथ ये युद्ध का समाप्त हो जाता है, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध का समाप्त हो जाता है। एक बार हम और देखते हैं रिव्यू। देखिए क्या होता है, जो ये युद्ध होता है द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, इसमें दो बड़े बड़े आते हैं। ठीक है, एक तो आते हैं हैदर अली आते हैं और एक आते हैं टीपू सुल्तान। हैदर अली की जो डेथ हो जाती है अठारह सौ बयासी में, ओ सॉरी सत्रह सौ बयासी में, इसके बाद जो नेतृत्व कौन करते हैं? टीपू सुल्तान करते हैं।
ठीक है, टीपू सुल्तान करते हैं। अब देखिए और ये मंगलौर की संधि के साथ ये द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध का समाप्त हो जाता है। अब देखिए तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध फिर चलता है 1790 से सत्रह सौ सत्रह सौ बानवे ईस्वी में तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध चलता है। इसमें कौन कौन रहता है? अंग्रेज, मराठा, निजाम नि, निजाम और साथ में कौन रहते हैं? टीपू। अंग्रेज भी रहते हैं। जो देखिए जो मराठा जो निजाम होते हैं ये अंग्रेजों का साथ देते हैं। जो मंग आ, है मराठा और निजाम हैं ये अंग्रेजों का साथ देते हैं और टीपू सुल्तान के साथ ये युद्ध करते हैं ये तीनों मिलकर। श्रीरंगपट्टनम की संधि के साथ ये युद्ध की समाप्त हो जाती है। टीपू का, टीपू को, टीपू का आधा राज्य अंग्रेजों तथा उनके साथियों को मिलता है और टीपू से लगभग तीन करोड़ रुपया लिया जाता है। क्यों लिया जाता है? उस समय क्या था ऐसा रूल कि जो युद्ध में हार जाता था तो युद्ध का हर्जाना लेना पड़ता था, तो युद्ध क्षति के रूप में इनसे वसूली की गई है तीन करोड़ रुपया। ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन थे उस समय? कॉर्नवालिस थे, कॉर्नवालिस थे। देखिए ये आपसे पूछा जाता है तो कई बार आप ध्यान में रखिएगा, जो तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था वो इसमें अंग्रेज, मराठा और निजाम ये तीनों शामिल होकर के टीपू को हराए हुए थे और श्रीरंगपट्टनम की संधि संधि की गई थी और उसी के साथ ये युद्ध समाप्त हो गया था। और इनके साथ क्या बोला गया था और उसी के साथ क्या किया गया था, टीपू का, टीपू को अपना आधा राज्य दिया गया था और टीपू से लगभग तीन करोड़ रुपया लिया गया था युद्ध हर्जाना के रूप में, यानी कि युद्ध क्षति के रूप में वसूली की गई थी। और ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन थे पूछा जाता है, ये कॉर्नवालिस थे। देखिए श्रीरंगपट्टनम की संधि एक बार पूछा गया है कि किन किन के मध्य हुई थी, तभी अभी बताया कि टीपू सुल्तान तथा कॉर्नवालिस के मध्य हुई थी। कब हुई थी? सत्रह सौ बानवे ईस्वी में हुई थी। इसका परिणाम क्या हुआ था? तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध का समापन हो गया था। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, अब देखिए फिर आया था चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। जो चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध है ये है, ये है, ये भी किसके बाद लड़ा गया था? तो ये इसमें कौन थे? इसमें जो अंग्रेजी सेना का जो नेतृत्व करता कौन है? वेलेजली और हैरिस एवं स्टुअर्ट, ये, ये अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कर रहे थे और टीपू के बीच में हुआ था। टीपू और अंग्रेजों के बीच में ये युद्ध हुआ था। कब ये हुआ था? सत्रह सौ निन्यानवे में। और इसी युद्ध के साथ टीपू सुल्तान की मृत्यु हो जाती है। अब देखिए टीपू सुल्तान के बारे में कई महत्वपूर्ण तथ्य दिए हुए हैं। अब देखिए टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम को अपनी राजधानी बनाया तथा यहीं पर जैकोबिन क्लब की स्थापना भी की गई। ये जैकोबिन क्लब मोस्ट इंपॉर्टेंट है, किसके, किसने स्थापना की? तो आप क्या बताएंगे? टीपू सुल्तान ने, ने ही इसकी स्थापना की। मैसूर विजय की खुशी में आयरलैंड के लॉर्ड समाज द्वारा वेलेजली को प्रदान उपाधि थी। कौन सी दी गई थी? मार्किस की, मार्क्विस की, ठीक है। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद अंग्रेजों ने मैसूर की गद्दी पर पुनः अडियार वंश के एक बालक कृष्णराज को बैठा दिया तथा कनारा, कोयम्बटूर और श्रीरंगपट्टनम को अंग्रेजी राज में मिला लिया। यानी कहने का मतलब है कि जब टीपू सुल्तान मारा गया तब क्या कर दिया गया, तो अंग्रेजों ने मैसूर की गद्दी पर पुनः अडियार वंश के शासक एक जो छोटा सा बच्चा था, बालक था, कृष्णराज को उसको बैठा दिया और कनारा, कोटुम्बूर और श्रीरंगपट्टनम को अंग्रेजी राज में मिला लिया, यानी कि बच्चे को बैठाकर और इन सबको अंग्रेजी राज में मिला लिया। देखिए, बच्चे को बैठाने के पीछे यानी कि कोई भारतीय हो, इस उनका ये मकसद था, उनका ये था कि जो जनता है, पब्लिक है, उनको ये लगे कि जो हमारा राजा है वो कौन है, वो भारतीय है, इसलिए वो वो सामने आके नहीं करते थे, वो वो किसी को रख करके वो सब उसमें शासन करते थे। अब देखिए, गवर्नर है, गवर्नर जनरल है, वायसराय है। रियासतों के, के प्रति प्रमुख ब्रिटिश नीतियाँ क्या हैं, आइए हम लोग देखते हैं। देखिए इसमें क्या हुआ था, 1740 से 1765 ईस्वी में कंपनी का भारतीय रियासतों से समानता के लिए संघर्ष करना पड़ा। अब देखिए क्या किया गया, 1765 से 1813 ईस्वी में सुरक्षा प्रकोष्ठ यानी नीति घेरे की नीति लाई गई है। फिर 1813 से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में अधीनस्थ पार्थक्य की नीति लाई गई है। फिर अठारह सौ अट्ठावन से 1835 ईस्वी में अधीनस्थ संघ की नीति लाई गई है। फिर अठारह सॉरी उन्नीस सौ पैंतीस से उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में बराबर के संघ की नीति लाई गई थी। तो ये थी रियासतों के प्रति प्रमुख ब्रिटिश नीतियाँ। अब देखिए इनके बारे में वारेन हेस्टिंग ने, वारेन हेस्टिंग में इन्होंने क्या किया था, ये बंगाल में द्वैत शासन की समाप्ति की गई थी। जो वारेन हेस्टिंग थे इन्होंने बंगाल में द्वैत शासन की समाप्ति की घोषणा की है। इनका स्थानांतरण क्या है, राजकीय कोषागार का, यानी कि कल मुर्शिदाबाद से कलकत्ता इन्होंने कर लिया गया था। राजस्व सुधारों के लिए परीक्षण और अशुद्धि, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल इनको नियुक्त किया गया, जो वारेन हेस्टिंग थे। कई बार पूछा गया है कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन है, तो किन किन कौन थे, यानी किनको नियुक्त किया गया था, तो वारेन हेस्टिंग से। महाभियोग के मुकदमे का इनको सामना करने पड़ा, महाभियोग के मुकदमे का इनको सामना करने पड़ा। देखिए अब नेक्स्ट देखिए, देखिए पूछा जाता है आपसे एग्जाम में कि सहायक संधि किसके द्वारा लाया गया था, तो आप क्या बताएंगे, वेलेजली के द्वारा सहायक संधि लाया गया था, लॉर्ड वेलेजली के द्वारा सहायक संधि लाया गया था। देखिए इसमें सबसे पहले किसको किया गया था, हैदराबाद, मैसूर, तंजौर, अवध, पेशवा, भोसले या बरार, सिंधिया, होलकर, इन सबको सहायक संधि प्रदान की गई थी। आप ध्यान में रखिएगा। तो हैदराबाद, मैसूर, तंजौर, अवध, पेशवा, भोसले, सिंधिया, होलकर, इन सबको क्या है, प्रमुख सहायक संधि इनको दी गई थी। अब देखिए क्या है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक, जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक हैं ये बंगाल का गवर्नर जनरल हैं। देखिए आपसे पूछा गया था कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन है, तो बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल हैं लॉर्ड, अभी हमने देखा तो वारेन हेस्टिंग है। लेकिन अगर पूछा जाए कि बंगाल का ये लॉर्ड विलियम बेंटिंक कौन थे, तो ये भी के, ये क्या थे, ये भी बंगाल के गवर्नर जनरल थे। इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण सुधार किया है, ये आप ध्यान में रखिएगा। ये किए हैं सती प्रथा, बालिका शिशु वध को समाप्त करने के लिए प्रयत्न किए हैं। इन्होंने क्या किया, जो सती प्रथा को समाप्त करने के लिए प्रयत्न किए थे। भारतीय रियासतों के प्रति यथासंभव तटस्थता की नीति इन्होंने दी गई थी। ये जो गवर्नर जनरल बने बंगाल के 1828 से 1834 ईस्वी के ये थे। और देखिए इन्होंने 1834 ईस्वी में भारत का प्रथम गवर्नर जनरल को नियुक्त कर दिया गया है। जो ये लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे, ये बंगाल के गवर्नर जनरल थे, लेकिन 1834 ईस्वी में ये होता है कि इनको बंगाल, सॉरी, पहले बंगाल के थे, अब ये भारत के, क्या है, ये पूरे भारत के प्रथम गवर्नर जनरल इनको नियुक्त किए गए हैं। किसको? विलियम बेंटिंक को। इन्होंने और क्या फिर इन्होंने किया, ठगी प्रथा का अंत किया गया है, ठगों के विरुद्ध कार्रवाई की गई है कैप्टन स्लीमैन की नियुक्ति करके। 1831 ईस्वी में मैसूर का तथा 1834 ईस्वी में कुर्ग तथा कछार का अंग्रेजी साम्राज्य में इनको इन्होंने विलय कर दिया गया है। अफीम के व्यापार को नियमित तथा अनुपत्रित करके केवल बम्बई बंदरगाह से ही निर्यात की अनुमति, अनुमति की गई। जो अफीम का जो व्यापार था वो केवल कहाँ से निर्यात की अनुमति दी गई है? केवल बम्बई बंदरगाह से। निजाम नसरुद्दौला के कहने पर हैदराबाद से अंग्रेज अधिकारी को वापस बुलाया है। किसके कहने पर? निजाम नसरुद्दौला के कहने पर हैदराबाद से अंग्रेज अधिकारी को वापस बुला लिया गया था। ये था किसके बारे में? लॉर्ड विलियम बेंटिंक के बारे में। अब देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कानून की विशिष्टता का नियम भारत में लागू हुआ है। कॉर्नवालिस संहिता प्रस्तुत की गई है। शक्तियों के पृथक्करण पर आधारित व्यवस्था लागू की गई है, जिसमें क्या है, कर और न्याय प्रशासन ये इसमें अलग किया गया है। भारत की स्वतंत्रताबद्ध सिविल सेवा का प्रारंभ किया गया है। जो हमारा सिविल सेवा का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया है? लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा ही किया गया है। इनकी जो मृत्यु है ये 5 अक्टूबर 1805 को हुआ था। गाजीपुर में इनकी ही कब्र यहीं पर है, कब्र किनकी? कॉर्नवालिस की। लॉर्ड डलहौजी के बारे में आइए जानते हैं हम लोग क्या करते हैं। इनका जो कार्यकाल है 1848 से 1856 ईस्वी में इनका कार्यकाल है। अवध का विलय वाजिद अली शाह पर कुशासन का आरोप लगाकर इन्होंने क्या कर दिया है, अब अवध का विलय कर लिया गया। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि जो अवध का विलय, विलय किसने किया है, तो किसने किया है? लॉर्ड डलहौजी ने। उस पर कौन सा आरोप लगाकर? कुशासन का आरोप लगाकर। नहीं कहने का मतलब है कि वो अच्छे से शासन नहीं कर पाते हैं, उन पर आरोप लगाकर अवध का विलय कर लिया है। भारत में रेल निर्माण की जो ट्रेन आप देख रहे हैं, रेल निर्माण की दिशा में प्रथम प्रयास इन्होंने ही किया है। भारत में प्रथम रेलवे लाइन जो है ये अठारह, अठारह सौ तिरपन में बम्बई से थाने चलाई थी। ये पूछा जाता है क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी और ये भी, ठीक है, याद रखिएगा। एक अलग लोक निर्माण विभाग की स्थापना की गई है और व्यापक सिद्धांत के तहत विलय किया गया है, ये भी ध्यान में रखिएगा।
ठीक है, व्यापक सिद्धांत के तहत इनका विलय किया गया है। अब देखिए सतारा, सबसे पहले क्या किया गया है? सतारा, सतारा ये याद रखिएगा, आपसे क्रम में पूछा गया है। ठीक है, व्यापक नीति का सबसे पहले कौन सा है तो क्या बताएंगे? सतारा, याद रखिएगा इसको क्रम से। तो सतारा, जैतपुर एवं संभल, बघाट, उदयपुर, झांसी, झांसी अठारह सौ चौवन डेट भी याद रखिएगा, झांसी, नागपुर अठारह सौ चौवन ये भी, ठीक है, याद रखिएगा। सबसे पहले सतारा किया, कब किया गया था? अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में सतारा, फिर उसके एक वर्ष बाद जैतपुर संभल, फिर 1850 में बघाट, उदयपुर अठारह सौ बानवे में, झांसी अठारह सौ चौवन में विलय कर लिया गया था और नागपुर अठारह सौ चौवन में, करौली अठारह सौ पचपन ईस्वी का व्यापक प्रस्ताव दिया गया था। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा इसको रिजेक्ट कर दिया गया था। भारत में विद्युत तार का भी प्रारंभ करता है, इन्होंने इन्होंने ट्रेन का भी किया और विद्युत तार का भी इन्होंने प्रारंभ किया और व्यापक नीति का भी इन्होंने किया। अठारह सौ बावन ईस्वी में ओ सैंग नेसी विद्युत तार विभाग का अधीक्षक नियुक्त किया गया। बस इतना ध्यान रखिएगा कि भारत में विद्युत तार का प्रारंभ करता भी इनको माना जाता है। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोही का मृत्युपूर्व कथन, मृत्युपूर्व कथन, इस तार ने हमारा गला घोट दिया। क्या है? विद्रोही का जो है, विद्रोही है उनका क्या है ये? इस तार ने हमारा गला घोट दिया। अवध का विलय, देखिए अवध का विलय अठारह सौ चौवन में हुआ था। अवध का विलय जो हुआ था कब हुआ था? अठारह सौ चौवन में हुआ था। हाँ, और स्लीमैन के स्थान पर जेम्स आउट्रम आए थे। अवध का ब्रिटिश रेजिमेंट नियुक्त किए गए थे। स्लीमैन के स्थान पर जेम्स आउट्रम आए थे और इन्होंने अवध का ब्रिटिश इनको नियुक्त किया गया था। आउट्रम, आउट्रम क्या इसी की रिपोर्ट को अवध के अधिग्रहण का आधार बनाया, जो रिपोर्ट आई थी इसी रिपोर्ट को अवध के अधिग्रहण का आधार बनाया था और सात फरवरी अठारह सौ छप्पन में अवध का विलय दिया गया था। देखिए शायद हम, शायद मैं अभी बताऊं कि अवध का विलय कब किया गया था, किया गया था अठारह सौ चौवन नहीं, अठारह सौ अठारह सौ छप्पन में अवध का विलय किया गया था, ये आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अठारह सौ चौवन से प्रोसेस स्टार्ट हो गई थी, स्लीमैन के साथ तो जेम्स आउट्रम आए थे। ठीक है, इन्होंने भी रिपोर्ट दी थी, इसी के आधार पर इनका विलय हो गया। अब देखिए लॉर्ड कैनिंग, ये ब्रिटिश भारत का प्रथम वायसराय थे। देखिए जो प्रथम होते हैं, लास्ट होते हैं, छोटा बड़ा होते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, तो ब्रिटिश भारत का प्रथम वायसराय हैं। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित किए थे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इन्होंने क्या किया है, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित किए थे अठारह सौ छप्पन में। एक नवंबर एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में क्या हुआ था, महारानी की उद्घोषणा इलाहाबाद यानी वर्तमान में प्रयागराज में लॉर्ड कैनिंग द्वारा उद्घोषित किया गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की समाप्ति हो गई है। देखिए जब हमारा अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसी के बाद से जो ईस्ट इंडिया कंपनी जो शासन है वो, वो जो, जो है उसको समाप्ति कर दी गई थी और सारे जो अधिकार ले ली गई थी महारानी के हाथ में ले ली गई थी। भारत के शासन को सीधे ब्रिटिश शाही ताज के अंतर्गत लाए जाने की घोषणा की गई थी। अब देखिए लॉर्ड एलन बरो, इन्होंने इनका जो कार्यकाल है 1842 से अठारह अठारह ईस्वी तक इनका कार्यकाल है। दास प्रथा का उन्मूलन किया था अठारह में। सिंध का पूर्ण रूप से ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर दिया गया था अठारह में। अब देखिए लॉर्ड मेयो, देखिए इनका क्या है, लॉर्ड मेयो में प्रथम वायसराय जिनकी कार्यकाल के दौरान हत्या की गई थी, क्वेश्चन बना है तो वो लॉर्ड मेयो थी। इनकी हत्या कहाँ कहाँ की गई थी? शेर अली अफरीदी द्वारा अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में इनकी हत्या कर दी गई थी। किसने की थी? शेर अली अफरीदी ने। कहाँ की थी? अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में इनकी हत्या कर दी थी। और हाँ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्रथम जनगणना का प्रारंभ किनको माना जाता है? लॉर्ड मेयो को ही माना जाता है। कब प्रारंभ की थी? अठारह सौ बहत्तर में, याद रखिएगा अठारह सौ बहत्तर में प्रथम जनगणना प्रारंभ की गई थी, याद रखिएगा। अब देखिए कुछ हमारे परीक्षोपयोगी प्रश्न हैं। देखिए क्या है, आधुनिक भारत में स्थानीय आधुनिक भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक कौन है? लॉर्ड रिपिन। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए ध्यान में इसको रखिएगा। अठारह सौ इकसठ ईस्वी में प्रथम पुरातात्विक सर्वेक्षक नियुक्त हुए अलेक्जेंडर कनिंघम, ये भी इंपॉर्टेंट है। कर्जन के, के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से करने वाले थे कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई है, ये भी पूछा गया किनके समय में? वायसराय लॉर्ड हार्डिंग के समय में। पहले जो तो भारत की राजधानी कलकत्ता हुआ करती थी, लेकिन फिर दिल्ली ट्रांसफर कर दी गई है। ठीक है, दिल्ली ट्रांसफर कर दी गई किनके समय में? वायसराय लॉर्ड हार्डिंग के समय में। अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग बनाया गया है। किसके काल में? वायसराय लॉर्ड मेयो के समय में। सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग बनाया गया था। किसके समय में? लॉर्ड मेयो के समय में। तृतीय दिल्ली दरबार का क्या था इसका परिणाम? बंगाल का विभाजन रद्द कर दिया गया था, लेकिन एक बार विभाजन हो गया तो दोबारा कहाँ से अच्छा से होने वाला है। अर्गिल के सुझाव पर स्थापित विभाग कौन सा है? पुरातत्व विभाग है। अब देखिए गतिविधि ही है और गवर्नर, गवर्नर जनरल या वायसराय। चूक, चूक या चूक का सिद्धांत या हड़प नीति अभी बताया था किसके, किसने किया था? डलहौजी ने किया था। बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन है, ये इंपॉर्टेंट है, ये सब याद याद रखिएगा। बंगाल का विभाजन किसके काल दौरान हुआ था? किसने किया? लॉर्ड कर्जन ने। चूक या हड़प नीति डलहौजी में। सामाजिक सुधार बेंटिंक ने, आप ऐसे याद रख सकते हैं कि समाज को बेट लेकर, बैट लेकर सुधार दिया। बंगाल में दोहरा शासन क्लाइव ने, बंगाल में दोहरा शासन क्लाइव ने, क्लाइव के समय लगाया गया, क्लाइव नहीं लगाया, आप इसे समझ सकते हैं। अब देखिए भू राजस्व व्यवस्था में हम क्या पढ़ेंगे? एक पढ़ेंगे स्थायी बंदोबस्त प्रणाली, दूसरा रैयतवाड़ी व्यवस्था और तीसरा महालवाड़ी पद्धति। ये तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। देखिए जो स्थायी बंदोबस्त प्रणाली है, इसके जो प्रारंभकर्ता कौन है? लॉर्ड कॉर्नवालिस हैं। कब है? सत्रह सौ तिरानवे में, में, में स्थायी बंदोबस्त प्रणाली आई है। इसका अन्य नाम कई बार अन्य नाम से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन बन जाते हैं। तो इस्तमरारी, जागीरदारी, मालगुजारी, बीसवेदारी इसके अन्य नाम है। इसका जो क्षेत्र है क्या है? बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश के वाराणसी आदि क्षेत्रों में ये लागू है। क्या है? बंगाल, बिहार, उड़ीसा, जो उस समय क्या होता था कि उस समय वो पूरा बंगाल प्रेसिडेंट के अंतर्गत आता था और वाराणसी क्षेत्रों में लागू हुआ। ब्रिटिश यानी कि लगभग इसका जो विस्तार था ब्रिटिश भारत के लगभग 19% भूभाग पर ये लागू हुआ था, ये भी पूछा जाता है। हाँ, ठीक है। इसमें का इसमें प्रावधान क्या था, इसमें ये भी याद रखिएगा, जमींदारों को, जो जमींदार थे वो जमींदारों को एक नया वर्ग भूस्वामी घोषित किया गया था इन, और इनको भूमि के लगान का दस बटे ग्यारह भाग कंपनी को देना पड़ता था और एक भाग जमींदार को अपने पास रखना पड़ता था, ठीक है। यानी कि इसमें क्या था, जितनी भी भूमि थी वो जमींदार उनका अपना जमींदार वो अपने आप को स्वामी घोषित करते थे और जितना था भाग्य यानी उनको ग्यारह लेना पड़ता था, तो उसमें से क्या करते थे, कंपनी को दस बटे ग्यारह भाग देते, देते थे और एक बटे ग्यारह यानी कि एक भाग अपने लिए लेते थे। कौन, जमींदार। तो आपको इसमें याद रखना क्या है, देखिए स्थायी बंदोबस्त प्रणाली कब प्रारंभ की गई थी, तो आपको याद रखना है कि सत्रह सौ तिरानवे में कौन लाया था, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने लाया था। इसका अन्य नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है इस्तमरारी, जागीरदारी, मालगुजारी, बीसवेदारी। और किस क्षेत्र में, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, भा उत्तर प्रदेश के वाराणसी क्षेत्रों में लागू हुआ था। यानी कि लगभग ब्रिटिश क्षेत्र के उन्नीस प्रतिशत में ये लागू हुआ था और जो जमींदार थे इसमें भूमि का इन, ये खुद को स्वामी समझते थे, ठीक है, बस। और ये भी याद रखिएगा कितने भाग अपने पास रखते थे, एक बटे ग्यारह भाग अपने पास रखते थे और जितना था बचता था वो कंपनी को दे देते थे। अब आया है रैयतवाड़ी व्यवस्था। क्या आया है, देखिए सबसे ज़्यादा रैयतवाड़ी व्यवस्था ही हमारे लागू हुई थी पूरे भारत में। कितना, लगभग इक्यावन प्रतिशत भूभाग पर यह व्यवस्था लागू हुई थी। इसके जो, जो जन्मदाता है कई बार पूछा गया है कौन है, थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड। कौन है, थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड है। इनके जो क्षेत्र कौन है, सर्वप्रथम तत्कालिक मद्रास के बारह महल जिले में ये लागू हुआ था। कब, सर्वप्रथम तत्कालीन मद्रास के बारह महल जिले में लागू हुआ था। बम्बई, मद्रास के कुछ यानी बम्बई के कुछ हिस्से और मद्रास, पूर्वी बंगाल, असम, कुर्ग पर लागू हुआ था। ब्रिटिश भारत के लगभग इक्यावन प्रतिशत भूभाग पर यह लागू हुआ था, अभी हमने बताया है। रैयत के लिए प्रावधान क्या था, इसमें भूमि के मालिकाना और कब्जेदारी अधिकार प्राप्त कर लिए थे। यानी जो कृषक है, यानी किसान है, वो खुद ही भू भू जो भूस्वामी भूस्वामी थे, ठीक है। यानी कृषक भूस्वामित्व की स्थापना की गई है। उच्च लगान दर, यानी कि क्या करते थे, पहले वो जमींदार थे, उसमें रैयत, उसमें स्थायी बंदोबस्त में, लेकिन रैयतवाड़ी व्यवस्था में क्या हुए थे, कौन आ गए थे, तो रैयतवाड़ी व्यवस्था में वो आ, किसान थे, ये डायरेक्ट जाके कंपनी को कर देते थे, आप ऐसा समझ सकते थे। अब देखिए महलवाड़ी पद्धति, ये प्रत्येक ग्राम अथवा महाल यानी जागीर के एक भाग के साथ कर अनुबंध करते थे। ग्राम समाज ही समृद्ध भूमि तथा अन्य भूमि का स्वामी होता, जो ग्राम समाज ही समृद्ध भूमि तथा अन्य भूमि का स्वामी होता था। ये कहाँ लागू होता था, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रांत तथा पंजाब में कुछ परिवर्तन के साथ ये लागू हुए थे। यानी कहने का मतलब है ब्रिटिश भारत के लगभग तीस प्रतिशत भूभाग पर, भू क्षेत्र पर ये लागू हुआ था। देखिए सबसे पहले सबसे ज़्यादा लागू हुआ था रैयतवाड़ी व्यवस्था, फिर इसके बाद महालवाड़ी, फिर इसके बाद स्थायी बंदोबस्त लागू हुआ था। आप ध्यान में रखिएगा, इससे क्वेश्चन आपसे बनते हैं, ठीक है, ओके।
आइए देखते हैं धन का बहिर्गमन सिद्धांत। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ड्रेन ऑफ वेल्थ। सबसे पहले आपसे यही पूछा जाएगा कि इसके प्रतिपादक कौन है, तो आप क्या बताएंगे? दादा भाई नौरोजी है। देखिए इन्होंने किस पे मेंशन किया था, देखिए कौन सी बुक है, England, England's duties to India में पहली बार धन के बहिर्गमन सिद्धांत का प्रतिपादन इन्होंने किया था। और क्या दूसरा है, poverty and un British rule in India, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस बुक का नाम याद रखिएगा। ये किसकी है, अ, किसके द्वारा लिखी गई है? दादा भाई नौरोजी द्वारा है। यानी कि इस सिद्धांत के सबसे पहले और सर्वाधिक मुखर प्रतिपादक कौन है, तो दादा भाई नौरोजी है। किसके? ड्रेन ऑफ वेल्थ, धन का बहिर्गमन सिद्धांत के। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और देखिए कौन सी इनकी बुक है, the wants and means of India, India on the commerce of India आदि की, आदि लेखों में इनकी व्याख्या की गई है। यानी कि जो धन के बहिर्गमन सिद्धांत का व्याख्या किस इन सब बुक में की गई है। धन के निकास को इन्होंने इविल ऑफ ऑल इविल्स अर्थात अनिष्टों का अनिष्ट कहा। क्या, क्या कहा है? अनिष्टों का अनिष्ट कहा है, इविल ऑफ ऑल इविल्स। ठीक है, आपको ये क्या याद रखना है, इनकी बुक याद रखनी, कौन कौन सी बुक है। सबसे पहले इन्होंने कि-, किस बुक में किया है प्रतिपादन, इंग्लैंड्स ड्यूटीज टू इंडिया में पहली बार, और poverty and un British rule in India, the wants and means of India, और एक दूसरी कौन है, on the commerce of India में, ये सब में व्याख्या की है धन के बहिर्गमन सिद्धांत का इन्होंने व्याख्या की गई है। और धन के निकास को इन्हों-, इन्होंने क्या कहा है, अनिष्टों का अनिष्ट कहा है। अब देखिए इसमें क्या है, इसकी जो अवधारणा है क्या है, भारतीय धन संपत्ति एवं माल का अविरल प्रवाह इंग्लैंड की ओर, लेकिन बदले में भारत को पर्याप्त आर्थिक व्यापार अथवा भौतिक लाभ का अभाव। यानी कहने का मतलब ये है जितना भारतीय धन है और संपत्ति है वो सब जितना भी है वो इंग्लैंड की ओर जा रहा है और भारत को बदले में क्या मिल रहा है, है क्या मिल रहा है, कुछ भी नहीं मिल रहा है। कहने का मतलब है ना तो इसमें पर्याप्त आर्थिक, आर्थिक, आर्थिक लाभ मिल रहा है, व्यापारिक अथवा भौतिक लाभ का भी इसमें अभाव है। इसकी जो स्वरूप है क्या है, भारत की खरीद नीति, होम चार्जेस अर्थात भारतीय सार्व-, सार्वजनिक ऋण एवं रेलों पर लगाई गई पूंजी पर दिया गया ब्याज, भारत को दी गई सैनिक और अन्य सामग्री की लागत, भारत के कारण इंग्लैंड में दिए जाने वाले नागरिक, नागरिक और सैन्य शुल्क, सैन्य शुल्क, इंग्लैंड में राज सचिव का सारा व्यय वर्ष 1919 तक तथा भारत सरकार द्वारा यूरोपीय अफसरों को दिए जाने वाले भत्ते एवं पेंशन। यानी कि कहने का मतलब ये है कि सारा धन हमारे किस पे जा रहा है, जो भी ये यहाँ पे कोई भी काम करवा रहे हैं, यानी कि भारतीय सार्वजनिक ऋण एवं रेलों पर लगाई गई पूंजी, इन्होंने रेलों पर पूंजी लगाई है तो हमको उसमें ब्याज देना पड़ रहा है। और इन, इन्होंने क्या किया गया था, भारत को सैनिक, अ, जो है राज्य को सैनिक दी गई थी, तो सैनिक को, सैनिक को जो भी दिया जाता है पेंशन भत्ते ये सब भी ठीक है। और क्या दिया जाता, भारत के कारण इंग्लैंड में दिए जाने वाले नागरिक और सैन्य शुल्क, ये भी किससे जाता था? भारत में जाता था। इंग्लैंड में राज्य सचिव का सारा व्यय भी ये तथा भारत सरकार द्वारा यूरोपीय अफसरों को दिए जाने भत्ते पेंशन ये भी कहाँ से जाता था? भारत में, भारत से ही जाता था। और देखिए जो धन का बहिर्गमन सिद्धांत है, ये इसके एक तो प्रतिपादक कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट दादा भाई नौरोजी, और भी हैं अन्य लोग हैं। देखिए क्या कौन कौन है। महादेव गोविंद रानाडे 1872 में भी इन्होंने दिया था। रमेश चंद्र दत्त, ये अर्थशास्त्री की पुस्तक इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया में उल्लेख किया गया है। जो रमेश चंद्र दत्त है ये अर्थशास्त्री की पुस्तक इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया में उल्लेख किया गया है। नोट देखिए क्या, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कलकत्ता अधिवेशन में अठारह सौ छियानवे में आधिकारिक तौर पर धन के बहिर्गमन सिद्धांत की स्वीकृति मिली थी। अब देखिए, अब देखिए जो भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव क्या पड़ा कि अनौद्योगिकीकरण क्या है? अनौद्योगिकीकरण। भारतीय हस्तशिल्प जो भी थे, यानी कि जो भी इनका इंडस्ट्रियल था वो सब डिस्ट्रॉय कर दिया गया है, यानी कि उनका लॉस हो गया। भारतीय हस्तशिल्प उद्योग का हाँ क्या किया गया? लॉस किया गया है, यानी कि ह्रास किया गया। भारतीय कृषि का वाणिज्यीकरण, इसके प्रभाव क्या थे? किसानों को हानि मिली, ग्रामीण ऋणग्रस्तता में वृद्धि की गई, गरीबी में वृद्धि हुई, नकदी फसलों को महत्व दी गई और खाद्यान्नों में कमी की गई। अच्छा आप बताइए कि नकदी फसल कौन-कौन से होते हैं, तो उसमें क्या कर दिए हैं, नकदी, नकदी फसल में को महत्व दिया गया और जो खाने वाने की है, खाने की मतलब गेहूं चावल जो हो गए, इनमें कमी की गई है। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था का ग्रामीणीकरण किया गया है। भारत में ब्रिटिश वित्त पूंजी का आगमन, भारतीय पूंजीपतियों को हतोत्साहन किया गया है। क्या किया गया है? भारतीय पूंजीपतियों को हतोत्साहन किया गया है। नेक्स्ट देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति क्या है? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आई है। अब देखिए ये इसका कारण क्या था? इसका कारण मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप देख रहे हैं कि चर्बी वाले कारतूस क्या थे? चर्बी वाले कारतूस। अठारह सौ सत्तावन में बैरकपुर, कौन से स्थान? बैरकपुर, सैनिकों द्वारा चर्बी की, चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग करने से इनकार कर दिया गया। क्या हुआ था इवेंट कि एक चर्बी वाली कारतूस आई थी, उसमें ये मिला हुआ था कि उसमें जो है गाय के फैट यानी गाय का, गाय की चर्बी मिली हुई थी। तो ये सब क्या है, इन, इनको लग रहा है कि हमारे धर्म का नाश हो रहा था, इस कारण से इन्होंने विद्रोह किया था। मंगल पांडे क्या किए थे? मंगल पांडे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एकजुट एडुजेंट पर हमला कर उसकी हत्या कर दिए थे। और इसका और राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक कारण भी था। धार्मिक था ही, आर्थिक भी था, सामाजिक भी था और, और राजनीतिक भी था। प्रमुख कारण क्या था? ब्रिटिश साम्राज्य की घिनौनी नीतियाँ। और उस समय कौन सा कारण था?
तात्कालीन कारण? चर्बी वाले कारतूस की अफवाह फैल गई थी, चर्बी वाले कारतूस की अफवाह फैल गई थी। बस आपको इतना ध्यान रखना था कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, ये चर्बी वाली कारतूस से स्टार्ट होती है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में बैरकपुर से, और मंगल पांडे ने एडजुटेंट पर हमला कर उनकी हत्या कर दिया था। अब देखिए घटनाक्रम आप याद रखिएगा, घटनाक्रम 10 मई को मेरठ से प्रारंभ किया गया था। जो है क्या किया गया था, घटनाक्रम क्रम देखिए आप, ये 10 मई को मेरठ से प्रारंभ किया गया था और 11 मई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोहों का दिल्ली पर अधिकार कर लिया गया था। और क्रांति के प्रतीक क्या है, कमल और रोटी। उस समय कोई मोबाइल या कोई कुछ होता नहीं था, तो क्रांति का प्रतीक क्या था, कमल और रोटी था। और 11 मई पूछा जाता है कि दिल्ली पर अधिकार विद्रोहों द्वारा कब कर लिया गया है, तो अठारह सौ सत्तावन में कर लिया गया था। इसके जो नेतृत्व हैं कौन किए थे, देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि इसके नेतृत्व कहाँ पे कौन कर रहा था। तो जो स्थान बरेली था, बरेली बास बरेली बास बहादुर, आप ऐसे कनेक्ट करके देख सकते हैं क्योंकि एग्जाम में आपसे कंफ्यूजन की वजह से क्वेश्चन गलत ना होने पाए, ठीक है। तो बरेली में खान बहादुर खान, झांसी में कौन है, रानी लक्ष्मीबाई कर रही थी नेतृत्व। लखनऊ में बेगम हजरत महल, कानपुर में कानपुर नाना साहब, उनका दूसरा नाम क्या था, धोंदू पंत ने। जगदीशपुर में कुंवर सिंह, असम में दीवान मनीराम दत्त और फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला शाह। फैजाबाद में कौन कर रहा था, मौलवी अहमदुल्ला शाह कर रहे थे। असम में दीवान मनीराम दत्त, जगदीशपुर में कुंवर सिंह, कानपुर में नाना साहब धोंदू पंत और लखनऊ में बेगम हजरत महल, झांसी झांसी में रानी लक्ष्मीबाई, बरेली में खान बहादुर खान, ठीक है। कथन देखिए क्या है, कथन कई बार पूछा गया कथन में। जे sir James Outram W Taylor, इन्होंने क्या कहा है, हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र का परिणाम परिणाम है। जो ये क्रांति है क्या है, हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र का परिणाम है, परिणाम है। जॉन लॉरेंस सीले ने क्या कहा है, ये पूछा जाता है इसलिए ध्यान में रखिएगा, केवल सैनिक विद्रोह है। क्या है, केवल सैनिक विद्रोह है। टी आर होम्स ने क्या क्या है, बर्बरता और सभ्यता के मध्य युद्ध है। बी डी सावरकर ने क्या कहा है, स्वतंत्रता की पहली लड़ाई। बी डी सावरकर ने क्या कहा है, क्या कथन उनका कि आ, क्या है ये, स्वतंत्रता की पहली लड़ाई। आर सी मजूमदार, क्या है, आर सी मजूमदार तथा कथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना प्रथम ना राष्ट्रीय और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। क्या है, तथा कथित प्रथम तथा कथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना ना प्रथम ना राष्ट्रीय और ना स्वतंत्रता संग्राम था। ये किसने कहा था, आर सी मजूमदार ने कहा था। अब देखिए इनकी पुस्तक क्या है, कई बार पूछा गया है पुस्तक के बारे में। जो लेखक हैं वी डी सावरकर हैं, वी डी सावरकर हैं, वही वी डी सावरकर जिन्होंने बोला था कि ये अठारह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को कि स्वतंत्रता की पहली लड़ाई है। तो इनकी पुस्तक क्या है, the Indian the Indian war of independence, the Indian war of independence independence अठारह सौ सत्तावन में। S N Sen, S N Sen eighteen fifty seven इन्होंने ये पुस्तक लिखी है। सर सैयद अहमद खां, अब असबाब ए बगावत ए हिंद, क्या है इनकी, असबाब ए बगावत ए हिंद। आर सी मजूमदार क्या लिखे थे, the sepoy mutiny and the revolt of अठारह सौ सत्तावन में।
1857 में। The Sepoy Mutiny and the revolt of 1857 में। ये आर सी मजूमदार की है बुक। अब देखिए ये सारे बुक भी याद रखिएगा और ये कथन भी जो मैं आपको बता रही हूँ ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अंग्रेज समर्थक प्रमुख शासक कौन थे? देखिए जो अंग्रेज के समर्थक कौन कौन से थे, अगर ये सब साथ साथ देते किसके सिपाहियों का, तो आज कुछ और ही उन्हें उसी समय शायद मिल जाती इनको स्वतंत्रता। तो अंग्रेज के समर्थक कौन थे? ग्वालियर के सिंधिया, इंदौर के होलकर, हैदराबाद के निजाम, जोधपुर के राजा, भोपाल के नवाब, पटियाला नाभा और जिंद के सिख शासक और कश्मीर के महाराजा, ये सब अंग्रेजों का साथ दे रहे थे। और इसमें क्या इसका परिणाम हुआ है? देखिए इसका परिणाम क्या हुआ, भारतीय रजवाड़ों के प्रति विजय और विलय की नीति का परित्याग किया गया। क्या है? भारतीय रजवाड़ों के प्रति विजय और विलय की नीति का परित्याग किया गया है। सरकार द्वारा राजाओं को गोद लेने की अनुमति प्रदान की गई है, यानी क्या है कि राज जो राजा हैं वो गोद ले सकते हैं। भारतीय सेना के पुनर्गठन के लिए पील आयोग की गठन की गई है। भारत में कंपनी के शासन का समापन कर दिया गया है। हमने बताया था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अठारह सौ अट्ठावन में कौन करता है? क्राउन करते हैं, ठीक है। भारत का शासन सीधे क्राउन के अधीन हो गया है। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार पर रोक लगा दी गई है। धार्मिक मामले में हस्तक्षेप की नीति नहीं, कोई भी धार्मिक मामले में कोई भी हस्तक्षेप नहीं करेगा, सबके लिए एक समान कानूनी सुरक्षा दी गई है। तो ये सब इसके परिणाम हुए हैं। अब देखिए एक है अन्य जन आंदोलन। देखिए इसमें देखिए सबसे पहले हम देखते हैं संताल विद्रोह। कई बार पूछा गया इसकी समय अवधि कौन सी है, तो 1855 से 1856 में संथाल विद्रोह हुआ था। इसको आदिवासी विद्रोह भी बोलते हैं। दामन एकोह में मूलतः आर्थिक कारणों से इसमें प्रारंभ की गई है। इसका जो नेतृत्व कर रहे थे कौन? सीधो कान्हो चांद एवं भैरव नामक चार भाई थे। कौन कौन से थे? सीधो कान्हो चांद एवं भैरव, ये चार भाई थे, ये नेतृत्व कर रहे थे। 1855 में संथालों द्वारा भागलपुर क्षेत्र में विद्रोह कर दिया गया था। मेजर बारो के नेतृत्व में विद्रोहों को दबाने गई सेना संथालों द्वारा पराजित कर दी गई थी। ठीक है, जो जो मेजर बारो के नेतृत्व में जो भी सेना गई थी विद्रोह दबाने के लिए, वो सेना संथालों द्वारा पराजित कर दी गई है। यानी कि कौन हार गया है, है आ, कौन हार दिया गया है? मेजर बारो की जो भी सेना, जो भी गई थी सेना, वो हार गए हैं। किससे? संथालों द्वारा। अब देखिए पागल पंथ, ये एक अर्धधार्मिक संप्रदाय है। क्या है? ये एक अर्धधार्मिक संप्रदाय है। करम शाह द्वारा प्रारंभ की गई है। जमींदारों जमींदारों के द्वारा मुजारों मुजारों पर किए गए अत्याचार के विरुद्ध आंदोलन है। ये टीपू शाह द्वारा ये बोला गया है, जो पागल पंथ है। ठीक है, अब देखिए मुंडा विद्रोह मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मुंडा विद्रोह, इसका अन्य नाम क्या है? उल गुलान या महान हलचल। मुंडा विद्रोह मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बिरसा मुंडा, इनको क्या बोला जाता है? जगत पिता धरती आबाई, इनका अन्य नाम क्या है? जगत पिता धरती आबा इनका अन्य नाम है। इनकी जो समयावधि थी अठारह सौ पंचानवे से 1900 के मध्य ये विद्रोह हुआ था। बोगा, बोंगा अन, अनेक देवता, बोंगा अनेक देवता की पूजा छोड़कर सिंह बोंगा की पूजा करने का आह्वान किया गया है। क्या किया गया है? जो बोंगा है अनेक देवता की पूजा छोड़कर केवल एक देवता, एक ईश्वर की पूजा करने का इसमें निर्णय किया गया है। ये थे हमारे मुंडा विद्रोह, याद रखिएगा, जगत पिता बिरसा मुंडा। वहाबी आंदोलन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट रहेगा मैं आपको बता दिया करूंगी। वहाबी आंदोलन उपलब्धि क्या थी? अंग्रेजी प्रभुसत्ता को सुनियोजित तथा गंभीर चुनौती दी गई थी। क्या है? अंग्रेजी प्रभुसत्ता को सुनियोजित तथा गंभीर चुनौती दी गई थी। इसके प्रवर्तक कौन थे? सैयद अहमद, सैयद अहमद बरेलवी भारत में। क्या है? सैयद अहमद बरेलवी। इसका प्रचार क्षेत्र कौन कौन सा था? काबुल, उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत, बंगाल, बिहार, मध्य प्रांत आदि इसके प्रसार क्षेत्र हैं। 1830 ईस्वी में क्या हुआ था? बरेलवी द्वारा पेशावर पर कब्जा कर लिया गया था। बालाकोट की लड़ाई में, में बरेलवी की मृत्यु हो गई थी। पटना बरेलवी की मृत्यु के बाद आंदोलन का केंद्र बना था। बरेलवी की मृत्यु के बाद कौन है नेतृत्व किया किसने? मौलवी कासिम, विलायत अली, इनायत अली, अहमदुल्ला, ये सब नेतृत्व, नेतृत्वकर्ता बन गए थे। अब देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है कूका आंदोलन। कई बार पूछा गया है कि कूका आंदोलन कहाँ हुआ था, तो आप क्या बताएंगे? कूका आंदोलन ये पंजाब में हुआ था। इसका प्रारंभ 1840 के दशक में हुआ था। भगत जवाहर मल सियान साहब द्वारा इसका किया गया था। इसका जो उद्देश्य क्या है? सिख धर्म में प्रचलित बुराइयों और अंधविश्वासों का अंत कर इसे, इस धर्म को शुद्ध करना। जो सिख धर्म में प्रचलित बुराइयां थी और अंधविश्वास था वो सबको अंत कर इस धर्म को शुद्ध करना था। अब देखिए नील विद्रोह मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नील विद्रोह इसकी जो समय अवधि है अठारह सौ, अठारह सौ कितना है उनसठ, अच्छा, अठारह सौ उनसठ से 1860 में इसकी समयावधि है। इसका जो प्रारंभकर्ता कौन है? बंगाल के नदिया जिले में गोविंदपुर गांव से प्रारंभ किया गया था। बंगाल के जो नदिया जिले हैं वो गोविंदपुर गांव से प्रारंभ किया गया है। देखिए नदिया जिले में कुछ और हुआ था, आप बताइएगा हमें। नेतृत्वकर्ता दिगंबर विश्वास तथा विष्णु विश्वास। क्या है? दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास। प्रसार क्षेत्र क्या है? नदिया, पाबना, खुलना, ढाका, मालदा, दीना, दिनाजपुर आदि में प्रसार क्षेत्र है। इसका जो समर्थन है क्या है? हिंदू पैट्री, हिंदू पैट्रियाट के संपादक हरिश्चंद्र मुखर्जी द्वारा इसका समर्थन किया गया था। जो पूछ लिया जाएगा कि हिंदू पैट्रियाट के संपादक कौन थे, तो हरिश्चंद्र थे, मुखर्जी थे। नील बगान मालिकों के अत्याचारों का इसमें चित्रण किया गया था। नील, नील बंधु मित्र किसके द्वारा है? नील दर्पण में इसको बताया गया है। दीन बंधु मित्र द्वारा नील दर्पण में बताया गया है कि नील बगान मालिकों के अत्याचारों का चित्रण किया गया है। नील बगान मालिकों के अत्याचारों का चित्रण किया गया था नील विद्रोह में। अब देखिए क्या है, आधुनिक भारत में शिक्षा का प्रसार, आइए हम लोग देखते हैं।
आइए देखते हैं आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास। सबसे पहले हम देखते हैं अंग्रेजों द्वारा स्थापित प्रथम मदरसा, ये कहाँ पे स्थापित किया गया था? तो आप क्या बताएंगे? कलकत्ता में स्थापित किया गया था। किसके द्वारा? वारेन हेस्टिंग्स द्वारा कलकत्ता में स्थापित किया गया था। कब स्थापित किया गया था? 1780 में स्थापित किया गया था। प्रथम प्रमुख कौन है? मौलवी मोइजुद्दीन, ये प्रथम प्रमुख हैं। इसमें क्या होता था? फारसी, अरबी और मुस्लिम कानून की शिक्षा दी जाती थी। मदरसा में फारसी, अरबी और मुस्लिम कानून की शिक्षा दी जाती थी। नेक्स्ट देखिए क्या है, संस्कृत कॉलेज की स्थापना बनारस में हुई थी। इस आ, किसके प्रयत्नों के परिणाम स्वरूप था ये? जोनाथन डंकन के प्रयत्नों के परिणाम स्वरूप संस्कृत कॉलेज की स्थापना की गई थी। इसका उद्देश्य क्या था? हिंदुओं के धर्म, साहित्य और कानून का अध्ययन किया गया था। कब किया गया था संस्कृत कॉलेज की स्थापना? सत्रह सौ इक्यानवे में किया गया था। नेक्स्ट देखिए चार्ल्स विलिंकिंस, चार्ल्स विलिंकिंस। अब देखिए ये भगवत गीता का प्रथम आंग्ल अनुवाद इन्होंने किया था। प्रस्तावना वारेन हेस्टिंग द्वारा ये लिखित किया गया था। किसके द्वारा? वारेन हेस्टिंग द्वारा लिखित किया गया था। भगवत गीता का प्रथम आंग्ल अनुवादक किसने किया था? कई बार पूछा गया क्वेश्चन, तो चार्ल्स विलिंकिंस द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देखिए सर विलियम जोन्स, जो सर विलियम जोन्स थे ये अभिज्ञान शाकुंतलम। अब ये बताइए अभिज्ञान शाकुंतलम किसकी है? तो आप क्या बताएंगे? कालिदास की थी। इन्होंने क्या किया था? अंग्रेजी अनुवादक थे ये सर विलियम जोन्स अभिज्ञान शाकुंतलम के अंग्रेजी अनुवादक थे। नेक्स्ट देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वुड डिस्पैच या वुड घोषणा पत्र कब जारी हुआ है? तो कई बार पूछा गया है, अठारह सौ चौवन ईस्वी में जारी हुआ था। भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा, कार्टा कहते हैं इसको। लंदन विश्वविद्यालय के आधार पर कलकत्ता, बम्बई एवं मद्रास प्रेसिडेंसी में एक एक विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है। किसके आधार पर? लंदन विश्वविद्यालय के आधार पर कलकत्ता, कलकत्ता, बम्बई एवं मद्रास प्रेसिडेंसी में एक एक विश्वविद्यालय की स्थापना की व्यवस्था की गई है। हंटर आयोग अठारह सौ चौवन के पश्चात शिक्षा के क्षेत्र में हुई प्रगति की समीक्षा करने के लिए अठारह सौ बयासी में आया। कब आया है? अठारह सौ बयासी में आया है। जो अठारह सौ चौवन में कौन सी, अ, कौन सी, अ, प्रगति हुई शिक्षा में, उसी की जांच करने के लिए ये आया है। प्रथम वो प्राथमिक, प्राथमिक शिक्षा के सुधार एवं विकास पर विशेष जोर दिया। क्या किया गया है? प्राथमिक शिक्षा के सुधार एवं विकास पर विशेष जोर दिया गया। हंटर आयोग याद रखिएगा अठारह सौ बयासी में आया था और वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन में आया था। अब देखिए सैंडलर आयोग वर्ष उन्नीस सौ सत्रह में कलकत्ता विश्वविद्यालयों की संभावनाओं के आधार अध्ययन तथा रिपोर्ट के लिए गठित की गई थी। जो सैडलर आयोग है 1917 में कलकत्ता विश्वविद्यालय की संभावनाओं के अध्ययन और उनके रिपोर्ट के लिए गठित की गई थी। इनका विचार क्या था? विश्वविद्यालय शिक्षा का सुधार करना, तो माध्यमिक शिक्षा का सुधार आवश्यक है। अगर विश्वविद्यालय शिक्षा का सुधार करना है तो, तो सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए? माध्यमिक शिक्षा का सुधार करना आवश्यक है।
नेक्स्ट देखिए कुछ प्रश्न हैं जो परीक्षा उपयोगी दृष्टि है। आइए देखते हैं, मैंने बताया ये जो होते हैं वन लाइनर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट देखिए सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, वर्तमान नाम क्या है? एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई किसके द्वारा? सर विलियम जोन्स द्वारा। सर विलियम जोन्स द्वारा एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, ठीक है, की स्थापना किसने की थी? सर विलियम जोन्स द्वारा। राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना की गई, कब की गई है? 1906 में, 15 अगस्त 1906 में राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना की गई है। बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई है, एक बार याद रखिएगा, कई बार पूछा गया है, प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की है, किसके प्रयत्नों का परिणाम है ये? तो डी के कर्वे के प्रयत्नों से, से प्रथम महिला विश्वविद्यालय बनाया गया है। कहाँ पे? बम्बई में। कलकत्ता में प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना की गई, किसने की गई है कलकत्ता में? राजा राम मोहन राय, डेविड हेयर एवं अलेक्जेंडर डफ द्वारा किया गया है कलकत्ता में हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना। कलकत्ता में प्रसिद्ध हिंदू विश्वविद्यालय ने हिंदू कॉलेज की स्थापना, ठीक है, हिंदू कॉलेज की स्थापना, हिंदू कॉलेज की स्थापना राजा राम मोहन राय, डेविड हेयर एवं अलेक्जेंडर डफ द्वारा किया गया था। वर्ष उन्नीस सौ सोलह में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है। वर्ष 1916 में किसकी स्थापना की गई है? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, जो बी एच यू है, जो बी एच यू है उसकी स्थापना 1916 में की गई है। किसके द्वारा की गई है? मदन मोहन मालवीय ने। किसने, किसके द्वारा की गई है? मदन मोहन मालवीय द्वारा हिंदू, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना 1916 में की गई है। ये बार ये एक क्वेश्चन पूछा गया है। अठारह सौ छियानवे में पूना में विधवा गृह की स्थापना किसने, की स्थापना किसने की गई है? किसने की है, किसके द्वारा की गई है? तो डी के कर्वे। देखिए जो डी के कर्वे है, दो महत्वपूर्ण इनकी इन्होंने किया है। एक तो इन्होंने क्या किया है, एक प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना डी के कर्वे ने की थी और विधवा गृह की स्थापना भी डी के कर्वे ने ही किया है, ये भी ध्यान में आप रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, आधुनिक भारत में प्रेस का विकास। बंगाल गजट भारत का पहला प्रकाशित समाचार पत्र है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि भारत का पहला प्रकाशित समाचार पत्र कौन सा है, तो आप क्या बताएंगे? बंगाल गजट है। जेम्स ए हिक्की 1780 ईस्वी में बंगाल गजट का प्रकाशन किए थे। लॉर्ड वेलेजली अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में सभी समाचार पत्रों पर सेंसर लगा दिया था। पत्र, पत्रेक्षण अधिनियम पारित कर दिया गया था लॉर्ड वेलेजली द्वारा, याद रखिएगा। लॉर्ड हेस्टिंग अठारह सौ अठारह ईस्वी में पत्रेक्षण अधिनियम रद्द कर दिया गया था, लॉर्ड वेलेजली ने लगा दिया था और लॉर्ड हेस्टिंग ने रद्द कर दिया गया था कि क्या? पत्रेक्षण अधिनियम। लॉर्ड लिटन ने क्या किया था, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित किया गया था। क्या किया था? लॉर्ड लिटन द्वारा वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित किया गया था अठारह सौ अठहत्तर में। लॉर्ड रिपिन में वर्टा, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट रद्द कर दिया गया था अठारह सौ बयासी में। लॉर्ड लिटन द्वारा लगाया गया था, लॉर्ड रिपिन द्वारा वर्नाकुलर प्रेस एक्ट रद्द कर दिया गया था। देखिए बाल गंगाधर तिलक, तिलक जो थे ये पत्रकारिता के लिए ब्रिटिश सरकार से सजा पाने वाले पहले भारतीय थे। जो बाल गंगाधर तिलक थे इन्होंने इन्होंने कुछ पत्र निकाला था, लेकिन इनको ब्रिटिश सरकार से सजा पाने वाले ये पहले भारतीय थे। फ्री हिंदुस्तान तारकनाथ दास का अखबार था, जो फ्री हिंदुस्तान था वो तारकनाथ दास का अखबार था। राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय की कौन कौन सी है अखबार? संवाद कौमुदी, प्रज्ञा का चांद, ये बांग्ला भाषा में, मिरातुल अखबार फारसी में प्रकाशन किया गया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान में रखिएगा। राजा राम मोहन राय के क्या थे? संवाद कौमुदी या प्रज्ञा का चांद, ये बांग्ला में, और मिरातुल अखबार फारसी में प्रकाशन है। इंडियन मिरर अखबार किसकी है? देवेंद्र नाथ टैगोर तथा मनमोहन घोष इसके संस्थापक कौन है? देवेंद्र नाथ टैगोर तथा मनमोहन घोष इसके संस्थापक हैं। अब देखिए गदर, गदर क्या है? देखिए सबसे पहले याद रखिएगा कि गदर है, गदर पार्टी का मुख्य पात्र है। इसमें साप्ताहिक पत्र प्रकाशित होता था। प्रथम संस्करण का जो प्रकाशन है एक नवंबर उन्नीस सौ तेरह, उन्नीस सौ तेरह में, ते, ते, तेरह में क्या हुआ था? उर्दू भाषा में प्रकाशित किया गया था सैन फ्रांसिस्को से। किससे? कहाँ से? सैन फ्रांसिस्को से। नौ दिसंबर उन्नीस सौ तेरह में गुरुमुखी में भी प्रकाशित किया गया था। नौ दिसंबर उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में गुरुमुखी में भी प्रकाशित किया गया था, याद रखिएगा। नौ मराठी, हिंदी, अंग्रेजी एवं गुजराती में भी प्रकाशित किया गया था। एक अंक पख्तूनी भाषा में भी। अमृत बाजार पत्रिका किसकी है? शिशिर कुमार घोष इसके संस्थापक है। अमृत बाजार पत्रिका के संस्थापक कौन है? शिशिर कुमार घोष। आपको इसमें याद क्या रखना, सबसे पहले आप ये याद रखिए कि जो बंगाल गजट है ये भारत का पहला प्रकाशित, प्रकाशित समाचार पत्र है और जेम्स इंगी, जेम्स ए हिक्की द्वारा बंगाल गजट का प्रकाशन किया गया था। फिर लॉर्ड वेलेजला, लॉर्ड वेलेजली के और लॉर्ड रिपिन का याद रखिएगा, लॉर्ड लिटन द्वारा वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित किया गया था और vernacular press act Lord Ripon द्वारा रद्द कर दिया गया था। और जो फ्री हिंदुस्तान है तारकनाथ दास का अखबार है और राजा राम मोहन राय की कौन कौन सी? संवाद कौमुदी, प्रज्ञा का चांद बांग्ला भाषा में, मिरातुल अखबार फारसी में प्रकाशन, इंडिया मिरर अखबार किसकी है? देवेंद्र नाथ टैगोर, देवेंद्र नाथ टैगोर तथा मनमोहन घोष के संस्थापक है। ठीक है, याद रखिएगा। अमृत बाजार पत्रिका कौन? शिशिर कुमार घोष है। जो गदर है, गदर का साप्ताहिक ये पत्र है। पूछा पूछा जाता है कि कौन सा पत्र है गदर, तो गदर साप्ताहिक पत्र है। और ये प्रथम संस्करण का जो प्रकाशन है सैन फ्रांसिस्को से किया गया था, उर्दू भाषा में कब किया गया था? उन्नीस सौ तेरह में। बस आपको इस टॉपिक से इतना ही बस याद रखना है। अब देखिए कुछ, हाँ, कुछ हमारे क्या है प्रश्न, आइए देखते हैं। Indian opinion, Indian opinion Mahatma Gandhi द्वारा प्रारंभ पत्रिका है। दक्षिण अफ्रीका से इन्होंने प्रारंभ किया था उन्नीस सौ तीन में। प्रथम संपादक कौन है? मनसुख, मनसुख लाल नजर। गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में प्रकाशित किया गया था। जो इंडियन ओपिनियन है ये गांधी द्वारा, मतलब महात्मा गांधी, मतलब गांधी जी द्वारा प्रारंभ पत्रिका है और दक्षिण अफ्रीका से ये प्रारंभ किया गया था। और संपादक कौन है? मनसुख लाल नजर। ठीक, गुजराती, हिंदी, तमिल, अंग्रेजी भाषा में इसका प्रकाशन किया गया था। द इंडियन नेशन, देखिए बुक से क्वेश्चन बनते हैं इसलिए आप इग्नोर मत करिएगा।
द इंडियन नेशन किसकी है बताइए? कामेश्वर सिंह इसके संस्थापक है। रामकृष्ण पिल्लै, इसका जन्म जन्म हुआ था 1878 ईस्वी में। स्वदेश, स्वदेशाभिमानी के संस्थापक थे कौन? रामकृष्ण पिल्लै। गांधी जी के साप्ताहिक समाचार पत्र कौन कौन से थे? गांधी जी के साप्ताहिक समाचार पत्र कौन थे? देखिए हरिजन थे, हरिजन थे ये अंग्रेजी भाषा में, हरिजन बंधु थे, बंधु गुजराती भाषा में, गुजराती में, और हरिजन सेवक, हरिजन सेवक हिंदी, हरिजन बंधु गुजराती और हरिजन अंग्रेजी में। ये गांधी जी के साप्ताहिक समाचार पत्र थे। इंडिपेंडेंसी किसके द्वारा किया गया? कई बार पूछा गया है। मोतीलाल नेहरू द्वारा प्रारंभ समाचार पत्र है इंडिपेंडेंस। बहिष्कृत भारत कई बार पूछा गया है, भीमराव अंबेडकर द्वारा प्रारंभ मराठी पाक्षिक है। क्या? मराठी पाक्षिक। हिंदू पैट्रियाट, देखो जो बता रहे हैं ना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हिंदू पैट्रियाट प्रथम संपादक कौन है? गिरीश चंद्र घोष। हिंदू पैट्रियाट कौन है? प्रथम संपादक अठारह सौ तिरपन से पचपन के बीच में हुआ था ये गिरीश चंद्र घोष में। अठारह सौ पचपन ईस्वी से नए संपादक कौन है? हरीश चंद्र मुखर्जी। प्रथम संपादक गिरीश चंद्र घोष और नए संपादक हम हरीशचंद्र मुखर्जी। सोम प्रकाश बांग्ला साप्ताहिक समाचार पत्र है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा प्रकाशन हुआ है। नील आंदोलन के किसानों के हितों का समर्थन किया गया है। तो इसमें क्या किया गया है? नील आंदोलन के किसानों के हितों का समर्थन किया गया है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा प्रकाशित किया गया। कौन सा? सोम प्रकाश, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिएगा और, और प्रश्न है अल हिलाल, जो अल हिलाल है उर्दू का ये भी साप्ताहिक है, अबुल कलाम आज़ाद द्वारा प्रकाशन किया गया, गया प्रकाशित किया गया है। ये भी पूछा गया है कि अल हिलाल किसकी है, तो आप पता है क्या बताएंगे? अल हिलाल अबुल कलाम आज़ाद द्वारा प्रकाशित किया गया है। लाला लाजपत राय कई बार पूछा गया है, भी वंदे मातरम उर्दू दैनिक का प्रकाशन किया गया है। दी दी पीपुल, दी पीपुल अंग्रेजी साप्ताहिक का प्रकाशन किया गया है लाला, लाला लाजपत राय द्वारा। दो पत्र हैं, कौन कौन से सप्त है ये भी, ये वंदे मातरम और दी पीपुल। कौमी आवाज़ याद रखिएगा, कौमी आवाज़ उर्दू अखबार का प्रकाशन जवाहरलाल नेहरू एवं रफ़ी अहमद किदवई द्वारा। ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए बार बार मैं बोल रही हूँ। रब्त गुफ्तार किसकी है? रा, ओ, सॉरी, रास्त गुफ्तार, रास्त गुफ्तार किसकी है? दादा भाई नौरोजी से संबंध पत्र है। किससे? दादा भाई नौरोजी से संबंध पत्र है। कॉमन व्हील, कॉमन व्हील किसकी है? एनी बेसेंट द्वारा संपादित अंग्रेजी पत्र है। कॉमन व्हील किसकी है? कई बार पूछा गया है, एनी बेसेंट द्वारा संपादित अंग्रेजी पत्र है। राप्त गुप्ता दादा भाई नौरोजी से संबंधित पत्र है। कौमी आवाज़ जवाहरलाल नेहरू एवं रफ़ी अहमद किदवई द्वारा, ये कौमी आवाज़ है। सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन, आइए अब हम लोग देखते हैं। देखिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे राजा राम मोहन राय के बारे में।
सबसे पहले हम देखेंगे राजा राम मोहन राय। देखिए ये क्या थे, प्रथम भारतीय थे। क्या थे ये? प्रथम भारतीय थे जो हम क्या किए, भारतीय समाज में व्याप्त बुराइयों के विरोध में आंदोलन किए। अगर आपसे पूछा जाए कि धार्मिक सुधार आंदोलन सबसे पहले किसने प्रारंभ किया था, तो आप क्या बताएंगे? राजा राम मोहन राय ने स्टार्ट किया था। अब देखते हैं आइए इनकी उपाधियाँ क्या हैं। देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इन, इन, ये इन पर्सन से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, तो आप ध्यान में रखिएगा। देखिए इनकी उपाधियाँ क्या हैं, इनकी जो उपाधियाँ हैं इनको क्या बोला जाता है? भारतीय पुनर्जागरण का पिता बोला जाता है, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर, अतीत और भविष्य के मध्य सेतु, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक, आधुनिक भारत का पिता भी किनको कहते हैं? राजा राम मोहन राय को बोलते हैं। आप प्रथम आधुनिक पुरुष किसको बोलते हैं? तो राजा राम मोहन राय को बोलते हैं। युगदूत किसको बोलते हैं? तो ये सब राजा राम मोहन राय की उपाधियां राजा राम मोहन राय को बोलते हैं युगदूत। देखिए एक बार और रिपीट करते हैं कि इनकी उपाधियां क्या-क्या हैं। इनकी उपाधियां हैं भारतीय पुनर्जागरण का पिता, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर, अतीत और भविष्य के मध्य सेतु, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक, आधुनिक भारत का पिता, प्रथम आधुनिक पुरुष पुरुष, युगदूत, ये सब उपाधियां हैं राजा राम मोहन राय की। अब देखिए आत्मीय सभा पूछा जाता है कि आत्मीय सभा के संस्थापक कौन है, तो आप बताएंगे राजा राम मोहन राय आत्मीय सभा के संस्थापक हैं। इसकी स्थापना वर्ष कब हुई थी आत्मीय समाज की, तो आप क्या बताएंगे? आत्मीय समाज नहीं, आत्मीय सभा, शायद मैं समाज बोल रही हूँ तो नहीं, आत्मीय सभा, ठीक है, आत्मीय सभा। तो इसकी स्थापना हुई थी 1815 ईस्वी में आत्मीय सभा की स्थापना हुई थी। इनका उद्देश्य क्या था? ये हिंदू धर्म के एकेश्वरवादी मत का प्रचार करना। क्या करना? हिंदू धर्म के एकेश्वरवादी मत का प्रचार करना। अब देखिए नेक्स्ट है अकबर द्वितीय। इनको अकबर द्वितीय ने राजा की उपाधि दी थी। पूछ लिया गया है एग्जाम में कि जो राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी है, तो अकबर द्वितीय ने इनको दी थी। और ये अपने दूत के रूप में 1830 ईस्वी में राजा राम मोहन राय को तत्कालीन ब्रिटिश सम्राट विलियम चतुर्थ के दरबार में भेजा था। उस समय क्या किए थे, जो अकबर द्वितीय थे, इन्हें इन्हें कौन, इन्हें किसको, मतलब राजा राम मोहन राय को ये विलियम चतुर्थ के दरबार में भेजा था और इनकी वहाँ पे मृत्यु हो गई थी। कहाँ पे? ये ब्रिस्टल इंग्लैंड में इनकी मृत्यु हुई थी। कब हुई थी? 1833 में। 1833 में ब्रिस्टल इंग्लैंड में इनकी मृत्यु हुई थी। ये थे अंग्रेजी शिक्षा के पक्षधर थे। विरोधी क्या थे? ये, ये क्या विरोध करते थे? मूर्ति पूजा, बाल विवाह एवं सती प्रथा के ये विरोधी थे। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि सती प्रथा और बाल विवाह के विरोधी भारतीय कौन है, तो आप बताएंगे राजा राम मोहन राय। ठीक है, तो ये थे राजा राम मोहन राय के, के बारे में। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये सेगमेंट, तो आप ध्यान में जरूर रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग दयानंद सरस्वती के बारे में। देखिए दयानंद सरस्वती की जो पुस्तक है क्या है? सत्यार्थ प्रकाश। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि इनकी पुस्तक का नाम क्या है? सत्यार्थ पुस्तक, सत्यार्थ प्रकाश। ये आपसे ये पूछ लिया जाता है कि सत्यार्थ प्रकाश किसकी पुस्तक है, तो आप क्या बताएंगे? दयानंद सरस्वती की पुस्तक है। देखिए इन्होंने पाखंड खंडनी पताका लहराएं, कब लहराएं? 1867 में पाखंड खंडनी पताका लहराएं। इनका प्रसिद्ध कथन क्या है? अच्छा शासन स्वशासन का स्थापना, वो अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है। क्या है? अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है। आर्य समाज, दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? कई बार पूछा गया है। तो आर्य समाज क्या है? दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज, ठीक है। तो इनकी स्थापना कब हुई थी? अप्रैल 1875 में बम्बई में स्थापना हुई थी। इनका उद्देश्य क्या है? प्राचीन वैदिक धर्म की शुद्ध रूप से पुनः स्थापना करना। क्या करना? प्राचीन वैदिक धर्म की शुद्ध रूप से पुनः स्थापना करना आर्य समाज का प्रमुख उद्देश्य है। इनका मुख्यालय क्या है? लाहौर है। देखिए इनका नारा है, बहुत प्रसिद्ध नारा है, वेदों की ओर लौटो। क्या है? वेदों की ओर लौटो। यानी इनका मानना था जो पहले हमारा वैदिक पीरियड था, ठीक है, वो वो आज के तौर पे बेटर था, तो तभी इन्होंने क्या दिया इसका इसका स्लोगन, वेदों की ओर लौटो। इनको उपाधि क्या दी गई है? भारत का मार्टिन लूथर किंग। इनको जो उपाधि दी गई है भारत का मार्टिन लूथर किंग, किनको बोला जाता है? दयानंद सरस्वती। आप ऐसे समझ सकते हैं। सबसे पहले स्वराज्य, स्वराज्य के शब्द का प्रयोग किसने किया है? कई बार पूछा गया है, तो वो भी दयानंद सरस्वती है। देखिए इसमें आपको याद क्या रखना है, देखिए स्वराज्य, स्वराज्य शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग इन्होंने किया है। इनकी उपाधि है मार्टिन लूथर किंग की उपाधि दी गई है। वेदों की ओर लौटो, ये भी इन्होंने स्लोगन दिया था। आर्य समाज की स्थापना 1875 बम्बई में किया गया था और इनका प्राचीन वैदिक धर्म के शुद्ध रूप से पुनः स्थापना करना इनका मुख्य उद्देश्य था। ठीक है, सत्यार्थ प्रकाश इनकी पुस्तक का नाम था, ये आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिए आर्य समाज का का विभाजन हो गया था। कब विभाजन हुआ था? अठारह सौ तिरानवे में आर्य समाज का विभाजन हो गया था। तो देखिए प्रथम गुट बना है एक, प्रथम गुट में क्या था? पाश्चात्य शिक्षा के समर्थक थे। किसके? पाश्चात्य शिक्षा के समर्थक थे। कौन कौन से थे? लाला लाजपत राय, हंसराज। क्या थे? लाला लाजपत राय, हंसराज, दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल की स्थापना की थी। इसके लिए क्या किए थे इन्होंने? दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल की स्थापना की थी। पाश्चात्य शिक्षा के समर्थक थे लाला लाजपत राय और हंसराज। और पाश्चात्य शिक्षा के विरोधी कौन थे? स्वामी श्रद्धानंद, स्वामी श्रद्धानंद, लेखराज, मुंशी राम। इन्होंने गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना की थी 1902 में। दो गुट बढ़ गया था अठारह सौ तिरानवे में और 1875 में स्थापना हुई थी आर्य समाज की। और अठारह सौ तिरानवे दो गुट बढ़ गया था, एक था पाश्चात्य शिक्षा के समर्थक और एक था पाश्चात्य शिक्षा के विरोधी। समर्थक कौन थे? लाला लाजपत राय, हंसराज। इन्होंने कौन से स्कूल की स्थापना की? दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल की स्थापना की। और स्वामी श्रद्धानंद, लेखराज, मुंशीराम, इन्होंने गुरुकुल कांगड़ी की स्थापना की है 1902 में। अब देखिए प्रार्थना समाज, तो इनकी जो स्थापना की गई है प्रार्थना समाज बम्बई में की गई, किसके द्वारा? आत्मा राम आत्मा राम पांडुरंग इनके संस्थापक है। पूछा गया एग्जाम में कि प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन है, तो आत्मा राम पांडुरंग इनके संस्थापक है। किससे प्रेरणा लेकर? केशव चंद्र सेन से ये प्रेरणा लेकर प्रार्थना समाज की स्थापना किए थे। कब किए थे? 1867 में स्थापना किए थे। इनका उद्देश्य क्या था? जो जाति था, जाति प्रथा का विरोध करना, स्त्री पुरुष के विवाह की आयु में वृद्धि करना। क्या था इनका प्रमुख उद्देश्य? जो स्त्री पुरुष के जो है विवाह है उनकी आयु में वृद्धि करना, विधवा विवाह एवं स्त्री शिक्षा को प्रोत्साहन देना, विधवा विवाह एवं स्त्री शिक्षा को भी प्रोत्साहन देना आर इनका प्रार्थना समाज का मुख्य उद्देश्य था। अब देखिए क्या है, कुछ ये प्रश्न है जो कि इम्पोर्टेंट है। देखिए क्या है, देव समाज की स्थापना या देव समाज ये संस्था है या संस्थापक के सदस्य एग्जाम में पूछा जाता है। इसमें देखिए सब तो इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ कुछ इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ठीक है, आइए देखते हैं। देव समाज शिव नारायण अग्निहोत्री इसके संस्थापक हैं या सदस्य हैं। सत्य शोधक, सत्य शोधक समाज ज्योतिबा फुले मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सत्य शोधक समाज ज्योतिबा फुले मोस्ट इंपॉर्टेंट है। धर्म सभा राज, राजा राधाकांत देव, राधा स्वामी सत्संग आंदोलन शिव दयाल साहब स्वामी जी महाराज, रामकृष्ण मिशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्वामी विवेकानंद, तत्वबोधिनी सभा देवेंद्र नाथ टैगोर, बहुजन समाज मुकुंद राव पाटिल, शंकर राव जाधव। क्या है Bahujan Samaj? Mukund Rao Patil, Shankar Rao Jadhav. Widow remarriage association Vishnu Vishnu Parshuram Shastri Pandit. Widow remarriage association Vishnu Parshuram Shastri Pandit. क्या है विडो रीमैरिज एसोसिएशन के संस्था के संस्थापक कौन है? विष्णु परशुराम शास्त्री पंडित। देखिए इसमें आपको कौन कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देव समाज शिव नारायण अग्निहोत्री, अग्नि अग्निहोत्री, सत्य शोधक समाज के ज्योतिबा फुले और रामकृष्ण मिशन के स्वामी विवेकानंद, तत्वबोधिनी सभा के Devendra Nath Tagore, widow remarriage Vishnu Parshuram, ठीक है, widow Shastri Pandit widow remarriage association के ये अध्यक्ष थे, ये संस्थापक थे। ठीक है, ये सब आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखिए क्या है, नेटिव मैरिज एक्ट, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये कब लाया गया है? ये आया है 1872 में पारित किया गया है नेटिव नेटिव मैरिज एक्ट। किसके प्रयास से? केशव चंद्र सेन के प्रयास से विवाह हेतु प्रावधान किया गया। इसमें क्या किया गया है कि जो लड़कों की न्यूनतम आयु हो वो 18 वर्ष हो और लड़कियों की जो न्यूनतम आयु हो वो 14 वर्ष हो। इतना इन्होंने क्या किया था, ये आयु निश्चित की थी। इनका जो अन्य नाम क्या है नेटिव मैरिज एक्ट का? ब्रह्म विवाह अधिनियम। क्या है? ब्रह्म विवाह अधिनियम। ये किसका है? नेटिव मैरिज एक्ट का, ठीक है, अन्य नाम है। ठीक है, ये आपको ये ध्यान में रखना, कब आया था? 1872 में, ध्यान में रखिएगा। ओके, अब आइए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। ये हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब आया, ये भी पूछा गया है। हिंदू विधवा जो विधवा थी, जो विधवा हो जाती थी तो उनकी विवाह पुनर्विवाह दोबारा विवाह हो तो उनका अधिनियम पारित हुआ है कब? अठारह सौ छप्पन में, अठारह सौ छप्पन में ये, ये अधिनियम पारित हुआ है। याद रखिएगा अठारह सौ छप्पन में हिंदू, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हुआ है अठारह सौ छप्पन में। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट। जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है लॉर्ड लिटन के काल में पारित किया गया है। Vernacular press act Lord Lytton के काल में पा-, पारित किया गया, मैंने आपको बताया था, ठीक है। और आइए आप ये बताइए कि हटाया किसके काल में है, हम्म, हटाया किसके काल में है? तो अन्य नाम इसका क्या है, देसी भाषा प्रेस अधिनियम अठारह सौ अठहत्तर। क्या है, मुंह बंद करने वाला अधिनियम अठारह सौ अठहत्तर। क्या है, मुंह बंद करने वाला ये अधिनियम है। Vernacular press act Lord Lytton के काल में पारित किया गया है। प्रमुख कथन क्या है, देखिए अर्स्किन पेरी के कथन क्या है, विपरीतगामी और असंगत। और एस एन बनर्जी का कथन क्या है, आकाश से ब्रजपात। क्या है, आकाश से ब्रजपात, एस एन बनर्जी का ये कथन है। अब देखिए कांग्रेस से पूर्व स्थापित राजनीतिक संस्था। देखिए कांग्रेस में आपने देखा है कि कांग्रेस में, अ, जब वो, अ, कांग्रेस में से पहले भी कुछ, अ, राजनीतिक संस्थाएं स्थापित की गई थी। ओके, जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस बना था लेकिन उससे पहले भी कुछ, अ, राजनीतिक संस्थाएं थीं। तो आइए सबसे पहले क्या देखते हैं, बंग भाषा प्रकाशिका सभा। क्या है, बंग भाषा प्रकाशिका सभा। इसके क्या है, ये राजा राम मोहन राय के, राजा राम मोहन राय के सहयोगियों द्वारा 1836 ईस्वी में स्थापित किया गया था। जो बंग भाषा प्रकाशिका सभा था ये राजा राम मोहन राय के सहयोगियों द्वारा 1836 में स्थापित किया गया था। देखिए land holders society, land holder society, इसका अन्य नाम क्या है, जमींदारी एसोसिएशन। इसकी स्थापना कब हुई थी, कलकत्ता में हुई थी। कब हुई थी, 1838 में कलकत्ता में हुई थी। इसमें क्या होता था कि जमींदारों के स्वार्थों की रक्षा करना, जमींदारों के स्वार्थों की रक्षा करना। और हाँ, लैंड होल्डर सोसाइटी की स्थापना किसने, के स्थापना के संस्थापक कौन है, द्वारकानाथ टैगोर और राधाकांत देवरा देववादी। यानी कहने का मतलब है कि लैंड होल्डर सोसाइटी के संस्थापक कौन हैं, हैं किसके द्वारा स्थापना की गई है, ये आप ऐसे समझ सकते हैं। तो द्वारिका नाथ टैगोर और राधाकांत देव आदि इसके संस्थापक हैं। ठीक है, तो ये लैंड होल्डर सोसाइटी स्थापना पूछा गया है अठारह सौ, अठारह सौ अड़तीस इसकी स्थापना हुई थी कलकत्ता में, याद रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट देखिए पूना सार्वजनिक सभा, इसकी स्थापना है वर्ष 1870 में किया गया था। इसके संस्थापक कौन है, एम जी रानाडे व, व जी बी जोशी है। द इंडियन एसोसिएशन, इसका अन्य नाम क्या है, भारत संघ, इंपॉर्टेंट है। द इंडियन एसोसिएशन अन्य नाम क्या है, भारत संघ। इसकी जो स्थापना है 26 जुलाई 1876 कलकत्ता में हुई थी। कब हुई थी इसकी स्थापना? छब्बीस जुलाई, छब्बीस जुलाई अठारह सौ
छिहत्तर में हुई थी, ध्यान में रखिए कलकत्ता में। इसके संस्थापक कौन है द इंडियन एसोसिएशन के? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी। ये आनंद मोहन बोस के सहयोग से संस्थापक बने सुरेंद्र नाथ बनर्जी। नेक्स्ट देखिए ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन, इसके जो सदस्य हैं, संस्थापक सदस्य कौन कौन से हैं? देखिए इसमें जो, जो राधाकांत देव हैं ये अध्यक्ष हैं, हरीश चंद्र मुखर्जी, देवेंद्र नाथ टैगोर, राजेंद्र लाल मित्र आदि इसके सदस्य हैं। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी? अक्टूबर अठारह सौ इक्यावन कलकत्ता में हुई थी। ठीक है, कलकत्ता में हुई थी। देखिए मोस्टली जो भी राजनीतिक संस्थाएं थी अभी तक आपने देखा है कलकत्ता में ही हुई थी। ठीक है, ओके। नेक्स्ट देखिए सेंट्रल नेशनल मोहम्मडन एसोसिएशन, इसकी जो स्थापना हुई थी अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में कलकत्ता में हुई थी। इसके जो संस्थापक हैं सेंट्रल नेशनल मोहम्मडन एसोसिएशन के सैयद अमीर अली। कौन है? सैयद अमीर अली। अब नेक्स्ट देखिए बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, इसकी जो स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी ईस्वी में, इसके जो संस्थापक हैं कौन कौन से हैं आइए देखते हैं। ये बम्बई की त्रिमूर्ति भी इनको बोलते हैं। कौन कौन से हैं? फिरोज शाह मेहता, के टी तैलंग, बदरुद्दीन तैयब। कौन कौन से हैं? फिरोज शाह मेहता, के टी तैलंग, बदरुद्दीन तैयब जी, ये बम्बई की त्रिमूर्ति हैं। तो ये थे हमारे किसके? कांग्रेस से पूर्व स्थापित राजनीतिक संस्थाएं। अब देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, सबसे पहले इसकी जो स्थापना हुई थी किसके द्वारा हुई थी? याद रखिएगा ए ए ए ए ओ ए ओ ह्यूम द्वारा इसकी स्थापना हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे हमेशा क्वेश्चन बनते हैं इस सेगमेंट से, इस टॉपिक से। कब हुई थी? याद रखिए ये भी पूछा गया है, अठारह सौ पचासी ईस्वी में, में हुई थी। उस समय कौन से वायसराय थे? लॉर्ड डफरिन थे। कौन से वायसराय थे? लॉर्ड डफरिन थे। ए ओ, ए ओ ह्यूम द्वारा स्थापना की गई थी। इसका जो प्रथम अधिवेशन है, इसके जो प्रथम अधिवेशन है कहाँ हुआ था स्थान? गोकुल दास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय बम्बई में हुआ था। याद रखिएगा कहाँ हुआ था, कौन से स्थान पे? बम्बई में हुआ था। किस विश्वविद्यालय में? किस विद्यालय में? तो गोकुल दास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में हुआ था। शायद मैंने विश्वविद्यालय बोल दिया हो तो नहीं, विद्यालय है। ठीक है, इसके जो अध्यक्ष है कौन है? व्योमेश चंद्र बनर्जी। व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके अध्यक्ष है। प्रथम महासचिव कौन है? ए ओ ह्यूम है। सबसे पहले बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया। ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसके प्रथम अधिवेशन में, याद रखिएगा। अब देखिए द्वितीय अधिवेशन हुआ है, जो प्रथम अधिवेशन बम्बई में हुआ है, द्वितीय अधिवेशन कलकत्ता में हुआ है। प्रथम अधिवेशन हुआ है अठारह सौ पचासी में, तो द्वितीय अधिवेशन होगा अठारह सौ छियासी में, याद रखिएगा। तृतीय फिर सत्तासी, ऐसे ऐसे बढ़ता जाएगा। ठीक है, जो द्वितीय अधिवेशन है इसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी। प्रथम के कौन थे? व्योम, व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। द्वितीय कौन है? दादा भाई नौरोजी। ये सब इंपॉर्टेंट इसलिए बोल रही हूँ, बार बार बोल रही हूँ, रिपीट कर रही हूँ ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। नेक्स्ट देखिए तृतीय अधिवेशन कब होगा? अठारह सौ सत्तासी में, अठारह सौ सत्तासी में तृतीय अधिवेशन कहाँ होगा? मद्रास में होगा। इसके जो अध्यक्ष कौन है? बदरुद्दीन तैयब जी, प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कांग्रेस के कौन है? अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी प्रथम मुस्लिम कांग्रेस है, प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष हैं किसके? कांग्रेस के, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए जॉर्ज यूले, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष। आपके एग्जाम में पूछा गया है कि प्रथम निर्वाचित यूरोप यूरोपीय अध्यक्ष कौन है, तो जॉर्ज यूले हैं। अब देखिए, अब देखिए हम एक तरफ से सारे नहीं ले रहे हैं, लेकिन जो जो इंपॉर्टेंट है वही ले रहे हैं। अब देखिए छब्बीसवां आंदोलन, छब्बीसवां अधिवेशन, इसमें क्या हुआ था? इसके जो अध्यक्ष थे बिशन नारायण धर। कौन अध्यक्ष थे इस समय? अध्यक्ष थे बिशन नारायण धर। जनगण मन, ये प्रथम गायन कांग्रेस अधिवेशन में आया है, प्रथम गायन कांग्रेस अधिवेशन में आया है। जनगण मन कौन से अधिवेशन में आया था? क्या बताएंगे? छब्बीसवां अधिवेशन में आया है। और ये कहाँ आयोजित हुआ है? 1911 में कलकत्ता में आयोजित हुआ है। 1911 में कलकत्ता में आयोजित हुआ था, उसी में जनगण मन प्रथम गायन गाया गया है। नेक्स्ट देखिए एनी बेसेंट, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बना हुआ है कि प्रथम महिला अध्यक्ष, अगर आपसे एग्जाम में पूछता है प्रथम महिला अध्यक्ष भारतीय राष्ट्र राष्ट्रीय कांग्रेस के, तो क्या बताएंगे? एनी बेसेंट। अगर आपके एग्जाम में ये पूछता है प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष, तो आप क्या बताएंगे? सरोजनी नायडू। कहाँ कब की थी ये भी पूछा जाता है, 1925 में कानपुर अधिवेशन में, ठीक है, 1925 में कानपुर अधिवेशन में। अब देखिए महात्मा गांधी ने भी अध्यक्षता की थी बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता 1924 में, में महात्मा गांधी ने भी अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट देखिए कराची अधिवेशन 1931 में मौलिक अधिकार की मांग की गई थी। इसके जो अध्यक्ष हैं वल्लभ भाई पटेल। कौन अध्यक्ष हैं? वल्लभ भाई पटेल इसके अध्यक्ष हैं कराची अधिवेशन के 1931 में। इसमें मौलिक अधिकार की मांग की गई, याद रखिएगा 1931 में कराची अधिवेशन हुआ था, इसमें मौलिक अधिकार की मांग की गई थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हरिपुरा अधिवेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसके अध्यक्ष कौन है? सुभाष चंद्र बोस। जे बी कृपलानी, इन्होंने भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। यानी पूछा गया एग्जाम में कि भारत की स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, तो आप क्या बताएंगे? जे बी कृपलानी वो अध्यक्ष थे। नेक्स्ट देखिए क्या है, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, देखिए आइए देखते हैं। बाल गंगाधर तिलक को भारत में अशांति का जन्मदाता कहा था, किसने कहा था? याद रखिएगा सर वेलेन सर वैलेंटाइन सिरोल ने कहा था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है कि अशांति का जन्मदाता बाल बाल गंगाधर तिलक को किसने कहा है, तो क्या बताएंगे? सर वैलेंटाइन सिरोल ने। देश में पहली राजनीतिक हड़ताल की हड़ताल की गई थी बम्बई के कपड़ा मिल मजदूरों द्वारा, मतलब जो हड़ताल की गई थी राजनीतिक हड़ताल, ये बम्बई के कपड़ा मिल मजदूरों द्वारा की गई थी। गीता रहस्य पुस्तक के लेखक कौन है? बाल गंगाधर तिलक भी पूछा गया है। लाला लाजपत राय के राजनीतिक गुरु कौन है? मैजनी। लाला लाजपत राय के राजनीतिक गुरु गुरु कौन है? मैजनी। शेर ए पंजाब कहा जाता है किसको है? लाला लाजपत राय को कहा जाता है। कांग्रेस का नरम दल और गरम दल का बंटवारा कब हुआ है भी पूछा जाता है, पूछा गया है। 1907 में जब सूरत का अधिवेशन हुआ तो है, तो इसमें गरम दल और नरम दल का बंटवारा हो गया था। 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष कौन है? रास बिहारी घोष। घोष कौन थे उस समय?
उन्नीस सौ सात के सूरत में अधिवेशन हुआ था, तो उसके जो अध्यक्ष थे रास बिहारी घोष, रास बिहारी घोष थे अध्यक्ष इसके। देखिए आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में पूछा जाता है कि प्रमुख गरमपंथी और नरमपंथी नेता कौन है। गरमपंथी मतलब कहने का मतलब है कि वो उनका जो नेचर होगा बहुत क्रोधी टाइप का होगा, तो वो कौन है? बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल, अरविंद घोष, यानी लाल बाल पाल भी इनको बोला जाता है। क्या बोला जाता है? लाल बाल पाल भी बोला जाता है, आप ध्यान में रखिएगा। बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष आदि इनके गरमपंथी नेता थे। आपसे पूछा जाता है कि नरम नरमपंथी नेता कौन है? नरम मतलब क्या होता है कि ये याचना करते हैं, आंदोलन करते हैं, ठीक है, मतलब उससे अपनी डिमांड ये पूरा करते हैं। तो ये कौन कौन से नेता हैं? तो दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, दिनशा वाचा, व्योमचंद बनर्जी, सुरेंद्र बनर्जी। कौन कौन से हैं? दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, दिनशा वाचा, व्योमचंद बनर्जी, सुरेंद्र सुरेंद्र नाथ बनर्जी आदि नरमपंथी नेता थे, ध्यान में रखिएगा। अब देखिए भारत में क्रांतिकारी आंदोलन, याद रखिए भारत में क्रांतिकारी जो आंदोलन है, विभिन्न क्रांतिकारी गतिविधियां हुई थी। सबसे पहले याद रखिएगा, पूछा गया एग्जाम में कि अभिनव भारत समाज के संस्थापक कौन है? तो वी डी सावरकर। कौन है? वी डी सावरकर का ही परिवर्तित रूप है। क्या है? अभिनव भारत समाज। ये कब आया है? 1904 में, ठीक है। इन्होंने मित्र मेला की स्थापना की, की थी कब? 1899 में स्थापित मित्र मेला, और इनके भी संस्थापक कौन है? वी डी सावरकर का ही परिवर्तित रूप है मित्र मेला। अब नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ, इसकी जो स्थापना हुई थी 27 सितंबर 1925 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके संस्थापक कौन है? केशव बलिराम राम हेडगेवार। इसका जो मुख्यालय है नागपुर महाराष्ट्र, इसका मुख्यालय राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ। अब देखिए जनी जतीन्द्र नाथ मुखर्जी, ये बंगाल के क्रांतिकारी हैं और क्या है ये बंगाल के क्रांतिकारी, इनको क्या बोला जाता है? जतीन्द्र नाथ मुखर्जी को बंगाल के क्रांतिकारी है और युगांतर इनकी ये इनकी पत्रिका है, आप इसे समझ सकते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या है इनका संबंध, इनका संगठन कौन कौन से हैं? अनुशीलन समिति और गदर पार्टी। क्या है? अनुशीलन समिति और गदर पार्टी। इनका अन्य नाम क्या है? बाघा जतिन। क्या है नाम है? जतीन्द्र बनर्जी, जतीन्द्र नाथ बनर्जी ने मुखर्जी का अन्य नाम है बाघा जतिन। और संबंध संगठन कौन है? ये अनुशीलन समिति, गदर पार्टी, इनके इनको बंगाल के क्रांतिकारी के नाम से जाना जाता है। हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन कई बार पूछा गया है, कब हुआ था? तो 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिक यानी कि एच आर ए के नाम से भी जानते हैं, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन, इसकी स्थापना हुई थी 1924 में। कहाँ पे हुई थी? कानपुर में हुई थी। इसके संस्थापक कौन है? कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि संस्थापक इनमें से कौन से नहीं है, आपको ऐसे पूछ लेते हैं ऐसे क्वेश्चन। चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, पूछेंगे कि इसमें से एच आर ए के
एच आर ए के कौन से संस्थापक नहीं है, तो कौन कौन से हैं पर याद कर लेंगे तो आपको लग जाएगा, उनमें जो नहीं रहेगा। देखिए कौन कौन संस्थापक हैं, तो राम सचींद्र नाथ सन्याल, सचींद्र नाथ सन्याल इसके अध्यक्ष हैं, राम प्रसाद बिस्मिल, जोगेंद्र चंद्र चटर्जी और चंद्रशेखर आजाद। कौन है? सचींद्र नाथ सन्याल इसके अध्यक्ष हैं, राम प्रसाद बिस्मिल, जोगेश चंद्र चटर्जी और चंद्रशेखर आजाद इसके संस्थापक हैं। अब देखिए काकोरी ट्रेन एक्शन क्या है, पूर्ण नाम इसका क्या नाम था? काकोरी कांड। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी मतलब कब हुआ थी काकोरी कांड? काकोरी कांड या काकोरी, अब अब क्या इसका नाम हो गया है काकोरी कांड का? काकोरी ट्रेन एक्शन 1925 में हुआ था। किस स्थान पे? काकोरी। काकोरी क्या है? है आठ डाउन, आठ डाउन सहारनपुर लखनऊ। क्या है? आठ डाउन सहारनपुर लखनऊ में पैसेंजर ट्रेन में सरकारी खजाना इसमें लूटा गया है। 26 क्रांतिकारी आरोपी और 26 क्रांतिकारी आरोपी थे उसमें और 40 से तिरालीस गिरफ्तार इसमें किए गए हैं। चंद्रशेखर आजाद जो थे उसमें के एच आर ए के सदस्य वो फरार हो गए थे। क्रांतिकारी फांसी स्थल और क्रांतिकारी जो भी उनको मिले थे उनको फांसी दी गई थी। कौन कौन से दी, किनको दी गई थी? याद रखिएगा राम प्रसाद बिस्मिल इनको दिया गया था फांसी, गोरखपुर में दी गई थी। अशफाक उल्लाह खान इनको दिया गया था फैजाबाद यानी कि अयोध्या में दिया गया था। रोशन लाल को दिया गया था प्रयागराज, पहले इलाहाबाद में। राजेंद्र लाहिड़ी को गोंडा में दिया गया था। ये याद रखिएगा इनको फांसी कौन कौन से दिया गया था, याद रखिएगा। काकोरी ट्रेन एक्शन में फांसी किन किन को दिया गया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आइए एक बार और रिपीट करते हैं। तो दिया गया था तो राम प्रसाद बिस्मिल गोरखपुर में दिया गया था उनको, अशफाक उल्लाह को अयोध्या में या फैजाबाद में दिया गया था, रोशन लाल को प्रयागराज इलाहाबाद में और राजेंद्र लाहिड़ी को गोंडा में दिया गया था। अब देखिए next, Hindustan socialist republican association जो एच आर ए था, एच आर ए था उसमें क्या है, Hindustan socialist H S R A बन गया है, ठीक है। ये कब हुई थी पूछा गया स्थापना 1928 में, ठीक चार साल बाद हुआ था। इसका कहाँ हुआ था? दिल्ली में हुआ था। इसके कौन स्थापना हुआ था? चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में, जो फरार हो गए थे एच आर ए के, इन्होंने एच एस आर ए की स्थापना की थी, भी ध्यान में रखिएगा। अब देखिए आइए देखते हैं भगत सिंह के बारे में। देखिए भगत सिंह ने क्या किया था, इन्होंने 1928 में सैंडर्स की हत्या कर दी गई थी। दिसंबर 1928 में सैंडर्स की हत्या कर दी गई थी। और आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस में बटुकेश्वर दत्त के साथ केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका, लेकिन वो बम से किसी को नुकसान नहीं हुआ है, बस उनका मकसद ये था कि उन सबको डराना, बस, ठीक है, ओके।
जो क्या था उन्नीस सौ उनतीस में बटुकेश्वर दत्त के साथ केंद्रीय विधानसभा में बम फेंकना, बाद में लाहौर षड्यंत्र कांड के अंतर्गत मुकदमा चल गया इन पे, ठीक है, लाहौर षड्यंत्र कांड के अंतर्गत मुकदमा चला और इनको फांसी दे दी गई। फांसी की डेट याद रखिएगा 23 मार्च 1931, 23 मार्च 1931 में इनको फांसी दे दिया गया था। इनके जो अंतिम संस्कार कहाँ हुए थे? फिरोजपुर जिले में सतलुज नदी के तट पर इनके अंतिम संस्कार हुए थे। इंकलाब जिंदाबाद इन्होंने पहली बार नारे के रूप में लोकप्रिय बनाया है। इंकलाब जिंदाबाद इन्होंने पहली बार नारे के रूप में इसको लोकप्रिय बनाया है। इंकलाब जिंदाबाद नारा किसने दिया था पहली बार? तो क्या बताएंगे आप? भगत सिंह। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन थे, आपको ध्यान में रखना है। अब और कुछ प्रश्न है, देखिए Indian Republic Army, Indian, Indian Republic Army की स्थापना, आईआर की स्थापना किसने की थी? सूर्यसेन ने। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। जेल में राजनीतिक बंदी का दर्जा प्राप्त करने के लिए भूख हड़ताल कितने दिन की? तिरसठ दिन की की थी किसने? जतिन दास ने। इतना बाप रे, तिरसठ दिन तक की थी। जेल में राजनीतिक बंदी का दर्जा प्राप्त करने के लिए भूख हड़ताल जतिन दास ने की थी। अपनी पुस्तक वंदे मातरम में निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था अरविंद घोष ने। अपनी पुस्तक वंदे मातरम में निष्क्रिय विरोध का के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो अरविंद घोष ने। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? कई बार पूछा गया, सुभाष चंद्र बोस ने। दिसंबर 1931 में एक जिलाधिकारी को गोली मारने वाली बंगाल की दो स्कूली छात्राओं थे, कौन कौन से थे? एक थे शांति घोष और सुनीति चौधरी। कौन कौन से थे? शांति घोष और सुनीति चौधरी। ठीक है, दिसंबर 1931 में जिलाधिकारी को गोली मारने वाली बंगाल की दो स्कूली छात्राएं जो क्या थे, एक दिसंबर 1931 में एक जिलाधिकारी को गोली मारे, उसमें, उसमें दो छात्राएं थी, जो बंगाल की दो छात्राएं थी, एक थी शांति घोष, एक सुनीति चौधरी। इन्होंने एक जिलाधिकारी को गोली मार दी। अब देखिए, देखिए ये थे हमारे जो थे, ये भारत में क्रांतिकारी आंदोलन थे, लेकिन क्या थे, कुछ भारत के बाहर भी आंदोलन हो रहे थे। उसके देखिए भारत से बाहर क्रांतिकारी गतिविधियां हो रही थी। देखिए कौन किसने किया था? श्याम जी कृष्ण वर्मा, श्याम जी कृष्ण वर्मा। देखिए फरवरी 1905 में, यानी क्या है, 1905 में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना, स्थापना हुई थी। कहाँ पर हुई थी? लंदन में। तो अगर आपसे एग्जाम में ये पूछता है कि इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी, इंडियन होम रूल सोसाइटी की, तो क्या बताएंगे? श्याम जी कृष्ण वर्मा। अगर पूछे the Indian social, the Indian sociologist पत्र का प्रकाशन किसने किया है, तो श्याम जी कृष्ण वर्मा ने ही किया है। द इंडियन सोशियोलॉजिस्ट पत्र का प्रकाशन भी श्याम जी कृष्ण वर्मा ने ही किया है। इंडिया हाउस की आधारशिला किसने रखा है? इंडियन होम रूल सोसाइटी द्वारा रखा गया। इंडियन होम रूल सोसाइटी द्वारा इंडियन हाउस, इंडिया हाउस की आधारशिला रखा गया है। नेक्स्ट देखिए ये थी श्याम जी कृष्ण वर्मा की। अब देखिए गदर पार्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपसे पूछा गया कि इसकी स्थापना कब हुई है, तो 1913 में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी। इसका उद्देश्य क्या थी, क्या, क्या है? पराधीन भारत को अंग्रेजों से स्वतंत्र कराना, पराधीन भारत को अंग्रेजों से स्वतंत्र कराना। इसका जो मुख्यालय है कहाँ था? संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो सैन फ्रांसिस्को संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका मुख्यालय है। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, Hindustan social Hindustan association of the Pacific coast. क्या है? Hindustan association of the of the Pacific coast. इसकी जो स्थापना वर्ष है 1913 में भी हुआ है। और क्या है, इसके जो संस्थापक है सोहन सिंह भाकना, गदर नामक अखबार निकालने के कारण इसका नामकरण भी गदर पार्टी रखा। इन्होंने क्या किया है, गदर नामक अखबार निकाला है। तो इनको संस्थापक इसको बोलते हैं Hindustan association of the Pacific coast को, तो सोहन सिंह भास सोहन सिंह भाकना को। पथ प्रदर्शक कौन थे? लाला हरदयाल। किसने? लाला हर हरदयाल। अब देखिए नेक्स्ट देखिए क्या है, राजा महेंद्र प्रताप। याद रखिएगा राजा महेंद्र प्रताप बरकतुल्ला के साथ 1915 में काबुल में भारत की प्रथम अस्थायी सरकार का गठन किया गया। एग्जाम में पूछा गया है आपसे कि भारत की प्रथम अस्थायी सरकार का गठन किसने किया था, तब क्या बताएंगे? राजा महेंद्र प्रताप। किसके साथ मिलकर? बरकतुल्ला में। कहाँ किया था? काबुल में। कब किया था? 1915 में। देखिए सब क्वेश्चन बन चुके हैं। ये बताएं कि बुक ही मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर ये पढ़ के जाते हैं ना तो आपसे क्वेश्चन हाँ छूटने वाले नहीं है, मैक्सिमम क्वेश्चन आपसे इससे हो जाएगा। ये स्वयं राष्ट्रपति हैं, राजा महेंद्र प्रताप स्वयं राष्ट्रपति है, और जो बरक बरकतुल्ला थे ये प्रधानमंत्री थे।
अब देखिए क्या है, मैडम भीका जी रुस्तम कामा। क्या है? मैडम भीका जी भीका जी रुस्तम कामा, ये भी इंपॉर्टेंट है। इनका जो जन्म हुआ था 1861 में हुआ था। इनके जो पिता कौन थे? सोराबजी फ्राम जी पटेल। कौन थे? सोराबजी फ्राम जी पटेल इनके पिता थे। इनके पति कौन थे? रुस्तम के आर कामा इनके पति थे। निजी सचिव ये दादा भाई नौरोजी की निजी सचिव थे। देखिए आपसे पूछा गया है कि मैडम भीका भीका जी रुस्तम कामा दादा भाई की सचिव थी, निजी सचिव थे। देखिए स्टुटगार्ट जर्मनी, स्टुटगार्ट कहाँ है? जर्मनी में। तिरंगे झंडे के एक प्रारंभिक रूप को फहराया, तिरंगे झंडे के एक प्रारंभिक रूप को फहराया। इनका जो अन्य नाम है भारतीय क्रांति की माँ। देखिए जब पूछा गया कि भारतीय क्रांति की माँ को माँ माँ कौन है, तो कौन बताएंगे? मैडम भीकाजी रुस्तम। ये निजी सचिव थे दादा भाई नौरोजी के। और स्टुटगार्ट जर्मनी में तिरंगे झंडे के एक प्रारंभिक रूप को फहराया, ये आपको ध्यान में रखना है। अब देखिए एक हुआ था इवेंट हुआ था कामागाटा मारू। क्या हुआ था? कामागाटा मारू, कामागाटा मारू एक ये इवेंट हुआ था। इसमें क्या हुआ था, हांगकांग से कनाडा की यात्रा पर निकला एक जलपोत था। तो उसके दर क्या हुआ था, काटा कामागाटू मारू एक इवेंट हुआ था। इसमें क्या था, हांगकांग से कनाडा की यात्रा पर एक निकला जलपोत था। तो भारत के जो गुरदीप सिंह ने जहाज किराए पर लेकर तीन सौ छिहत्तर यात्रियों को बैठाया था। जो भारत के गुरदीप सिंह ने जहाज एक लिया, उसको किराए पे एक जहाज लिया और उसमें तीन सौ छिहत्तर यात्रियों को बैठाया। उस समय क्या हुआ था, कनाडाई पुलिस ने देश में प्रवेश करने से रोका था इन लोगों को, जो कना यहाँ ये हांगकांग से कहाँ जा रहे थे, कनाडा पे जा रहे थे। और जो कनाडाई पुलिस थे, कनाडा के पुलिस थे, ये देश में प्रवेश करने से रोका। फिर इन्होंने क्या किया था, एक कमेटी बनाई थी, शोर कमेटी का गठन किया था। ये क्या था, यात्रियों के अधिकारों की लड़ाई कर लड़ने हेतु शोर कमेटी की गठन किया था। उस उस कमेटी के कौन-कौन थे? हुसैन रहीम, बलवंत सिंह, सोहन लाल पाठक, ये सब थे सोर कमेटी के गठन के सदस्य थे। अब देखिए इनके क्या अमेरिका में रह रहे हैं, अमेरिका ने रह रहे हैं जो भी हैं, इन यात्रियों के आंदोलन का समर्थन किया। भगवान सिंह, बरकतुल्ला, रामचंद्र और सोहन सिंह। क्या कौन कौन से? भगवान सिंह, बरकतुल्ला, रामचंद्र, सोहन सिंह, इन्होंने इन यात्रियों के जो आंदोलन चल रहा था उसमें सहयोग दिया, यानी समर्थन किया। आपको इतना याद रखना है, कामागाटा मारू ये एक इवेंट है, मतलब इसमें क्या हुआ था कि ये हांगकांग से कनाडा के लिए एक जलपोत था। इनमें गुरदीप सिंह ने जहाज को किराए पर लेकर तीन सौ छिहत्तर यात्रियों को बैठाया और जो वहाँ पे पहुंचे कनाडा में, लेकिन कनाडा पुलिस ने इनको प्रवेश करने से रोका, तब इन्होंने सोर कमेटी का गठन किया। और वहाँ पे जो अमेरिका में रह रहे हैं इन्होंने, इन्होंने क्या किया, इन यात्रियों को समर्थन दिया आंदोलन में। अब देखिए रास बिहारी बोस, इनके बारे में आइए देखते हैं क्या है। ये जापान में रह रहे भारतीय अप्रवासी है, ये जापान में रहे हैं, ये भारतीय अप्रवासी हैं। अट्ठाईस से तीस मार्च, अट्ठाईस से तीस मार्च उन्नीस सौ बयालीस में टोक्यो में भारतीयों को एक सम्मेलन का आयोजन किया गया है। पंद्रह से तेईस जून बैंकॉक सम्मेलन किया गया है। सुभाष चंद्र बोस को उसमें निमंत्रण दिया गया है। इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसने किया गया, ये एग्जाम में पूछा गया है कि इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसने किया है, तो आप क्या बताएंगे, रास बिहारी बोस में। ये जापान में रहे हैं, अप्रवासी हैं भारतीय, ठीक है। इन्होंने टोक्यो में ही भारतीयों के एक सम्मेलन का आयोजन किया था और सुभाष चंद्र बोस को उसमें निमंत्रण भेजा था। बस आपको इतना ध्यान में रखना। आप देखिए आता मोस्ट इंपॉर्टेंट बंगाल विभाजन तथा स्वदेशी आंदोलन। देखिए देखिए सबसे पहले आपसे क्वेश्चन बनता है कि बंगाल विभाजन क्या बनता है, बंगाल विभाजन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन हुआ था, याद रखिएगा, कई बार पूछा गया है। इस बंगाल विभाजन का निर्णय की घोषणा कब की गई थी, बीस जुलाई, डेट याद रखिएगा बीस जुलाई को कि बंगाल विभाजन हो जाएगा, इसमें निर्णय सुनाया गया था बीस, बीस जुलाई को, ठीक है। इसका प्रभावी कब हुआ है, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच से प्रभावी हो गया है। ये सारी डेट आपको याद रखना है। शोक दिवस कब बोला गया, जिस दिन प्रभावी हो गया, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को शोक दिवस मनाया गया है पूरे बंगाल में। और राखी दिवस, देखिए एक दूसरे को राखी बांधी गई थी, किसके सुझाव पर, रविन्द्रनाथ टैगोर के सुझाव पर राखी दिवस भी मनाया गया है। इसका प्रावधान क्या हुआ था, बंगाल के विभाजन दो भागों में हो गया है, एक बन गया है पूर्वी बंगाल, एक बन गया है पश्चिमी बंगाल। देखिए पूर्वी बंगाल है जो अब उसको क्या बोलते हैं, बांग्लादेश, ठीक है, आप इसे समझ सकते हैं। नेक्स्ट देखिए बंगाल विभाजन का जो प्रावधान है, एक पश्चिमी बंगाल है, पश्चिमी बंगाल क्या बोलेंगे, पश्चिमी बंगाल, उड़ीसा और बिहार बोलेंगे। क्या बोलेंगे, पश्चिमी बंगाल, बिहार, उड़ीसा, जो कि आज भी ऐसे हैं। पूर्वी बंगाल क्या बोलेंगे, पूर्वी बंगाल, असम नया प्रांत, इसका जो मुख्यालय है ढाका है। क्या है मुख्यालय, ढाका है। मैंने बताया है कि अब जो पूर्वी बंगाल है ये बांग्लादेश हो गया है, ठीक है, अब हो गया है, अब याद रखिए। नेक्स्ट देखिए स्वदेशी आंदोलन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या हुआ था, स्वदेशी आंदोलन, आंदोलन स्वदेशी आंदोलन का मतलब था कि जगह जगह पर प्रचार किया जाए, बंगाल के बाहर भी ये आंदोलन का प्रचार किया जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। इसकी जो घोषणा की गई थी सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच में घोषणा की गई थी। ऐतिहासिक बैठक कहाँ पे हुई थी? कलकत्ता के टाउन हॉल में हुआ था। ठीक है, कलकत्ता के टाउन हॉल में, में हुआ था ऐतिहासिक बैठक। ऐतिहासिक बहिष्कार प्रस्ताव भी लाया गया था। कृष्ण कुमार मित्र ब्रिटिश माल के बहिष्कार का सुझाव दिया था। यानी ये इन्होंने सुझाव दिया था कि जितना भी ब्रिटिश माल आता है ये भी सब बहिष्कार करो, हम अपना स्वदेशी करें। लोकमान्य तिलक ये चाहते थे पूरे देश में हो, विशेषकर बम्बई एवं पुणे में हो। अजीत सिंह, अजीत सिंह, लाला लाजपत राय, इन्होंने कहाँ किया था? पंजाब एवं उत्तर प्रदेश में ये सब नेतृत्व कर रहे थे। लोकमान्य तिलक ये वो चाहते थे कि पूरे देश में हो, यानी विशेषकर मुंबई और पुणे में हो। अजीत सिंह, लाला लाजपत राय पंजाब एवं उत्तर प्रदेश में, सैयद हैदर रजा ये दिल्ली में, चिदम्बरम पिल्लै मद्रास प्रेसिडेंसी का कहाँ कर रहे थे ये नेतृत्व? मद्रास प्रेसिडेंसी में। अब देखिए हैं ये ये में इंपॉर्टेंट है, स्वदेश बांधव समिति, स्वदेश बांधव समिति के संस्थापक कौन है? अश्विनी कुमार दत्त। स्वदेश बांधव समिति के संस्थापक है अश्विनी कुमार दत्त। महिलाओं की सक्रिय भागीदारी, महिलाओं की सक्रिय भागीदारी आंदोलन की सबसे बड़ी विशेषता है। ठीक है, आंदोलन की सबसे बड़ी विशेषता है वह इसमें महिलाओं ने महिलाओं ने भी इसमें भाग लिया था। किसान बहुसंख्य मुस्लिम समुदाय आंदोलन से अलग रहे, जितने किसान थे और बहुसंख्य मुस्लिम समुदाय थे ये सब आंदोलन से दूर रहे। वंदे मातरम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्षक गीत बना इसी टाइम। ब्रिटिश पत्रकार एच डब्ल्यू नेविंसन का इसमें जुड़ा हुआ। रविन्द्रनाथ टैगोर विदेशी कपड़ों की होली जलाने के आलोचक थे। क्या थे इन्होंने, क्या क्या था? विदेशी कपड़े भी जलाए जाते थे, इन्होंने क्या किया, उसके आलोचक थे। तो ये थे स्वदेशी आंदोलन, ये इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान में रखिएगा। जैसे देखिए कुछ तथ्य और हैं। Indian society of oriental art की स्थापना कहाँ की गई है? की गई है अविनांद्र वो अवि अवनींद्र नाथ एवं गगनेंद्र नाथ टैगोर द्वारा। अवनींद्र नाथ एवं गगनेंद्र नाथ टैगोर द्वारा Indian society of oriental art की स्थापना की गई है। बंगाल विभाजन को रद्द घोषित किया गया है। कब घोषित किया गया है? जॉर्ज पंचम द्वारा 1911 में। और आपको डेट भी याद रखनी है, बारह दिसंबर, बारह दिसंबर 1911 में जॉर्ज पंचम द्वारा बंगाल विभाजन को रद्द घोषित कर दिया गया है। बंगाल विभाजन की योजना में महत्वपूर्ण भूमिका रही है। बंगाल विभाजन में योजना की महत्वपूर्ण भूमिका किसकी रही आप बताइए? किसकी थी? लॉर्ड कर्जन की थी। ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट देखिए, पूर्व एवं पश्चात सभा के मध्य एक बेहतर समन्वय संबंध के समर्थक कौन थे? रविन्द्रनाथ टैगोर। पूर्व एवं मतलब पूर्व एवं पश्चात सभ्यता के मध्य एक बेहतर समन्वय के संबंध, एक बेहतर संबंध हो सकता है, इसके समर्थक कौन थे? रविन्द्रनाथ टैगोर। स्वदेशी आंदोलन के प्रारंभ होने का तात्कालिक कारण क्या था? बंगाल का विभाजन था। बंगाल का विभाजन था। कलकत्ता की जगह दिल्ली को दिल्ली को भारत की राजधानी बनाए जाने की घोषणा भी कब हुई थी? दिल्ली दरबार 1911 में हुई थी, याद रखिएगा। ठीक है, बंगाल विभाजन रद्द करने के कब घोषित किया गया? कई बार पूछा गया, 12 दिसंबर 1911 को। नेक्स्ट देखिए कुछ और मिसलेनियस है। प्रमुख कांग्रेस अधिवेशन, जो हमने अधिवेशन देखा था तो उसमें एक अधिवेशन हुआ था, बनारस अधिवेशन हुआ था। बनारस अधिवेशन 1905 में हुआ था, जिसके अध्यक्ष कौन कर रहे थे? गोपाल कृष्ण गोखले। इन्होंने क्या किया था? सेल्फ रूल प्रस्ताव लाया था। क्या लाया था? सेल्फ रूल प्रस्ताव। क्या है? सेल्फ रूल प्रस्ताव, खुद से रूल रूल करो, ऐसा इन्होंने प्रस्ताव लाया था। नेक्स्ट देखिए, कलकत्ता अधिवेशन 1906 में, ये भी पूछा गया है, इसके जो अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी ने किया था। पारित प्रस्ताव इन्होंने कलकत्ता अधिवेशन में ही स्वराज, याद रखिए स्वराज, स्वदेशी बहिष्कार तथा राष्ट्रीय शिक्षा संबंधी ये प्रस्ताव लाए थे। देखिए 1906 में, याद रखिएगा 1906 में जो अध्यक्ष कौन किए थे, अध्यक्षता कौन किए थे कलकत्ता अधिवेशन की दादा भाई नौरोजी में। इनमें स्वराज, स्वदेशी और बहिष्कार तथा राष्ट्रीय शिक्षा संबंधित है। अब देखिए याद रखिएगा सूरत अधिवेशन इसी में नरम दल और गरम दल अलग ही हुए थे। रास बिहारी घोष इसके अध्यक्ष थे। उदारवादियों और अतिवादियों, उदारवादियों और अतिवादियों मतलब क्या बोलते हैं, उग्रवादियों, ठीक है, के अध्यक्ष के पद को लेकर विवाद हुआ था। इसका परिणाम क्या हुआ था, कांग्रेस का विभाजन हुआ था सूरत अधिवेशन में, रास बिहारी घोष। अब देखिए लखनऊ कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन इनके उन्नीस सौ छः में हुआ था, उन्नीस सौ छः नहीं उन्नीस सौ सोलह में हुआ था। इसके जो अध्यक्ष कौन है, अंबिका चरण मजूमदार इसके अध्यक्ष हैं। इसमें क्या हुआ था, उग्रवादियों का जो उग्रवादी अलग हो गए थे, मतलब उग्रवादी और उग्रवादी और नरमवादी ये सब अलग हो गए थे, तो ये अब इसमें उग्रवादियों का कांग्रेस में पुनर्प्रवेश हो जा, हो, प्रवेश हो गया है। कांग्रेस मुस्लिम लीग के मध्य यानी समझौता, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मध्य भी इसमें समझौता हो गया है। दिसंबर 1916 में एक और चीज़ हुआ था, क्या हुआ था देखो ये क्या है, लखनऊ समझौता भी हुआ था। इसको दिसंबर 1916 में लखनऊ समझौता भी बोलते हैं। इसमें क्या है, कांग्रेस और मुस्लिम मुस्लिम लीग के मध्य भी समझौता हो गया था और अन्य नाम है कांग्रेस लीग पैक्ट, यानी कांग्रेस और मुस्लिम लीग पैक्ट भी इसको बोलते हैं। कांग्रेस लीग पैक्ट यानी कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक साथ हो गया था, आप ऐसे समझ सकते हैं। अब देखिए मुस्लिम लीग, इसके जो गठन का जो प्रस्ताव हुआ था दिसंबर 1906 में ढाका के नवाब सलीमुल्लाह खान द्वारा उसमें हुआ था। अगर आपसे पूछता है मुस्लिम लीग लीग का प्रस्ताव या गठन आ, किसके द्वारा हुआ था, तो क्या बताएंगे, सलीमुल्लाह खान द्वारा हुआ था, ढाका में हुआ था, 1906 में हुआ था। इसका जो मुख्यालय है ये लखनऊ में है। प्रथम अध्यक्ष इसके कौन है, आगा खां है। क्या प्रथम अध्यक्ष कौन है इसके, आगा खां है। इसका उद्देश्य क्या है, ब्रिटिश सरकार के प्रति मुसलमानों में निष्ठा बढ़ाना, ब्रिटिश सरकारों के प्रति मुसलमानों में निष्ठा बढ़ाना, अन्य संप्रदायों के प्रति कटुता की भावना को बढ़ने से रोकना, और भी संप्रदाय है उसमें कटुता ना हो, कटुता की भावना ना हो उसको रोकना, मुसलमानों के राजनीतिक अधिकारों की रक्षा करना, जो मुसलमान हैं उनके राजनीतिक अधिकार भी बने रहें उनकी रक्षा करना।
इनका प्रथम प्रमुख अधिवेशन 1907 में, अब देखेंगे प्रमुख अधिवेशन कराची में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? प्रमुख अधिवेशन 1907 में कराची में हुआ था। अब देखिए 1908 में, 1908 में अमृतसर में मुसलमानों के, के लिए पृथक निर्वाचक मंडल की मांग की थी। अमृतसर में 1908 में अधिवेशन हुआ था। तो इसमें किया गया था कि अमृतसर में मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल की मांग हो। अब देखिए नेक्स्ट देखिए क्या है, नेक्स्ट देखिए दादा भाई नौरोजी के बारे में मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन है। देखिए इनको क्या बोला जाता है, grand old man of India, grand old man, grand old man of India, Bharat के वयोवृद्ध नेता बोलते हैं। इससे भी आता है और इससे भी आता, ध्यान में रखिएगा। अब देखिए क्या है, ब्रिटिश संसद के सदस्य चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? ए, कौन थे? ये भी थे, कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे। ब्रिटिश संसद के सदस्य चुने जाने, कई बार पूछा गया कि ब्रिटिश संसद के सदस्य चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे, तो ये भी थे दादा भाई नौरोजी ने। कौन सी पार्टी में? पार्टी उदारवादी दल, सीट फिसम्बरी, फिसबरी, फिसबरी क्या है? फिसबरी सीट, सीट फिसबरी में अठारह सौ छियासी ईस्वी से अठारह सौ तिरानवे ईस्वी एवं उन्नीस सौ छः ईस्वी में कांग्रेस के अध्यक्ष, यानी कि इन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता तीन बार की गई, भी पूछा गया कब की गई है, एक अठारह सौ छियासी में की गई है, ठीक, अठारह सौ छियासी में कलकत्ता अधिवेशन में, फिर इन्होंने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में की थी और फिर कब की थी? उन्नीस सौ छः में, फिर उन्नीस सौ छः में भी इन्होंने कलकत्ता अधिवेशन भी किया था, उन्नीस सौ छः में भी इन्होंने कलकत्ता अधिवेशन में किया था। इसमें इन्होंने स्वराज, स्वदेशी और बहिष्कार का भी इसमें ये, ये सब पारित किया था। देखिए इनकी पत्रिका कौन कौन सी है? गुजराती पत्रिका राप्त गुप्तार, राप्त गुप्तार किसकी है? याद रखिएगा दादा भाई नौरोजी की, ये भी हमने बात किया था। गोखले का कथन क्या है? यदि मनुष्य में कहीं देवत्व है तो कहीं तो वह दादा भाई में है। गोखले गोप, गोखले का कथन क्या है? गोपाल कृष्ण गोखले का कथन है क्या है कि यदि मनुष्य में कहीं देवत्व है तो वो है दादा भाई, ए, ए, दादा भाई में है, यानी कि अगर देवत्व है, देवता है तो वो कहाँ है? दादा भाई में। तो आप एक बार रिकॉल कर दे, कर दे रहे हैं कि दादा भाई नौरोजी को grand old man of India बोलते हैं। ये ब्रिटिश संसद के सदस्य चुने जाने वाले पहले भारतीय थे। इन्होंने तीन बार कांग्रेस के अध्यक्ष, अध्यक्षता की, एक तो अठारह सौ छियासी में, एक उन्नीस सौ छः में और एक उन्नीस सौ, अठारह सौ छियासी में, उन्नीस सौ छः में और अठारह सौ तिरानवे में कांग्रेस की अध्यक्षता की। ठीक है, अब क्या है, गुजराती पत्रिका राप्त गुप्तार की इन्होंने शुरुआत की। अब देखिए मार्ले मिंटो सुधार मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मार्ले मिंटो सुधार। इनके जो लॉर्ड मिंटो हैं ये कौन है? भारत का वायसराय। जो मिंटो है ये भारत के वायसराय हैं, वायसराय हैं। जो मार्ले हैं भारत सचिव हैं। जो भारत सचिव कौन है? मार्ले हैं। और मिंटो कौन है? भारत के वायसराय। ठीक है, अब देखिए भारतीय भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ, भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ।
ब्रिटिश संसद द्वारा पारित संवैधानिक सुधार, ब्रिटिश संसद द्वारा पारित संवैधानिक सुधार, भारतीय प्रशासन अधिनियम 1909 भी इसको बोलते हैं। देखिए मार्ले मिंटो सुधार कब आया था, तो याद रखिएगा 1909 में आया था। हाँ, जो मार्ले थे भारत सचिव थे, मिंटो थे वायसराय थे, इतना याद ध्यान रखिएगा। अन्य नाम क्या बोलते हैं, मार्ले मिंटो रिफॉर्म या सुधार बोलते हैं। इसमें सबसे पहले क्या आया था, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व, सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के तहत मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक, निर्वाचन मंडल की व्यवस्था, ये सबसे बड़ा पहला इसमें खामियां थी, ठीक है, याद रखिएगा। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के तहत मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था करना। इसमें गांधी जी की का, का कथन क्या है, मार्ले मिंटो सुधार ने हमारा सर्वनाश कर दिया गया। क्या कर दिया गया है, क्या कर दिया है इसने, मार्ले मिंटो सुधार ने हमारा सर्वनाश कर दिया गया है। अब देखिए अतिवादियों, अतिवादियों मतलब क्या है कि उग्रवादियों, अतिवादियों एवं उदारवादियों के पुनर्मिलन की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका थी। किसकी भूमिका थी, एनी बेसेंट और तिलक की। याद रखिएगा तिलक और, और एनी बेसेंट ही चाहते थे कि इन दोनों आपस में एक हो जाएं। तो एनी बेसेंट और तिलक ने उग्रवादी और उदारवादियों को एक साथ फिर मिला दिया। कांग्रेस लीग समझौते के मुख्य शिल्पी कौन थे, यानी कांग्रेस भी, आ, कांग्रेस भी एक हो जाए और लीग भी, मुस्लिम लीग भी एक हो जाए। तो मुस्लिम लीग की तरफ से जिन्ना थे और कांग्रेस की तरफ से बाल गंगाधर तिलक थे। ये पूछा गया है इसलिए आपसे बोल रहा हूँ, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिएगा होम रूल लीग आंदोलन क्या है, होम रूल लीग आंदोलन। अब देखिए बाल गंगाधर तिलक की इंडियन होम रूल लीग क्या है, बाल गंगाधर तिलक की इंडियन होम रूल लीग है। इसकी जो स्थापना हुई थी होम रूल लीग आंदोलन की 1916 में, अप्रैल, अप्रैल 1916 में बाल गंगाधर तिलक ने किया था इंडियन होम रूल लीग की, याद रखिएगा। इसका मध्यम प्रचार का माध्यम क्या था, मराठा और केसरी इनके जो पत्र थे ये सब क्या था, इनके प्रचार का माध्यम है। प्रथम अध्यक्ष कौन थे ये भी पूछा गया है, जोसेफ बैप्टिस्टा इनके प्रथम अध्यक्ष थे। जो बाल गंगाधर तिलक के प्रथम के इंडियन होम रूल लीग के अध्यक्ष कौन थे, जोसेफ बैप्टिस्टा। सचिव कौन से थे, एन सी केलकर सचिव थे। कार्य क्षेत्र कहाँ का इन्होंने किया था, कर्नाटक, कर्नाटक महाराष्ट्र, कर्नाटक महाराष्ट्र में, बम्बई को छोड़कर मध्य प्रांत एवं बरार को छोड़कर इन्होंने कर्नाटक और महाराष्ट्र में, में ही ये इनका कार्य था। देखिए होम रूल लीग था, होम, होम रूल लीग आंदोलन था, एक था बाल गंगाधर तिलक के और एक था एनी बेसेंट का, ठीक है। तो एनी बेसेंट सितंबर में आए थे, अप्रैल में आए थे, कौन आए थे, अप्रैल में जो आए थे बाल गंगाधर तिलक आए थे और एनी बेसेंट आई थी सितंबर में, याद रखिएगा। तो ये आए थे सितंबर 1916 में आए थे। इनका जो माध्यम का प्रचार था, इनका जो पत्रिका थे कॉमन व्हील और न्यू इंडिया, न्यू इंडिया और कॉमन व्हील इनकी ये पत्रिका थी। इनकी पत्रिका के बारे में भी पूछा जाता है किसकी है, तो वो बताएंगे एनी बेसेंट की थी। इनके सचिव कौन है, जॉर्ज अरुडेल। कौन सचिव है इसके, जॉर्ज अरुडेल। इनका जो कार्य क्षेत्र कहाँ था, बाल गंगाधर तिलक के होम रूल लीग के, यानी कि जो बाल गंगाधर जो तिलक के लीग के आने वाले क्षेत्र को छोड़कर, यानी कि उनको छोड़ दिया जाए तो ब्रिटिश भारत के अन्य क्षेत्र इनके कार्य क्षेत्र थे।
जो वहाँ पे कर रहे थे कौन, बाल गंगाधर तिलक, उसको छोड़ के जो भी बचा क्षेत्र है ब्रिटिश भारत के क्षेत्र के अंतर्गत आते वाले, इन्होंने उस पर ही कार्य किया। अब देखिए महत्वपूर्ण कुछ प्रश्न हैं। देखिए देखिए भारत में भारत में होम रूल आंदोलन को सर्वप्रथम एनी बेसेंट ने प्रारंभ किया है। यानी कि भारत में होम रूल आंदोलन को सर्वप्रथम किसने प्रारंभ किया था? एनी बेसेंट ने स्थापना, उसने प्रारंभ किया था होम रूल आंदोलन को। लेकिन अगर पूछा जाता है कि भारत में होम रूल लीग, याद रखिए यहाँ पे लीग है, यहाँ पे आंदोलन, अगर आंदोलन पूछता है तो आप क्या बताएंगे? एनी बेसेंट बताएंगे। बट अगर लीग पूछते हैं तो सर्वप्रथम बाल गंगाधर तिलक ने की थी। ये दोनों पूछेगा, ये दोनों आप ध्यान रखिए, ये लीग है, एक आंदोलन लीग है, कौन है? तो बाल गंगाधर तिलक ने, और आंदोलन सर्वप्रथम एनी बेसेंट ने। होम रूल आंदोलन की व्याख्या जनवरी 1914 में अपने पत्र कॉमनवेल्थ में एनी बेसेंट ने की थी और शुरू कब की थी? 1916 में। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान होम रूल लीग आंदोलन भारत में काफ़ी लोकप्रिय रहा। जब, जब प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था तो होम रूल लीग आंदोलन भारत में काफ़ी लोकप्रिय रहा। एनी बेसेंट फेबियन सोसाइटी की स्थापना की थी। किस किस सोसाइटी की स्थापना की थी एनी बेसेंट ने? फेबियन सोसाइटी की स्थापना की थी। अप्रैल 1920 में अखिल भारतीय होम रूल लीग ने महात्मा गांधी को अध्यक्ष निर्वाचित किया था और महात्मा गांधी ने इनका नाम बदलकर स्वराज सभा कर दिया गया है। देखिए क्या हुआ था, अखिल भारतीय होम रूल लीग महात्मा गांधी को अध्यक्ष निर्वाचित किया था और महात्मा गांधी ने इनका नाम बदल कर क्या रख दिया गया था? स्वराज, स्वराज सभा कर दिया गया था 1920 में। ये पॉइंट याद रखिएगा 1920 में। अब देखिए आइए हम लोग देखते हैं महात्मा गांधी के बारे में। मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन है, इनके बारे में सबको जानना चाहिए और यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। ओके आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए इनका जो पूरा नाम है, क्या है इनका पूरा नाम? मोहनदास करमचंद गांधी। क्या पूरा नाम है? मोहनदास करमचंद इन, गांधी इनका नाम है। जन्मतिथि 2 अक्टूबर 1869, 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में, अठारह सौ उनहत्तर में, अठारह सौ उनहत्तर में इनका जन्म हुआ, 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में। जन्म स्थान कहाँ है? पोरबंदर गुजरात में। इनकी पत्नी के नाम क्या है? कस्तूरबा गांधी है। पिता का नाम है करमचंद गांधी या कबा गांधी। पिता का नाम क्या है? करमचंद गांधी या कबा गांधी है। अब देखिए, देखिए महात्मा गांधी के इन्होंने कुछ स्थापना की थी, तो उसी के में तथ्य हैं। तो आपको ये जो है, ये आपको लाइन सब देख लेंगे ना तो आपको एक दो बार पढ़ लेंगे ना तो आपको याद रहेगा, क्योंकि इनके बारे में पूछा जाता है। अब देखिए अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना हुई थी। पूछा गया दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में स्थापना की थी अठारह सौ चौरानवे में नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की थी। नाटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना कहाँ की थी? तो दक्षिण अफ्रीका में की गई थी। कब की थी? अठारह सौ चौरानवे में की गई थी। फिर अठारह सौ निन्यानवे आता है, द्वितीय, द्वितीय आंग्ल बोअर युद्ध के दौरान नटाल इंडियन एम्बुलेंस कॉर्प्स की स्थापना की थी। फिर उन्हें द्वितीय आंग्ल बोअर युद्ध हुआ था, उसी के दौरान नटाल इंडियन एम्बुलेंस कॉर्प्स की स्थापना की थी। अब फिर उन्नीस सौ दो आता है, 1902 में विधि कार्यालयों की स्थापना की थी, जोहान्सबर्ग में भी दक्षिण अफ्रीका में ही की थी, विधि कार्यालय की स्थापना की थी। फिर 1903 में इंडियन ओपिनियन अखबार का प्रकाशन किया था, 1903 में इंडियन ओपिनियन अखबार का प्रकाशन किया था। फिर 1904 में भी इंपॉर्टेंट है, फिनिक्स आश्रम की स्थापना की थी, 1904 में फिनिक्स आश्रम की स्थापना की थी, वो कहाँ पे? डरबन, दक्षिण अफ्रीका में। फिर 1906 में सत्याग्रह के विचार के प्रणेता बने, ये 1906 में सत्याग्रह के विचार के प्रणेता बने। फिर वर्ष 1910 में टॉल स्टॉय फॉर्म की स्थापना की, भी याद रखिएगा 1910 में टॉल स्टॉय फॉर्म की स्थापना की है। वर्ष 1913 में सीरल निर्णय के विरुद्ध सत्याग्रह प्रारंभ किया था, सीरल निर्णय के विरुद्ध सत्याग्रह प्रारंभ किया था। फिर 1914 में करों के उन्मूलन, भारतीय विवाहों की मान्यता, भारतीयों के दक्षिणी अफ्रीकी सड़कों पर बिना प्रतिबंध आवाजाही हेतु सत्याग्रह इन्होंने किया था 1914 में, यानी करों के उन्मूलन में सत्याग्रह किया था। और भारतीय विवाहों की मान्यता और भारतीयों के दक्षिण अफ्रीकी सड़कों पर बिना प्रतिबंध आवाजाही हेतु सत्याग्रह किया था। 1915 में इन्होंने क्या किया था, दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हुए थे। फिर वहीं पे इन्होंने 1915 में सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की। सत्याग्रह आश्रम की स्थापना 1915 में की थी। कहाँ पे की थी? अहमदाबाद, मूल रूप से जीवन लाल देसाई के कोचरब स्थित बंगला में। कहाँ पे की थी? जीवन लाल देसाई के कोचरब स्थित बंगला में सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की। तो ये थे हमारे किसके, महात्मा गांधी जी, महात्मा गांधी जी के, गांधी जी के जो जो ये कार्य किए थे, मोस्ट इंपॉर्टेंट कार्य थे, उनके डेट थी, डेट भी पूछा जाता ही है, इसलिए याद रखिएगा। अब देखिए गांधी, महात्मा गांधी के सिद्धांत क्या हैं, क्या सिद्धांत इनके? सबसे पहले क्या है, दार्शनिक अराजकतावादी। क्या है? दार्शनिक अराजकतावादी है। राम राज्य के युगल सिद्धांत है सत्य और अहिंसा। इनका जो सिद्धांत है याद रखिएगा सत्य और अहिंसा है। समाजवाद का अर्थ है सर्वोदय। क्या अर्थ है समाजवाद का अर्थ क्या है? सर्वोदय है। सत्याग्रह रणनीति सर्वाधिक प्रभावी अस्त्र है। इनका सत्याग्रह जो है ये सर्वाधिक प्रभावी भी अस्त्र है। उपवास क्या है? उपवास। सर्व सत्याग्रह रणनीति सर्वाधिक प्रभावी अस्त्र इनका उपवास, अग्निबाण का यानी ये काम करता है। अंतिम शस्त्र है हड़ताल, हड़ताल कर देना इनके सत्याग्रह रणनीति है। सत्य, हाँ, सत्याग्रही का उद्देश्य क्या है? देखिए सत्याग्रही जो बन जाते हैं उनका उद्देश्य क्या है? शत्रु को पराजित करना नहीं, शत्रु का हृदय परिवर्तन करके उसे अपने अनुकूल बनाना, यानी कि उनको पराजित नहीं करना है, उनका जो हृदय है वो परिवर्तित करके अपने अकॉर्डिंग बनाना। इच्छा क्या है? राज्य विहीन समाज की स्थापना करना, राज्य विहीन समाज की स्थापना करना। निष्क्रिय प्रतिरोध, निष्क्रिय प्रतिरोध दक्षिण अफ्रीका में प्रथम प्रयोग इन्होंने किया था। राजनीतिक अस्त्र। सत्याग्रह इनका जो है नैतिक शक्ति देता है, सत्य के प्रति इनको आग्रह करता है। सत्याग्रह क्या है? नैतिक शक्ति है, सत्य के प्रति इनका आग्रह है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए भारत में महात्मा गांधी का उदय सबसे पहले होता है चंपारण सत्याग्रह। ठीक है, चंपारण सत्याग्रह पूछा गया है कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण हुआ था और 1918 में खेड़ा हुआ था और ठीक है, अहमदाबाद मिल हड़ताल भी 1918 में ही हुआ था। ये इनका आ, सफल सत्याग्रह था, ये आप ध्यान में रखिएगा तीनों। सबसे पहले क्या किया, भारत में प्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत में प्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन नील की खेती की तीन कठिया प्रणाली के विरुद्ध आंदोलन इन्होंने किया है। चंपारण सत्याग्रह है, चंपारण कहाँ, बिहार का है, ठीक है। ये इन्होंने क्या किया है, देखिए नील की खेती की तीन कठिया प्रथा, जो तीन कठिया प्रथा थी इसके विरुद्ध आंदोलन चलाया था। राजकुमार शुक्ल, किसके कहने पर, राजकुमार शुक्ल के आग्रह पर महात्मा गांधी के ने चंपारण पर आगमन किया है। महात्मा गांधी चंपारण पहुंचे, परंतु ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा इनको गिरफ्तार कर लिया गया। अंत में ब्रिटिश सरकार शोषणकारी तीन कटिया प्रणाली को समाप्त करने पर सहमत हो गया। चंपारण संघर्ष किसके बीच में हुआ, भारत में अंग्रेजों के विरुद्ध और महात्मा गांधी का प्रथम सत्याग्रह था। यानी कहने का मतलब ये था, जो चंपारण सत्याग्रह था ये थे अंग्रेज और अंग्रेजों के विरुद्ध महात्मा गांधी ने किया था और ये सत्याग्रह भी सफल हो गया था। इनमें क्या था, नील की खेती जो तो तीन कठिया प्रणाली थे इनके विरुद्ध ये आंदोलन किए थे। किसके कहने पर, राजकुमार शुक्ल के कहने पर इन्होंने चंपारण कहा और फिर इन्होंने ब्रिटिश अधिकारी द्वारा इनको गिरफ्तार कर लिया गया। ये आपको इतना ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखिए खेड़ा सत्याग्रह है, इनका कारण क्या था, गुजरात के खेड़े में, गुजरात के खेड़ा में सूखा के कारण फसल का बर्बाद होना। क्या हुआ था, गुजरात के जो खेड़ा था उसमें सूखा पड़ गया था, उसके कारण जो फसल थी वो बर्बाद हो गई थी। तो सरकार ने क्या किया था, लगान में छूट देने से मना ही कर रहे थे, संपूर्ण लगान वसूल करने पर उतारू थे कि हम जब सूखा पड़े कुछ भी पड़े आपको लगान देना ही पड़ेगा। फिर इन्होंने महात्मा गांधी के नेतृत्व में वल्लभ भाई पटेल, विट्ठल भाई पटेल एवं इंदुलाल याज्ञिक की महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसमें महात्मा गांधी के नेतृत्व में वल्लभ भाई पटेल, विट्ठल भाई पटेल एवं इंदुलाल याज्ञिक की महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अंत में किसानों को रियायतें दी गई, इसमें किसानों को छूट दे दी गई। अब देखिए नेक्स्ट देखिए अहमदाबाद मिल हड़ताल, ये उन्नीस सौ अठारह में हुई थी। ये भी इसमें क्या थी, इसमें जो है महात्मा गांधी की पहली भूख हड़ताल थी। क्या थी, महात्मा गांधी की पहली भूख हड़ताल थी। इसमें क्या है, मिल मालिकों द्वारा मजदूरों को प्लेग बोनस देने से इनकार कर दिया गया था। जो मिल मालिक थे मजदूर को प्लेग बोनस नहीं दे रहे थे। अंत में ट्रिब्यूनल द्वारा श्रमिकों को, लेकिन बाद में देने लगे, अंत में ट्रिब्यूनल द्वारा श्रमिकों को पैंतीस प्रतिशत बोनस देने का निर्णय किया। इनका प्रसिद्ध कथन क्या है, विदेशी कपड़ों का त्याग अंग्रेजों से निपटने का सबसे अच्छा तरीका है। यानी कि अगर हम विदेशी वस्तुएं, विदेशी कपड़ों का त्याग कर दें तो अंग्रेजों से निपटने का सबसे आसान तरीका है। हरिजनों का, हरिजनों का की सेवा मेरा जीवन है, इसके बिना मैं एक क्षण भी जीवित नहीं रह सकता है। तो ये सब इनके कथन है। देखिए ये दोनों कथन गांधी जी के ही हैं। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, नेक्स्ट देखिए महात्मा गांधी के प्रेरणा स्रोत। देखिए इनके प्रेरणा स्रोत क्या है, जॉन रस्किन से सर्वोदय की अवधारणा के प्रतिपादन की प्रेरणा ली है। यानी कि जॉन रस्किन से इन्होंने क्या की है, सर्वोदय की अवधारणा की प्रतिपादन की प्रेरणा की है। थोरो से क्या ली है, सविनय अवज्ञा और करबंदी की प्रणाली के, करबंदी की प्रेरणा ली है। रस्किन से क्या ली है, रस्किन से शारीरिक परिश्रम का आदर करना। टाल, टाल स्टाइल से क्या ली गई, अहिंसक असहयोग का आधार बना, यानी कि कोई भी हिंसा ना करना, अहिंसक असहयोग का आधार बनाना टाल
स्टाइल से, रस्किन से शारीरिक परिश्रम का आदर करना, थोरो से सबिना अयोग्या और करबंदी की प्रेरणा, ठीक है, ये थे महात्मा गांधी के प्रेरणा स्रोत। अब देखिए नेक्स्ट, महात्मा गांधी से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। देखिए इसमें क्या है, आत्मनियंत्रण यानी कि आत्मनियंत्रण यानी क्या है, महात्मा गांधी द्वारा परिवार नियोजन हेतु सुझाया गया है, क्या है ये सर्वोत्तम उपाय, आत्मनियंत्रण। डरबन दक्षिण अफ्रीका का है। अठारह सौ तिरानवे में दादा अब्दुल्ला के मुकदमे की पैरवी करने गए थे। अठारह सौ तिरानवे में डरबन में दादा अब्दुल्ला के मुकदमे की पैरवी करने गए थे दक्षिण अफ्रीका। गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु, कई बार पूछा गया है कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन है, तो क्या क्या बताएंगे आप लोग, गोपाल कृष्ण गोखले हैं। वर्ष 1901 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में महात्मा गांधी ने पहली बार भाग लिया। वर्ष 1901 में महात्मा कांग्रेस के, के कलकत्ता अधिवेशन में महात्मा गांधी ने पहली बार भाग लिया। कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार महात्मा गांधी ने भाग लिया कब, वर्ष 1901 में। बम्बई जो था विधि कार्यालय की स्थापना की थी बम्बई में। 17 जून 1917 में, 17 जून 1917 में सत्याग्रही आश्रम का साबरमती नदी के किनारे स्थानांतरण कर दिया गया है। पंद्रह सौ सॉरी, उन्नीस सौ सत्रह में क्या किया गया था, सत्याग्रह आश्रम का साबरमती नदी के किनारे इसका स्थानांतरण कर दिया गया है। सत्ता का विकेंद्रीकरण करण राजनीति के क्षेत्र में महात्मा गांधी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण सुझाव था, यानी कि सत्ता का विकेंद्रीकरण करना। वर्ष 1930 में महात्मा गांधी टाइम पत्रिका द्वारा मैन ऑफ द ईयर नामित किया गया गया इनको। वर्ष 1930 में महात्मा गांधी टाइम पत्रिका द्वारा मैन ऑफ द ईयर घोषित किया गया है। वर्ष 1911 में, सॉरी उन्नीस सौ ग्यारह नहीं, 2011 में टाइम पत्रिका ने महात्मा गांधी को सर्वकालिक शीर्ष 25 महान राजनीतिक हस्तियों की सूची में शामिल किया। जो टाइम पत्रिका वर्ष 2011 में क्या हुआ था कि, कि महात्मा गांधी को सार्वकालिक शीर्ष 25 महान राजनीतिक हस्तियों की सूची में शामिल किया गया है टाइम पत्रिका ने। अब देखिए महात्मा गांधी को 5 बार नोबेल शांति पुरस्कार हेतु नामांकित किया गया, 5 बार किया गया नोबेल शांति पुरस्कार हेतु। महात्मा गांधी की जो आत्मकथा है सत्य के साथ मेरे प्रयोग, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, the story of the story of my experiment with truth, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, आपको अगर लगे तो पढ़ लीजिएगा। The the story of my experiment with truth, Mahatma Gandhi की आत्मकथा इसमें लिखा हुआ। अब देखिए कुछ प्रश्न आइए देखते हैं। देखिए महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहा था, किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को क्या कहा है? राष्ट्रपिता, पूछा गया एग्जाम में। नोआखली प्रवास के दौरान महात्मा गांधी के सचिव कौन थे? निर्मल कुमार बोस। नेक्स्ट देखिए भारत के प्रति ब्रिटिश सरकार की नीति के विरोध में राय बहादुर की उपाधि का त्याग किसने किया है? याद रखिएगा भारत के प्रति ब्रिटिश सरकार की नीति के, जो ब्रिटिश सरकार जो नीति के विरोध में राय बहादुर की उपाधि का त्याग किसने किया था? जमनालाल बजाज ने। दक्षिण अफ्रीका में प्राण जीवन मेहता ने महात्मा की उपाधि दी थी, महात्मा की उपाधि दी थी। दक्षिण अफ्रीका में प्राण जीवन मेहता ने महात्मा की उपाधि दी थी।
अब देखिए, गांधी सेवा संघ के संस्थापक कौन थे? जमनालाल बजाज। गांधी सेवा संघ, याद रखिए गांधी सेवा संघ की स्थापना जमनालाल बजाज थे। महात्मा गांधी ने कांग्रेस से स्थापना, कांग्रेस से इस्तीफा दिया था, कब दिया था? 1934 में दिया था। महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? 30 जनवरी उन्नीस सौ अड़तीस, अड़तालीस में इनकी हत्या की गई थी। 1948 में इनकी हत्या की थी। महात्मा गांधी ने कांग्रेस की स्थापना, कांग्रेस से इस्तीफा कब दिया था? 1934 में। ये थे सारे कुछ महात्मा गांधी के बारे में, ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो इसमें से वही प्रश्न हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, ओके। अब देखिए नेक्स्ट देखिए हम लोग देखते हैं किसान आंदोलन और किसान सभा। सबसे पहले हम देखेंगे यूपी किसान सभा, इसकी जो स्थापना हुई थी फरवरी 1918 में की गई थी। इसके जो संस्थापक सदस्य इंद्र नारायण द्विवेदी, गौरी शंकर मिश्र, मदन मोहन मालवीय इसके संस्थापक सदस्य। यूपी किसान सभा कब हुई थी? 1918 में। क्या होता है ना, क्वेश्चन पूछने का ट्रेंड बदल रहा है तो आप कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इसलिए आप सब जगह तैयार रहिए। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, सहजानंद सरस्वती, इसके जो संस्थापक थे कहाँ, बिहार प्रांतीय किसान सभा के संस्थापक कौन थे पूछा गया है, सहजानंद सरस्वती थे। वास्तविक लक्ष्य क्या था? जमींदारी प्रथा का उन्मूलन करना, कृषि सुधार क्रम और क्या था, कृषकों को मालिकाना अधिकार देना, यानी कि जो इनका वास्तविक लक्ष्य था कृषि सुधार कार्यक्रम था। एक था जमींदारी प्रथा को उन्मूलन करना, एक कृषकों को मालिकाना अधिकार दिलाना। नेक्स्ट देखिए अन्य नाम क्या है, किसान प्राण। किसानों के प्रति इनकी समर्पित सेवाओं के कारण इनको किसान प्राण भी बोलते हैं, किसान प्राण सहजानंद सरस्वती है। अब देखिए अखिल भारतीय किसान कांग्रेस, अखिल भारतीय किंग, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस, इसकी जो स्थापना हुई थी पूछा गया एक बार स्थापना, तो 1936 में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, कहाँ किस स्थान पर हुई थी? तो ये लखनऊ में हुआ था। इसका अन्य नाम क्या था? अखिल भारतीय किसान सभा। क्या था? अखिल भारतीय किसान, जो कांग्रेस था तो किसान सभा बन गया है। इसके अध्यक्ष कौन थे? प्रथम स्थान में स्वामी सहजानंद ही इसके अध्यक्ष थे। ठीक है, द्वितीय कौन थे अध्यक्ष? एन जी रंगा थे। महासचिव कौन थे प्रथम स्थान में? एन जी रंगा ही इनके महासचिव थे। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, अखिल भारतीय किसान सभा के मुख्य उद्देश्य क्या था? देखिए जमींदारी व्यवस्था को समाप्त करना, भू राजस्व की दर को कम करना, ये इनके मुख्य उद्देश्य था। अब देखिए बाबा रामचंद्र, देखिए जो बाबा रामचंद्र थे ये, ये महाराष्ट्र के ब्राह्मण परिवार से संबंध, संबंध थे। ये महाराष्ट्र के ब्राह्मण परिवार से संबंध रखते थे। मूल नाम श्रीधर बलवंत जोधपुरकर थे। क्या थे इनका मूल नाम? श्रीधर बलवंत जोधपुरकर थे। फिजी में मजदूर रहे हैं। अवध के किसानों, अवध के किसानों को संगठित किया इन्होंने, मतलब अवध के किसान थे उनको ये संगठित किए हैं। और इन्हीं के प्रयासों से वर्ष 1920 में प्रतापगढ़ में अवध किसान सभा का गठन किया गया है। अवध में इनके प्रयासों से वर्ष 1920 में प्रतापगढ़ में अवध किसान सभा का गठन किया गया था 1920 में। ठीक है, बाबा रामचंद्र हैं। नेक्स्ट देखिए क्या है, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखते हैं हम लोग।
वर्ष 1928 में बारदोली कृषक आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? वल्लभ भाई पटेल ने किया था। वर्ष 1928 में बारदोली कृषक आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? वल्लभ भाई पटेल ने। बारदोली आंदोलन में सफलता का कारण वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि प्रदान की थी। किसने की थी सरदार की उपाधि वल्लभ भाई पटेल को? तो बारदोली की महिलाओं ने की थी। सितंबर 1946 में बंगाल की प्रांतीय किसान सभा द्वारा प्रारंभ किया गया आंदोलन कौन था? तिभागा किसान आंदोलन था। कौन सा आंदोलन था? तिभागा किसान आंदोलन था। नेक्स्ट देखिए, बंगाल के तिभागा किसान आंदोलन की मांग क्या थी? जमींदारों की हिस्सेदारी के जमींदारों की हिस्सेदारी को फसल के आधे भाग से कम करके एक तिहाई करना। जो जमींदारी की जो हिस्सेदारी थी फसल के आधे भाग से कम करके कितना करना? एक तिहाई करना, वन थर्ड करना। भूदान आंदोलन प्रारंभ किया था, पूछा गया एग्जाम में, भूदान आंदोलन प्रारंभ किया गया था किसके द्वारा? विनोबा भाव भावे द्वारा भूदान आंदोलन प्रारंभ किया था। अब देखते हैं एका आंदोलन। देखिए एका आंदोलन का जो नेतृत्व है किसके द्वारा किया गया था? पिछड़ी जाति के मदारी पासी द्वारा। पिछड़ी जाति के मदारी पासी द्वारा। मुख्य शिकायत क्या थी? जमींदारों द्वारा लगान में बढ़ोतरी। जो जमींदार थे वो लगान में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी कर रहे थे। इसके गतिविधि के केंद्र कौन कौन से थे? हरदोई, बाराबंकी, बहराइच, सीतापुर आदि इसके गतिविधि के प्रमुख केंद्र थे। विरोध का मुख्य कारण क्या था? जमींदारों द्वारा लगान में वृद्धि करना। जो जमींदार थे वो लगान में बहुत ज़्यादा वृद्धि कर रहे थे। उपज के रूप में लगान वसूलने की प्रथा प्रथा थी। उपज के रूप जितना उपज हुआ उसमें लगान वसूलने की प्रथा थी। पचास प्रतिशत से अधिक लगान वसूल करते थे, जितना था आधे से अधिक ये लगान वसूल करते थे, इसीलिए ये एक आंदोलन आया था। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्या है, ट्रेड यूनियन एवं साम्यवादी दल। क्या आया है? ट्रेड यूनियन एवं साम्यवादी दल। देखिए इसमें क्या है, सबसे पहले हम देखेंगे मद्रास मजदूर संघ। क्या देखेंगे? मद्रास मजदूर संघ। इसके जो संस्थापक है बीपी वाडिया। कौन संस्थापक है? बीपी वाडिया। इसकी जो स्थापना वर्ष है 1918 में इसकी स्थापना हुआ है। भारत का प्रथम आधुनिक मजदूर संघ संगठन है। मजदूर सॉरी मजदार सॉरी मद्रास मजदूर संघ भारत के प्रथम आधुनिक मजदूर संघ संगठन है। अब देखिए नेक्स्ट देखिए अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन, ये स्थापना कब हुआ था? 1918 में, में इसकी स्थापना वर्ष 1918 में हुई थी। किसके द्वारा? संस्थापक कौन है? महात्मा गांधी। पूछा गया है एग्जाम में। मद्रास मजदूर संघ की कौन स्थापना है? बीपी वाडिया। बीपी वाडिया भी 1918 में हुआ था। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के संस्थापक कौन है? एम एन जोशी। कौन है? एम एन जोशी एवं उनके अन्य सहयोगी का स्थापना हुई थी। तो इकतीस अक्टूबर 1920 में स्थापना हुई थी। कहाँ पे हुई थी? बम्बई में हुई थी। प्रथम अध्यक्ष कौन थे? लाला लाला लाजपत राय थे। उपाध्यक्ष कौन थे? जोसेफ बैप्टिस्टा थे। प्रथम विभाजन कब हुआ था? वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में। प्रथम विभाजन वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर अधिवेशन में। और उसके अध्यक्ष कौन है? जवाहरलाल नेहरू। उन्नीस सौ उनतीस में, में जवाहरलाल नेहरू ने अध्यक्षता की थी नागपुर अधिवेशन में। और इसकी स्थापना कारण क्या था? उस समय 1919 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना करना। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना कारण, स्थापना के कारण क्या था कि 1919 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना करना, ठीक है, जो कि इकतीस अक्टूबर 1920 में स्थापना कर दी गई है बम्बई में। अध्यक्ष कौन थे? लाला लाजपत राय। नेक्स्ट देखिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है। मार्च 1919 में कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की स्थापना की गई है किसके द्वारा? व्लादिमीर इलियच लेनिन और रूसी पार्टी बोल्शेविक द्वारा। नेक्स्ट देखिए ट्रेड यूनियन आंदोलन के क्रांतिकारी चरण का समय माना जाता है 1926 से उन्नीस सौ उनतालीस तक। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के सदस्य बनने वाले पहले भारतीय कौन थे? एम एन रॉय थे। वर्ष 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना किसने की थी? एम एन रॉय ने। Revolutionary communist party of India भारतीय क्रांतिकारी साम्यवादी दल की स्थापना किसने की थी? सौमेंद्र नाथ टैगोर ने। Revolutionary communist party of India भारतीय क्रांतिकारी साम्यवादी दल की स्थापना किसने की थी? सौमेंद्र नाथ टैगोर ने। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, रोलर, रोलेट एक्ट, एक एक्ट आया रोलेट एक्ट, ये कब आया है? याद रखिएगा ये आया है आया है, ये कब आया है? ये आया है मार्च 1919 में पारित विधेयक रोलेट एक्ट कहलाया। 1919 में रोलेट एक्ट आया है। देखिए भारत में बढ़ रही क्रांतिकारी गतिविधियों को कुचलने के लिए सरकार ने वर्ष 1917 में न्यायाधीश किडनी सिडनी, सिडनी रोलेट की अध्यक्षता में एक समिति गठित की। यानी कहने का मतलब ये है कि भारत में क्रांतिकारी जगह जगह बढ़ रही थी, तो सरकार ये सोचे हैं एक सिडनी रोलेट, सिडनी रोलेट की अध्यक्षता की, उसमें एक समिति गठन की, क्या उनसे वो कहलाया रोलेट एक्ट। ये आया है 1919 में और इसमें यह था प्रावधान कि इसमें यह था कि ये देखिए इसमें किसी को भी हम अगर कोई क्रांतिकारी पकड़ा गया, मतलब क्रांतिकारी करते हुए, क्रांति करते हुए पकड़ा गया, तो हम बिना पूछे, यानी कि बिना, बिना पूछे और जब तक हमारा मन करे हम उसको मुकदमा चलाएं और जेल में रखें। यानी कि इसलिए इस कानून को बोला गया बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील का कानून कहा गया है। ठीक, देखिए इस एक्ट के द्वारा अंग्रेजी सरकार जिसको चाहे, यानी जब उसका मन करे या जिसको चाहे जब तक चाहे, क्या करें, जिसको चाहे जब तक चाहे बिना मुकदमा चलाए जेल में रख सकती थी। इसलिए इस कानून को बिना वकील, बिना अपील और बिना दलील का कानून कहा गया। क्या कहा गया? बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील का कानून कहा गया है। ये जो एक्ट है लॉर्ड चेम्सफोर्ड के कार्यकाल में पारित हुआ है। अखिल भारतीय राजनीति में महात्मा गांधी का पहला साहसिक कदम रोलेट एक्ट के विरुद्ध 1919 में प्रारंभ किया गया सत्याग्रह था। यानी कहने का मतलब ये है कि बहुत बड़े तौर पर महात्मा गांधी ने साहसिक कदम रोलेट एक्ट के विरुद्ध सत्याग्रह प्रारंभ किया था। ठीक है, 1919 में महात्मा गांधी ने रोलेट सत्याग्रह के, के लिए तीन राजनीतिक मंचों का, का उपयोग किया। एक है home rule league, home rule league, एक है खिलाफत आंदोलन, एक है सत्याग्रह सभा। क्या है? एक है होम रूल लीग, खिलाफत आंदोलन, सत्याग्रह सभा। ये थे महात्मा गांधी के, के राजनीतिक मंच। अब देखिए इसका परिणाम क्या हुआ? अंग्रेजों के विरुद्ध एक बड़े जन आंदोलन को चिंगारी दी गई। किया गया इसमें अंग्रेजों के विरुद्ध एक बड़े जन आंदोलन को चिंगारी दी गई।
महात्मा गांधी इस एक्ट के विरोध में थे और उन्होंने बड़े पैमाने पर इस एक्ट के विरुद्ध आंदोलन का आह्वान किया। सत्याग्रह का छः अप्रैल 1919 में इन्होंने स्टार्ट किया। पंजाब में हिंसा भड़क उठी और 10 अप्रैल 1919 में डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू को गिरफ्तार कर लिया गया। और हाँ, इसी से, इसी गिरफ्तारी की बात करने के लिए जलियांवाला बाग हत्याकांड होता है, ठीक है। देखिए इसका क्या परिणाम हुआ आप ध्यान में रखिएगा। दस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दुल, सैफुद्दीन किचलू को गिरफ्तार कर लिया गया है। हाँ, हाँ, और इसमें क्या है, महात्मा गांधी ने इस एक्ट के विरोध में बड़े पैमाने पर आंदोलन चलाया था, सत्याग्रह उन्नीस सौ उन्नीस में, छः अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में। अब आया है जलियांवाला बाग हत्याकांड। ये इसकी पृष्ठभूमि क्या है, ये कब हुआ था, पूरा डेट याद रखिएगा, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। बैसाखी का वो दिन था। कहाँ पे हुआ था? अमृतसर का, का जलियांवाला बाग, अमृतसर में जो जलियांवाला बाग था वहाँ पे ये हुआ था। सार्वजनिक सभा का वहाँ पे आयोजन हुआ था। किसकी, किसकी गिरफ्तारी को लेकर? जहाँ डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल की गिरफ्तारी तथा ब्रिटिश दमन के विरोध करने के लिए हाँ यहाँ पे सभा का आयोजन किया था दस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में। अब देखिए, अस्थायी ब्रिगेडियर जनरल, अस्थायी brigadier general rain, Reginald Edward dairy Harry Dyer, क्या था इसमें, इन्होंने क्या किया, भीड़ पर गोलियां चलाने का आदेश दिया। देखिए जो ब्रिगेडियर जनरल, जनरल थे, ये ब्रिगेडियर जनरल थे, इन्होंने एडवर्ड हैरी डायर को आदेश दिया कि भीड़ पर गोलियां चला दो। फिर इसके लिए क्या हुआ, हंटर कमीशन बना। हंटर कमीशन क्या, क्या करने के लिए बना, हत्याकांड जो हुई है कि ये सही है गलत है, ये, ये इसलिए ये कमेटी, ये कमीशन बना है और ये रिपोर्ट प्रस्तुत किया है उन्नीस सौ बीस में प्रस्तुत रिपोर्ट किया गया है। निष्कर्ष क्या निकला गया है कि जो दुर्घटना हुई है इसके लिए सरकार दोषी नहीं मानती है, है कोई भी दोषी नहीं मानती है। अब देखिए, हत्याकांड की जांच हेतु ब्रिटिश सरकार द्वारा ये गठित की गई है हंटर कमीशन। ब्रिटिश सरकार ने हंटर कमीशन गठित की गई है, तो याद रखिएगा। देखिए जो हंटर कमीशन है ब्रिटिश सरकार द्वारा गठित की गई है, ठीक है, याद रखिएगा। और इसमें जो भी इन्होंने सरकार ने क्या कहा है कि जो दुर्घटना हुई है इसके लिए कोई भी सरकार जिम्मेदार नहीं है। डायर का कार्य है केवल निर्णय लेने की भूल। जो डायर का कार्य है इन्होंने निर्णय लेने की ये भूल कर दी है, ये डायर का कार्य है। अब देखिए, अब हंटर कमीशन, इसमें तीन भारतीय सदस्य भी थे। कौन कौन से भारतीय सदस्य थे? C H C Talwar, Pandit Jagat Narayan, Sahibzada Sultan Ahmad Khan, ये तीन भारतीय भी सदस्य थे इसमें, ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, colonel, colonel Reginald Edward Harry Dyer, इन्होंने क्या किया, फिर जो डायर थे, हैरी डायर थे, ये हैरी डायर थे, इन्होंने ही हत्या करवाया। डायर, आप डायर याद रखिएगा, इतना बड़ा नाम कोई ज़रूरत नहीं याद करने की, ठीक है, इतना बड़ा नाम आप याद नहीं रख सकते हैं, ठीक है, तो आप हैरी डायर याद रखिएगा।
जलियांवाला बाग हत्या हत्याकांड के बाद इन्होंने इस्तीफा दे दिया गया है। इनको दी गई विभिन्न उपाधियां हैं। इनको क्या कहा गया है? ब्रिटिश साम्राज्य का रक्षक। ब्रिटिश अखबार द्वारा क्या निकाला गया है? जो ये हैरी डायर है, ये ब्रिटिश साम्राज्य के रक्षक हैं। और कौन है? ब्रिटिश साम्राज्य का शेर इनको बोला गया। क्या बोला गया? ब्रिटिश साम्राज्य का शेर। ब्रिटिश लॉर्ड सभा द्वारा इनको बोला गया। मान की तलवार, मॉर्निंग पोस्ट अखबार द्वारा बोला गया कि मान की तलवार, ब्रिटिश साम्राज्य का शेर, ब्रिटिश साम्राज्य का रक्षक। ये सब इनको उपाधियाँ दी गई थी हैरी डायर को। क्यों दी गई थी? क्योंकि इन्होंने वहां पे क्या कर दिया गया था? गोलियां चलवा दी थी। अब देखिए, सितंबर 1920 में कलकत्ता में हुए कांग्रेस अधिवेशन के प्रमुख मुद्दे कौन से थे? जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन। कौन कौन से थे मुद्दे? 1920 में कलकत्ता में हुए कांग्रेस अधिवेशन के प्रमुख मुद्दे कौन थे? मुद्दे वो उसमें थे जलियांवाला बाग हत्याकांड और खिलाफत आंदोलन थे। अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का गठन कब हुआ? सितंबर 1919 में। जो खिलाफत कमेटी का जो गठन हुआ है सितंबर 1919 में। हाजिब उल मुल्क की पदवी का त्याग किसने किया है? हकीम अजमल खान ने। खिलाफत आंदोलन को देश की स्वतंत्रता के आंदोलन से जोड़ने के विरोधी कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना। जो खिलाफत आंदोलन थे वो देश की स्वतंत्रता के साथ जोड़ने के विरोधी ही, ये पक्षधर कौन नहीं थे? मोहम्मद अली जिन्ना। ये विरोध करते थे कि जो खिलाफत आंदोलन है वो देश की स्वतंत्रता के साथ ना जोड़े, यही मोहम्मद जिन्ना ये चाहते थे। आप ध्यान में रखिएगा। महात्मा गांधी को राजनीति, राजनीति में धर्म को न लाने की सलाह किसने दी थी? राजनीति है तो धर्म को ना लाओ, मोहम्मद अली जिन्ना ने सलाह दी थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान की गई नाइटहुड की उपाधि वापस किसने की थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने। जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था ब्रिटिश सरकार द्वारा इनको क्या दी गई थी? नाइटहुड की उपाधि, लेकिन इन्होंने वापस कर दिया गया है। अब देखिए, सी शंकरन नायर ने, सी शंकरन, शंकरन नायर ने वायसराय की कार्यकारिणी से इस्तीफा दिया था जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में। जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर रह रहे माइकल ओ, माइकल ए, जो जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय जो पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन रह रहे हैं? माइकल ओ, जन माइकल ओ डायर। कौन थे वो? ओ डायर थे। जो गोली चलाए थे वो हैरी डायर हैं, गोली चलाए थे वो एच, एच डायर हैं, और जो ये हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर ओ डायर की मार्च 1940 में लंदन में हत्या की है। किसने की है लंदन में हत्या? पंजाब के क्रांतिकारी नेता ऊधम सिंह ने। किसने? ऊधम सिंह ने। ऊधम सिंह ने इनकी हत्या कर दी। कहाँ पे जाकर? लंदन में। कब की थी? 1940 में। ये क्वेश्चन बना हुआ है। अब देखिए, 1919 के जघन्य जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड चेम्सफोर्ड वायसराय थे। इससे भी क्वेश्चन बना हुआ है। अब देखिए नेक्स्ट क्या है? खिलाफत आंदोलन खिलाफत आंदोलन ये नेक्स्ट आंदोलन है। देखिए सबसे पहले क्या है, खिलाफत आंदोलन प्रारंभ करने का श्रेय किसको जाता है कि मोहम्मद अली और शौकत अली को। शौ दो भाई होते हैं, शौकत अली और मोहम्मद अली, यही प्रारंभ करने का इनको श्रेय जाता है। अब प्रारंभ करने का कारण क्या है, प्रारंभ करने का कारण क्या है, जिनका कारण है ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद तुर्की साम्राज्य का विघटन क्या कर दिया गया है। जो ब्रिटिश सरकार द्वारा जब प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति कर दी गई है तो तुर्की साम्राज्य का विघटन कर दिया गया था, इसीलिए ये प्रारंभ करने का कारण है। फिर तुर्की के सुल्तान इस्लामी साम्राज्य के खलीफा, अतः खलीफा के अपमान के प्रति विश्व भर के मुसलमानों में रोष आ गया था। खलीफा के अपमान के प्रति विश्व भर के मुसलमानों में रोष आ गया था। इनकी गतिविधि क्या है, भारतीय मुसलमानों द्वारा तुर्की के ऑटोमन साम्राज्य की रक्षा और खलीफा को बनाए रखने हेतु आंदोलन प्रारंभ कर दिया गया। ये चाहते थे कि जो तुर्की के ऑटोमन साम्राज्य की रक्षा हो और खलीफा को बनाए रखने हेतु इन्होंने आंदोलन किया, यही चाहते थे, इसलिए इन्होंने आंदोलन किया था। कब किया था? तेईस से चौबीस नवंबर उन्नीस सौ उन्नीस में। यानी खिलाफत आंदोलन कब आया है? तो खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस में आया। कहाँ पे है? है दिल्ली में। चौबीस नवंबर को खिलाफत कमेटी सम्मेलन के अध्यक्ष कौन बने हैं? खिलाफत कमेटी सम्मेलन के अध्यक्ष महात्मा गांधी बन गए हैं। अब देखिए खिला-, खिलाफत कमेटी के प्रमुख सदस्य कौन कौन से थे? एक थे मोहम्मद अली, शौकत अली, इन्होंने प्रारंभ किया था। और कौन, और कौन थे? हसरत मोहानी, डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी, हकीम अजमल खान, अबुल कलाम आज़ाद, ये सब इसके प्रमुख थे। कौन कौन से? एक बार और रिपीट करिए, मोहम्मद अली, शौकत अली, हसरत मोहानी, डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी, हकीम अजमल खान, अबुल कलाम आज़ाद, ये इसके प्रमुख सदस्य थे। तो ये सब था हमारा खिलाफत आंदोलन, ठीक है, ओके।
आइए स्टार्ट करते हैं असहयोग आंदोलन। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे क्वेश्चन बनते हैं। जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लगा रहे होंगे तो आप ज़रूर इससे क्वेश्चन देखने को मिले होंगे। सबसे पहले आपसे ये पूछता है कि असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया गया है। आपसे डेट भी पूछ लेता है और ईयर भी पूछ लेता है। तो कब प्रारंभ किया गया था? तो एक अगस्त 1920 में ये प्रारंभ किया गया था। और ये भी पूछता है कि किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था, तो महात्मा गांधी के द्वारा, महात्मा गांधी जी के द्वारा ये स्टार्ट किया गया था। और हाँ देखिए, एक इवेंट हो गया था चौरी चौरा कांड। चौरी चौरा कांड एक इवेंट हो गया था। ये गोरखपुर जिले में चौरी चौरा नामक एक स्थान है। यहाँ पे क्या हो गया था कि भीड़ ने थाने में आग लगा दी थी, जिसकी वजह से गांधी जी ने खुद ये आंदोलन स्थगित कर दिया गया था। तो ये भी पूछता है ये जो आंदोलन स्थगित कब कर दिया गया था, तो ये बारह फरवरी, बारह फरवरी 1922 में ये आंदोलन स्थगित कर दिया गया था। और चौरी चौरा कांड कब हुआ था ये भी आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है, इसकी डेट। जो चौरी चौरा कांड हुआ था ये हुआ था 4 फरवरी 1922 में। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं डिटेल में।
ओके, आइए देखते हैं। देखिए, असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था? तो अभी हमने बताया था प्रारंभ किया गया था 1 अगस्त 1920 को, और किसके द्वारा? महात्मा गांधी जी के द्वारा ये स्टार्ट किया गया था, ये भी ध्यान में रखिएगा। अब देखिए इसमें कांग्रेस अधिवेशन, किस कांग्रेस के अधिवेशन में ये प्रस्ताव लाया है, तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। देखिए मैं आपसे पहले भी बोल चुकी हूँ, ये जो बुकलेट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है आपके एग्जाम के दृष्टि से। आप जब खुद इसको पढ़ेंगे, एक दो बार और रिवीजन करेंगे ना, और जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठेंगे ना, तो आपको खुद आपको एनालाइज करेंगे इससे कितने क्वेश्चन आपके इसी, इसी बुकलेट से आए हुए हैं। मैक्सिमम क्वेश्चन इसी बुकलेट से आपको देखने को मिल जाएगा, कुछ को छोड़कर, वो तो सभी के साथ ही होता है, कुछ को छोड़कर, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन इसी बुकलेट से मिल जाएगा। इसलिए बहुत ही ध्यान से, बहुत ही अच्छे से पढ़िएगा। ओके, तो आपसे पूछ लिया जाता है कि कांग्रेस अधिवेशन, किस कांग्रेस अधिवेशन में, तो आप क्या बताएंगे कि वो स्थान कौन सा था? कलकत्ता में। कलकत्ता, कलकत्ता में ये स्थान कहाँ पे? कलकत्ता में। और आ, कब हुआ था? तो सितंबर 1920 में असहयोग प्रस्ताव और प्रस्तुत किया गया था। और हाँ, इसके कुछ प्रस्तावक भी थे और कुछ विरोधी भी थे। देखिए विरोधी से भी क्वेश्चन बनते हैं कि असहयोग आंदोलन जब प्रस्ताव हुआ था तो उसके विरोधी कौन थे? तो सी आर दास, लाला लाजपत राय, एनी बेसेंट आदि ये विरोधी पक्ष के थे। और प्रस्तावक कौन थे? महात्मा गांधी जी थे। और कौन से कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में, तो आप क्या बताएंगे? तो कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में नागपुर में, नागपुर दिसंबर 1920 में असहयोग आंदोलन प्रस्ताव लाया गया था। किसके द्वारा? सी आर दास द्वारा ये प्रस्तावक प्रस्तुत किया गया था। ठीक है, ओके। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए इसकी सफलता क्या है। देखिए इसकी सफलता क्या है, जनता के मन से ब्रिटिश शक्ति का भय हट गया। मतलब इसमें असहयोग आंदोलन मतलब ये था कि इसमें हम किसी भी तरीके से ब्रिटिशों का सहयोग नहीं करेंगे। तो ये देखिए जनता के मन से ब्रिटिश शक्ति का भय हट गया। और देखिए इतने बड़े पैमाने पर पहली बार देश की, देश की जनता संगठित हुई है। जनता को आधुनिक राजनीति से परिचय कराया गया है और जनता में आज़ादी की उत्कंठा जगी है। और हाँ, इसीलिए और इसी में कुछ लोग उपाधियों का भी त्याग कर दिए गए थे, जिसमें महात्मा गांधी जी ने कैसर ए हिंद की उपाधि का त्याग कर दिए गए थे और राय बहादुर, राय बहादुर की उपाधि का जो त्याग किया गया था किसने किया था? जमना लाल बजाज ने किया था। ये दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट उपाधियां हैं जिससे एग्जाम में क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो आपसे ऐसे क्वेश्चन बनता है कि महात्मा जी ने कैसर ए हिंद की उपाधि किस आंदोलन में त्याग कर दिया गया था? तो आप क्या बताएंगे वो कौन सा आंदोलन था? तो वो था असहयोग आंदोलन में, जिसमें कैसर ए हिंद की उपाधि।
इन्होंने त्याग दी थी। ठीक है, इसी तरीके से राय बहादुर यानी कि जमनालाल बजाज के बारे के बारे में भी क्वेश्चन बनेंगे। ठीक है, अब देखिए चौरी चौरा कांड, अभी मैंने बताया था कि चौरी चौरा कांड 4 फरवरी 1922 में हुआ था। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में चौरी चौरा नामक स्थान पर क्रुद्ध भीड़ ने थाने में आग लगा दी, जिससे 23 सिपाहियों की मृत्यु हो गई थी और फिर इनको आंदोलन स्थगित करना पड़ा। कब किए हैं? 12 फरवरी 1922 को आंदोलन स्थगित करने का इन्होंने निर्णय लिया। ठीक है, तो ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट इसके सेगमेंट थे। तो आपको इसमें सब कुछ इंपॉर्टेंट है। इसमें ये भी याद रखिएगा कि कब प्रारंभ हुआ था और इसकी सफलता क्या है, और चौरी चौरा कांड कब हुआ था, ये डेट इंपॉर्टेंट है, और इसमें कब स्थगित करने का निर्णय लिया गया था ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और कौन-कौन लोगों ने उपाधियों का त्याग कर दिया गया था ये भी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए कुछ महत्व, अब आइए देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। देखिए कुछ लोगों का ये कथन है, देखिए जब क्या हुआ था, 12 फरवरी 1922 को महात्मा गांधी जी ने 1922 को महात्मा गांधी जी ने ये असहयोग आंदोलन स्थगित करने का निर्णय लिया, तब कुछ लोगों का कथन है, आइए हम लोग देखते हैं। तो जो पहला कथन है क्या है, डॉक्टर मुंजे द्वारा इन्होंने क्या कहा है कि असहयोग आंदोलन वापस लेने पर महात्मा गांधी के खिलाफ निंदा प्रस्ताव इन्होंने किया है। अब रविन्द्रनाथ टैगोर जी का कथन क्या है कि विदेशी वस्त्रों को जलाना अविवेकी या निष्ठुर बर्बादी है। है क्या हुआ था उस समय, आ, क्या करते थे कि असहयोग आंदोलन में कि किसी तरीके से आ, सरकार का यानी ब्रिटिश सरकार का सहयोग न देना और जितनी भी विदेशी वस्तुएं हैं उनको जला रहे थे। तो इन्होंने क्या कहा कि विदेशी वस्तुओं को जलाना अविवेकी या निष्ठुर बर्बादी है। ये कथन पूछा जाता है कि ये किसका है, तो आप क्या बताएंगे, रविन्द्रनाथ टैगोर जी का है। अब देखिए क्या हुआ था, अब देखिए 1921 में काशी विद्यापीठ की स्थापना की गई थी। कहाँ पे? बनारस वाराणसी में काशी विद्यापीठ की स्थापना की गई थी। कहाँ पे? काशी वाराणसी में। देखिए मैंने अभी बताया है कि काशी विद्यापीठ की स्थापना किसने की है, आप बताइएगा इसका आंसर कमेंट बॉक्स में। अब देखिए क्या हुआ था, वर्ष 1920 में गुजरात विद्यापीठ की स्थापना अहमदाबाद में की गई थी और वर्ष 1920 में जामिया मिलिया इस्लामिया की स्थापना अलीगढ़ में, बाद में इसको दिल्ली में स्थानांतरित कर दिया गया था। और वर्ष 1916 में हिंदू बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी, जिसको बोलते हैं आज भी बी एच यू। ठीक है, तो आप बताइए इसकी स्थापना किसने की थी, ये भी हमने पॉइंट डिस्कस कर चुके हैं। तो आप देखिए, तो वर्ष 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। ये डेट पूछी जाती है कि बीएचयू की स्थापना कब की गई थी और किसके द्वारा भी की गई थी, ये भी क्वेश्चन बनता हुआ है, ब, ब, इससे क्वेश्चन भी बना हुआ आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए वर्ष 1920 में जामिया मिलिया इस्लामिया की स्थापना की गई है और वर्ष 1920 में गुजरात विद्यापीठ की स्थापना की गई थी, कहाँ पे? अहमदाबाद में। वर्ष उन्नीस उन्नीस सौ इक्कीस में काशी विद्यापीठ की स्थापना की गई थी, कहाँ पे? बनारस में। तो ये सब था क्या थे, महत्वपूर्ण इसके कुछ तथ्य थे। अब देखेंगे हम लोग असहयोग आंदोलन का प्रभाव।
देखिए, असहयोग आंदोलन का प्रभाव क्या हुआ था, आइए हम लोग देखते हैं। देखिए, इसमें राष्ट्रवादी भावना देश के कोने-कोने में पहुंच गई। इस आंदोलन से जो भी राष्ट्रवादी की भावना थी वो देश के कोने-कोने पहुंच गई। राष्ट्रीय या स्वदेशी संस्थानों की स्थापना की गई। अभी हमने बताया कि वर्ष उन-, वर्ष 1921 में काशी विद्यापीठ की स्थापना की गई है बनारस में, और वर्ष 1920 में की गई है गुजरात विद्यापीठ की स्थापना। तो इसी तरीके से क्या है, स्वदेशी देश, स्वदेशी या राष्ट्रीय संस्थानों की स्थापना की गई है। विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार, मैंने बताया कि विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार के मामले में ही, में ही रविन्द्रनाथ टैगोर जी का कथन है कि विदेशी वस्त्रों को जलाना क्या है, ये अविवेकी या निष्ठुर बर्बादी है, इसीलिए तो उन्होंने ये बोला है। अब देखिए क्या है, असहयोग आंदोलन में जन भागीदारी। देखिए इससे भी क्वेश्चन बनता है कि असहयोग आंदोलन में कौन-कौन, अ, लोग थे जो भाग लिए हुए थे। तो एक थे मध्य वर्ग, एक थे महिला वर्ग, और एक थे व्यापारी वर्ग और किसान वर्ग और छात्र वर्ग। तो ये सब थे क्या है, असहयोग आंदोलन में जन भागीदारी। देखिए जो मध्य वर्ग थे ये आंदोलन को निचले तबके तक ले गए। जो आंदोलन था आंदोलन को निचले तबके तक ले गए। बहिष्कार को गंभीरता से नहीं लिया। क्या किया, बहिष्कार को, अ, गंभीरता से नहीं लिया। लेकिन जो महिला वर्ग थे इन्होंने पर्दा का त्याग करके सामने आई। विदेशी कपड़े और शराब बेचने वाली दुकानों के सामने इन्होंने क्या किया, धरना प्रदर्शन किया। जो व्यापारी वर्ग थे इन्होंने आर्थिक बहिष्कार का समर्थन किया। और जो किसान वर्ग थे व्यापक भागीदारी किया इन्होंने। जमींदारी और व्यापारियों के विरुद्ध इन्होंने क्या किया, बे-, अ, विद्रोह किया। लेकिन जो छात्र वर्ग थे वो सबसे ज़्यादा सक्रिय भूमिका निभाए। जो है छात्र वर्ग, अ, छात्र वर्ग थे सबसे ज़्यादा ये क्या किए, अ, सक्रिय भागीदारी निभाए। सरकारी कॉलेज स्कूल आदि का इन्होंने क्या किया, बहिष्कार किया। सरकारी कॉलेज और स्कूल आदि का इन्होंने बहिष्कार किया। ये था छात्र वर्ग, ठीक है। तो ये सब इंपॉर्टेंट है, आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन से वर्ग भाग नहीं लिए हैं, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं, असहयोग आंदोलन से जुड़े व्यक्तित्व और उनकी भूमिका क्या है। व्यक्तित्व और उनकी भूमिका क्या है। देखिए सबसे पहले हम जानने वाले हैं महात्मा गांधी जी के बारे में। देखिए महात्मा गांधी जी के बारे में क्या है, आइए देखते हैं। आंदोलन के पीछे इनकी मुख्य भूमिका अभी हमने बताया कि इन्होंने ही आंदोलन, अ, के प्रस्ताव लाए हैं और इन्होंने आंदोलन को स्टार्ट किया, आप ऐसे समझ सकते हैं। वर्ष 1920 में एक मुख्य पत्र की इन्होंने घोषणा की है। अब आइए नेक्स्ट, चित्तरंजन दास, इन्होंने क्या किया है, देखिए वर्ष 1920 में नागपुर में आयोजित कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन में असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव रखा। ये पॉइंट हम लोगों ने पहले देख चुका है, देख चुके हैं कि जब वर्ष 1920 में नागपुर अधिवेशन हो रहा था, यानी कि नागपुर में कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन हो रहा था, तब इन्होंने इसमें क्या लाए हैं, असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव रखे हैं। उनके तीन सहयोगियों ने हिंदू और मुसलमानों को एकजुट करने के
में प्रमुख भूमिका निभाई है। और जो इनके तीन सहयोगी है कि हिंदू और मुस्लिम दोनों एक हो जाएं, इन्होंने एकजुट भूमिका निभाई है। इनमें कौन-कौन से हैं उनके सहयोगी, आइए देखते हैं। मिदनापुर में विजेंद्र नाथ सासमाल, चटगांव में जे एम सेन गुप्ता, कलकत्ता में सुभाष चंद्र बोस, ये तीनों हैं, ये बहुत भूमिका निभाई कि हिंदू मुस्लिम एक साथ काम करें। ठीक है, तो ये था चितरंजन दास के बारे में। अब आइए हम देखते हैं जवाहरलाल नेहरू के बारे में। देखिए, किसान सभाओं को गठन को, किसान सभाओं के गठन को प्रोत्साहित किया इन्होंने। आंदोलन वापस लेने के, जब गांधी जी ने आंदोलन वापस ले लिए थे तो ये भी इनके खिलाफ थे। सुभाष चंद्र बोस देखिए क्या है, सिविल सेवा से इन्होंने इस्तीफा दे दिया है और कलकत्ता में नेशनल कॉलेज के प्रधानाचार्य के रूप में इन, इनमें ये नियुक्त हो गए हैं। अब देखिए मोहम्मद अली, इन्होंने क्या किया है, अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन में मोहम्मद अली ने घोषणा की कि मुसलमानों का ब्रिटिश सेना में रहना धार्मिक रूप से गैर कानूनी था। देखिए जो मोहम्मद अली है, मोहम्मद अली है, इन्होंने क्या कहा कि अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन में इन्होंने क्या कहा कि मोहम्मद अली ने घोषणा की कि मुसलमानों का ब्रिटिश सेना में रहना धार्मिक रूप से, जो धार्मिक है रूप से गैर कानूनी था। अब देखिए मोतीलाल नेहरू ने क्या किया, इन्होंने क्या किया, अदालतों का बहिष्कार किया। लाला लाजपत राय ने क्या किया, प्रारंभ में आंदोलन के पक्ष में नहीं थे, हमने भी देखा था कि आंदोलन के पक्ष में कौन नहीं थे, लाला तो उसमें कौन शामिल थे, तो उसमें सी आर दास भी शामिल थे और लाला लाजपत राय भी शामिल थे और एनी बेसेंट भी शामिल थे। बाद में इसकी वापसी के बाद में इसकी वापसी के खिलाफ थे। यानी कि कहने का मतलब ये है ना तो ये प्रारंभ में के आंदोलन हो इसके पक्ष में थे, और अगर जब स्टार्ट हो गया था बाद में अगर स्थगित हो गया था तो तब भी इसके ये खिलाफ ही थे। कहने का मतलब है कि दोनों तरफ से नहीं थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल, ये गुजरात में आंदोलन का इन्होंने प्रसार किया था। अब देखिए क्या है, वर्ष उन्नीस सौ तेईस के चुनावों में भाग लेने हेतु कांग्रेस में मतभेद हो गया है। एक है परिवर्तनवादी, दूसरा है अपरिवर्तनवादी। इनका मत क्या है, जो अपरिवर्तनवादी हैं इसमें कौन-कौन से व्यक्तित्व संबंधित हैं, राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल, सी राजगोपालाचारी, एम ए अंसारी आदि। तो ये अपरिवर्तनवादी है। इनका मत क्या है कि विधान परिषद में प्रवेश के विरोधी है। ये क्या कर रहे थे कि विधान परिषद में अग, में प्रवेश ना हो, ये ये चाहते थे। लेकिन जो परिवर्तनवादी हैं तो आप इसमें ये क्या चाहते थे कि हम विधान परिषद का प्रयोग राजनीतिक संघर्ष हेतु हो, जो विधान परिषद का जो प्रयोग करें वो राजनीतिक संघर्ष हेतु हो, ये परिवर्तनवाद परिवर्तन चाहते थे। इसमें कौन कौन से व्यक्तित्व थे, चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू आदि। और इसीलिए इन्होंने स्वराज पार्टी का गठन किया। ये क्वेश्चन पूछते हैं आपसे कि स्वराज पार्टी के गठन में कौन-कौन लोग शामिल हैं, तो आप क्या बताएंगे, चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू जी इसमें शामिल हैं। तो ये क्वेश्चन इससे बनता है देखने को। अब नेक्स्ट आइए हम देखते हैं स्वराज पार्टी। देखिए आ गया ना स्वराज पार्टी। देखिए स्वराज पार्टी इसमें आप देख रहे हैं कि इसके संस्थापक कौन है, इसमें सी आर दास यानी चितरंजन दास इसके अध्यक्ष और मोतीलाल नेहरू जी ये महासचिव हैं, तो ये इसके संस्थापक हैं। लेकिन अन्य प्रमुख नेता भी हैं जिसमें से बोलते हैं श्रीनिवास, श्रीनिवास अयंगर, एन सी केलकर, ये अन्य प्रमुख नेता हैं। अब देखिए इनके मुख्य उद्देश्य क्या था कि चुनाव के माध्यम से काउंसलिंगों में प्रवेश करता था, उन्हें, उन्हें काम ना देकर, उन्हें काम ना देकर वर्ष 1919 के भारत सरकार अधिनियम का उच्छेदन करना। यानी कहने का मतलब ये है कि चुनाव के माध्यम से हम चुनाव के माध्यम से उस काउंसलिंग में प्रवेश करें और उन्हें हम काम ना देकर, काम ना देकर जो भी निर्णय लिया गया था वर्ष 1919 में भारत सरकार अधिनियम का, उसमें क्या करना, उच्छेदन करना, ये इनका क्या था और मुख्य लक्ष्य था। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। आपसे भी पूछ लिया जाता है कि स्वराज पार्टी का गठन कब किया गया था, यानी स्थापना कब कर दिया गया था, तो जनवरी 1923, 1923 में स्वराज पार्टी का गठन है और इसमें कौन-कौन से भी ये, ये, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसका उद्देश्य तो पूछा ही जाता है। देखिए इसे महत्वपूर्ण उपलब्धि क्या था, वर्ष 1925 में Vitthal Bhai Patel central legislative assembly के अध्यक्ष चुने गए। यानी कि इनकी महत्वपूर्ण उपलब्धि क्या थी, वर्ष 1925 में Vitthal Bhai Patel central central legislative assembly के ये अध्यक्ष चुने गए। अब देखिए स्वराज पार्टी, इसका देखिए प्रथम जो अधिवेशन हुआ था ये हुआ था प्रयागराज में, नहीं जो अब प्रयागराज में उस समय क्या था, इलाहाबाद था। तो कब हुआ था, मार्च 1923 में इसका प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था, इलाहाबाद में हुआ था। अब देखिए इसमें क्या है, वर्ष, वर्ष 1923 में सेंट्रल, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली की निर्वाचन योग 105 में से कम से कम इन्होंने बयालीस। देखिए वर्ष 1928 में पब्लिक सेफ्टी बिल को पारित नहीं होने दिया। क्या हुआ कि वर्ष 1928 में पब्लिक सेफ्टी बिल को इन्होंने पारित नहीं होने दिया। और क्या है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों की कमियों को इन्होंने क्या किया, उजागर किया। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, चितरंजन दास। आइए इनके बारे में हम लोग जानते हैं। देखिए उपाधि क्या है इनको, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि देशबंधु किसको बोलते हैं, यानी कि देशबंधु किसको कहा जाता है, तो क्या बोलेंगे आप लोग, चितरंजन दास जी को देशबंधु कहते हैं। इन्होंने इंग्लैंड से वकालत की पढ़ाई की, वकील के रूप में सबसे बड़ी इनकी सफलता थी। अलीपुर बम कांड केस में अरविंद घोष का इन्होंने क्या किया, बचाव किया वकील बनकर। अब देखिए मोतीलाल नेहरू जी के बारे में देखिए, ये हैं मोतीलाल नेहरू। इन्होंने देखिए मोतीलाल नेहरू वर्ष 1919 एवं वर्ष 1928 के कांग्रेस अधिवेशन के ये अध्यक्ष रहे। एक वर्ष 1919 रहा है और एक कब रहे हैं, वर्ष 1928
के कांग्रेस अधिवेशन के ये अध्यक्ष रहे हैं। अब आइए हम देखते हैं। देखिए, वर्ष 1920 के दशक के दौरान भारत में क्रांतिकारी कुछ गतिविधियां हुई थी, तो आइए हम लोग वही हम देखेंगे। देखिए क्या हुआ था, असहयोग आंदोलन की अचानक वापसी ने लोगों का मोह भंग कर दिया। यानी क्या हुआ कि असहयोग आंदोलन फिर से वापसी हुआ, लेकिन क्या हुआ होता है कि लोगों के पास इतना टाइम नहीं रह गया है कि वो फिर से एक बार क्या हुआ, अगर एक बार आंदोलन चरम से वहाँ शीर्ष पर पहुँच जाता है और फिर से उसको स्थगित करने का निर्णय ले लिया जाता है तो फिर लोग क्या हो जाते हैं, मायूस होकर के अपने अपने घरों को वापस लौट जाते हैं। लेकिन कहने का मतलब ये है कि अगर ये असहयोग आंदोलन फिर से अगर वापस हो, वापसी हो गई है तो लोगों, लोगों ने क्या किया, उसमें ज़्यादा दिलचस्पी नहीं किया, दिलचस्पी नहीं लिया। कहने का मतलब ये है कि उस, उसमें ज़्यादा इन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया। तो वही कह रहे हैं कि असहयोग आंदोलन की अचानक वापसी ने लोगों का मोह भंग कर दिया। लोगों ने राष्ट्रीय नेतृत्व पर सवाल उठाया। क्या उठाया? लोगों ने राष्ट्रीय नेतृत्व पर सवाल उठाया। युवा राष्ट्रवादी स्वराजवादियों के संसदीय कार्य के प्रति आकर्षित नहीं थे। जो युवा राष्ट्रवादी थे, स्वराजवादियों के जो संसदीय कार्य के प्रति ये आकर्षित नहीं थे। वे इसके प्रति आकर्षित थे कि क्रांतिकारी तरीके से ही भारत को आज़ादी दिला सकते थे। यानी कि जो युवा थे वो, वो किस पे दिलचस्पी ले रहे थे, तो वो क्रांतिकारी, जो क्रांतिकारी कर रहे थे उनके तरीके को अपनाना चाहते थे। अब देखिए इसमें सचिन नाथ सन्याल के बंदी जीवन और शरत चंद्र चट्टोपाध्याय के पाथेर डाबी जैसे उपन्यासों और किताबों ने भी क्रांति को बढ़ाया। यानी क्या है कि एक है, एक है सचिन सचिंद्र नाथ सन्याल के कौन सा है इनके उपन्यास बंदी जीवन। ये भी आपसे पूछा जाता है कि बंदी जीवन किसका है, तो आप क्या बताएंगे, सचिंद्र नाथ सन्याल। और शरत चंद्र चट्टोपाध्याय किसके हैं, तो आप क्या बताएंगे, ये हैं किसके, पाथेर धाबी, पाथेर डाबी। तो ये जो किताब पढ़कर तो लोगों के अंदर और क्या कर दी, क्रांतिकारी की भावना को जगा दिया। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग जॉन सैंडर्स की हत्या, लाहौर दिसंबर 1928 के हम लोग देखते हैं। आइए देखते हैं जॉन सैंडर्स की हत्या 1928। सबसे पहले आप ये समझिए कि इसकी पृष्ठभूमि क्या है। देखिए साइमन कमीशन आया था और साइमन कमीशन हमारे पक्ष में नहीं था, जिसकी वजह से लाला लाजपत राय साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे और विरोध करते करते क्या हुआ, उनके ऊपर लाठी चार्ज चल गया और जिसकी वजह से उनका, उनकी मृत्यु हो गई है। तो कहने का मतलब ये है कि साइमन कमीशन का जो विरोध कर रहे थे इनको लाला लाजपत राय को और क्या बोला जाता है, शेर ए पंजाब। एक बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि शेर ए पंजाब के नाम से किनको जाना जाता है, तो आप क्या बताएंगे कि लाला लाजपत राय को बोला जाता है। ठीक है, तो इनके ऊपर लाठी चार्ज चलने की वजह से इनकी मृत्यु हो गई है और क्रांतिकारियों ने इसे राष्ट्र का अपमान माना है। इसी वजह से जॉन सैंडर्स की गोली मारकर, मारकर हत्या कर दी है। किसने, भगत सिंह के नेतृत्व में। तो आप ये समझिए कि जॉन सैंडर्स की हत्या आ, किस वजह से की गई है, तो आप क्या बताएंगे कि साइमन कमीशन का जो विरोध कर रहे थे हमारे नेता, उनकी लाठीचार्ज में मृत्यु हो गई थी, जिसकी वजह से क्रांतिकारी थे ये अपने राष्ट्र का अपमान माने, माने थे और भगत सिंह ने
हम इनकी हत्या कर दी जॉन सॉन्डर्स की गोली मारकर। तो ये था हमारे लाहौर, लाहौर, जॉन फर्नांडिस की हत्या लाहौर दिसंबर कब हुआ था? आपसे इतना नहीं पूछा जाएगा डेट में, आपसे 1928 पूछेगा कि, कि जॉन फर्नांडिस की हत्या कब हुई थी। अब नेक्स्ट देखिए क्या है, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली बम कांड आठ अप्रैल, आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस। देखिए उन्नीस सौ उनतीस, देखिए इसमें क्या हुआ था कि भगत सिंह एंड बटुकेश्वर दत्त ने सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में इन्होंने खाली बेंचों पर बम फेंके। देखिए इनका टारगेट ये था कि किसी को नुकसान पहुंचाना नहीं था, सिर्फ इनको, अ, अ, डरवाना था, डिटरेंस क्रिएट करना था। तो इस वजह से क्या है, इन्होंने सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में खाली बेंचों पर बम फेंके। और देखिए पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट बिल के प्रति विरोध जताने हेतु, और इनका उद्देश्य क्या था, उन्होंने अभी बताया कि अंग्रेजों में भय उत्पन्न करना, ठीक है, अंग्रेजों में भय उत्पन्न करना, इसी वजह से ये बम फेंके। तो ये भी पूछा जाता है इसकी डेट की कब है, तो क्या बताएंगे उन्नीस सौ उनतीस। अब देखिए क्या है, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली बम कांड आठ अप्रैल, आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस के बाद अब कुछ गतिविधि होती है। इसमें ये, ये क्या गतिविधि होती है कि आप देखिए क्या है कि बम कांड के आरोपी स्वेच्छा से गिरफ्तार हुए, उन्होंने मतलब इन्होंने प्रचार व मांगे हेतु ट्रायल कोर्ट का उपयोग किया। बम कांड के आरोपियों पर लाहौर षड्यंत्र का मुकदमा भी चलाया गया, जो मैंने ये बताया कि लाहौर षड्यंत्र वही हुए जिसमें जॉन सॉन्डर्स की हत्या कर दी गई है। अब देखिए तेईस मार्च, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई है। फरवरी उन्नीस सौ इकतीस में इलाहाबाद, जो कि अब प्रयागराज है, स्थित चंद्रशेखर आज़ाद पार्क, जिसको बोलते हैं अल्फ्रेड पार्क में, और देखिए चंद्रशेखर आज़ाद अंग्रेजों से लड़ते हुए शहीद हुए। तो ये कहाँ शहीद हुए? ये यहीं पे चंद्रशेखर आज़ाद पार्क में ही इन्होंने, अ, अपने आप को गोली मार ली थी, ठीक है। तो अब क्या है कि ये जो है इसके बाद क्या हुआ, इन्होंने, अ, बम तो फेंके, लेकिन इन, ये अपने स्वेच्छा से गिरफ्तार हुए और अपने मांगों, अ, और प्रचार व मांगों के हेतु ट्रायल कोर्ट का भी उपयोग किया है। और इन्हीं के आरोपियों पर लाहौर ष-, षड्यंत्र का भी मुकदमा भी चलाया गया है, जिसकी वजह से तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई है। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्या है, चटगांव शस्त्रागार कांड। देखिए इसमें क्या होता है, चटगांव शस्त्रागार छापे की योजना सूरसेन ने बनाई है। कई बार पूछा गया है कि चटगांव शस्त्रा कांड से कौन संबंधित है, तो आप क्या बताएंगे, सूरसेन संबंधित है। इनका उद्देश्य क्या है, पुलिस और सहायक बलों के शस्त्रागार पर छापा मारना।
ये कब हुई है? अप्रैल 1930 में ये घटना घटित हुई है। छापा सफल रहा है। सूर्य सेन ने राष्ट्रीय ध्वज फहराया। फरवरी 1933 में सूर्य सेन गिरफ्तार हुए और जनवरी 1934 में इन्हें फांसी दी गई है। तो आप समझ गए कि चटगांव शस्त्रागार कांड किससे संबंधित है? सूर्य सेन से संबंधित है। ठीक है, और इनका उद्देश्य क्या है? पुलिस और सहायक बलों के शस्त्रागार पर छापा मारना, और इनका छापा सफल भी रहा और वहाँ पे सूर्यसेन ने राष्ट्रीय ध्वज अपनाया और बाद में इनको गिरफ्तार करके 1934 में फांसी दी गई है। अब देखिए लाला लाजपत राय, इनके बारे में एक हम नज़र में देखेंगे। देखिए इनका जो जन्म हुआ था 28 जनवरी 1865 को जन्म हुआ था। इनको किसके नाम से जाना, जाना जाता है? अभी हमने बताया है कि शेर पंजाब या पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता है। वर्ष 1917 में न्यूयॉर्क में Indian Home Rule League of America की स्थापना किए हैं। लाहौर में आर्य राजपत्र के संस्थापक और संपादक ये नियुक्त हुए हैं। हिसार बार काउंसिल के संस्थापक सदस्यों में से ये एक थे। वर्ष 1920 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में ये अध्यक्ष भी नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट देखिए, साइमन कमीशन के विरोध में अहिंसक मार्च का नेतृत्व किया। प्रदर्शनकारी साइमन प्र, प्र, क्या किया इन्होंने कि साइमन वापस जाओ, साइमन गो बैक के नारे लगा रहे थे और 17 नवंबर 1928 को अंग्रेजों द्वारा लाठी चार्ज में घायल होने से इनकी निधन हो गई है। प्रकाशन क्या है? The story, the story of my, the story of my deportation जो है 1908 में। सेकंड देखिए, द आर्य समाज 1915, the United State of America, America a Hindus impressed and a study 1916, young India 1916, England days to India 1917। तो ये थे इनके प्रकाशन। तो ये सब था किसके, इनके बारे में, लाला लाजपत राय के बारे में। आपको याद क्या रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको बता रही हूँ, इन आपको ये याद रखना है कि इनको किस नाम से ये मशहूर है, ठीक है। और ये इन न्यूयॉर्क में Indian Home Rule League of America की स्थापना की, इसको भी आप ध्यान में रख सकते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, वर्ष 1920 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में ये अध्यक्ष भी नियुक्त हुए हैं और साइमन वापस जाओ का भी इन्होंने प्रदर्शनकारी साइमन गो बैक के इन्होंने नारा भी दिया है, ठीक है। और इनके लाठीचार्ज में निधन हो गया, ये भी आप ध्यान में रख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या है, भारतीय संवैधानिक आयोग या साइमन कमीशन, ये कब आया साइमन कमीशन? 1927 में। कब? 1927 में। देखिए वैसे क्या होता था, इसको आना था आ, इस हिसाब से उन ये आया था। देखिए मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में 10 वर्ष पर इसकी समीक्षा हेतु एक संवैधानिक आयोग के गठन का प्रावधान है। लेकिन क्या हुआ था उस समय ये बहुत जल्दी ही यानी कि समय से पहले ही आ गया था। कब आया था? वर्ष 1927 में आ गया था। उस समय तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री स्टेनली बाल्डविन द्वारा। देखिए इसमें क्या थी, इसकी संरचना क्या थी? अध्यक्ष जॉन साइमन है, जॉन साइमन है और इसके कुल सदस्य 7 हैं।
सभी सदस्य अंग्रेज हैं, इसी वजह से क्लीमेंट इटली भी इसमें एक सदस्य हैं, इसी वजह से इसको इसमें विरोध किया गया था। क्यों? क्योंकि इसमें सभी सदस्य अंग्रेज थे, इस वजह से इसको बोलते हैं साइमन गो बैक का नारा दिया गया था। देखिए इसका विरोध सभी सदस्य गैर भारतीय थे, यानी कि श्वेत कमीशन। कांग्रा, कांग्रेस द्वारा मद्रास अधिवेशन 1927 में साइमन कमीशन का विरोध करने का निर्णय लिया गया और 3 फरवरी 1928 में साइमन कमीशन का बम्बई आगमन हुआ। देशव्यापी हड़ताल का आयोजन किया और नारा दिया गया कि साइमन वापस जाओ। देखिए देखिए इसकी नेहरू रिपोर्ट, देखिए जो जो नेहरू रिपोर्ट है ये साइमन कमीशन के प्रत्युत्तर में तैयार की गई थी। पूर्ण स्वतंत्रता के स्थान पर इसमें डोमिनियन सर स्टेट की मांग की गई है। सांप्रदायिक आधार पर पृथक निर्वाचक मंडलों के स्थान पर अल्पसंख्यकों हेतु आरक्षित स्थानों के लिए संयुक्त निर्वाचन क्षेत्रों का प्रस्ताव किया गया है। मौलिक अधिकारों का प्रावधान किया गया था जो कि प्रस्तावित संविधान में है। देखिए इसमें क्या है, नेहरू इन्हीं के में नेहरू रिपोर्ट तैयार की गई और इसमें ये ये मांग की गई है। देखिए अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि साइमन कमीशन भारत कब आया है, तब आप बताएंगे कि साइमन कमीशन भारत आया था वर्ष 1928 में, ठीक है, वर्ष 1928 में आया था। लेकिन साइमन कमीशन कब बना है, यानी कि कब इसकी संरचना हुई है, कब गठन हुआ है, तो आप बताएंगे सन 1927 है। ये आप डिफरेंस याद रखिएगा, ठीक है। इसमें कौन कौन से थे? एक अध्यक्ष हैं, यानी कि अध्यक्ष सहित कुल सात सदस्य हैं, अध्यक्ष हैं, अध्यक्ष हैं और कुल सात सदस्य हैं। अध्यक्ष को लेकर कुल सात सदस्य, यानी कि एक अध्यक्ष हो गया, एक अध्यक्ष हो गया और छह सदस्य, यानी टोटल सात हो गए हैं। और क्ली क्लीमेंट इटली भी इसमें एक सदस्य हैं, यानी कि सभी सदस्य इसमें अंग्रेज होने की वजह से इसको इसमें विरोध कर रहे थे, आप इतना समझिएगा, ठीक है। अब आइए देखिए इसमें क्या है, ला कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन पूर्ण स्वराज प्रस्ताव वर्ष उन्नीस सौ उनतीस। आपसे भी क्वेश्चन पूछा गया है कि पूर्ण स्वराज प्रस्ताव कब लाया गया, तो आप क्या बताएंगे, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस। देखिए हिस्ट्री में हमारे लिए डेट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, इसलिए आप ध्यान में रखिएगा। देखिए जो इसका आयोजन है दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था, कहाँ पे, लाहौर में किया गया था, ये भी ध्यान रखिएगा, ये भी पूछा गया है। इसका जो कार्यक्रम है इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को, उनतीस की मध्यरात्रि को पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा लाहौर में, कहाँ पे भी पूछा जाता है किसके द्वारा किया गया है, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा लाहौर में रावी नदी के तट पर ध्वजारोहण व, व स्वतंत्रता की घोषणा के प्रस्ताव का पाठन किया गया है।
क्या घोषित लक्ष्य किया गया है कि पूर्ण स्वराज यानी कि पूर्ण स्वतंत्रता किसके द्वारा बोला गया है? जवाहरलाल नेहरू द्वारा। और महत्वपूर्ण निर्णय क्या लिया गया है? तो आप देखिए इसमें कांग्रेस कार्य समिति द्वारा 2 जनवरी 1930 की बैठक में निर्णय लिया गया है कि 26 जनवरी 1930 का दिन, 26 जनवरी 1930 का दिन पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में मनाना, ये इसमें निर्णय लिया गया कि 26 जनवरी 1930 का दिन पूर्ण स्वराज दिवस, दिवस के रूप में मनाना। इसके अध्यक्ष कौन है? जवाहरलाल नेहरू इनके अध्यक्ष हैं। देखिए इसमें आपको याद क्या रखना, आप ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन बनते हैं। इसका आयोजन कहाँ हुआ था, स्थान कहाँ पे हुआ था और इसके अध्यक्ष है, इसके अध्यक्ष कौन है, इसमें लघुवित लक्ष्य क्या किया गया था। कभी कभी ये भी पूछ लेता है कि कहाँ पर इन्होंने पाठन किया, तो ये भी ये भी पॉइंट आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस का घोषित संकल्प क्या है? इन्होंने संकल्प घोषित किया, वो क्या है? गोल मेज सम्मेलन में से कोई लाभ नहीं, कि गोल मेज सम्मेलन हो, हो रहा था उससे कोई लाभ नहीं। नेहरू रिपोर्ट की डोमिनियन राज्य के दर्जे की योजना समान समाप्त हो गई। जो है वहाँ पे 1928 में नेहरू रिपोर्ट में, में मांग रहे थे कि हमें डोमिनियन राज्य दें, डोमिनियन स्टेट दें, अब इसकी ये योजना समाप्त कर दी। अब ये क्या मांग रहे हैं, क्या मान रहे हैं ये पूर्ण स्वराज मांग, पूर्ण पूर्ण स्वतंत्रता या पूर्ण स्वराज मांग रहे हैं, ठीक है। स्वराज शब्द का तात्पर्य है स्वतंत्रता से, ठीक है। अखिल भारतीय कांग्रेस जब उचित समझेगी सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ कर देगी। तो ये इनके घोषित संकल्प थे। अब देखिए वर्ष 1930 में क्या आता है, सविनय अवज्ञा आंदोलन आता है। तो इसमें सबसे पहले आप ये ध्यान रखिए कि दांडी मार्च, तो दांडी मार्च ये कब निकाला गया है, तो जो दांडी मार्च निकाला गया है कब है, तो आप याद रखिए जो निकाला गया है ये, ये, ये बारह मार्च, बारह मार्च 1923 से कब पहुंचा है ये भी याद रखिएगा। ये भी ये, ये आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है ये दोनों डेट। तो स्टार्ट कब हुआ है, 12 मार्च से, 12 मार्च से 6 अप्रैल 1930 तक साबरमती आश्रम से ये प्रारंभ होता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। तो ये था दांडी मार्च। और देखिए, देखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन कब आया था ये भी पूछा जाता है। तो ये 6 अप्रैल, उसी के साथ क्या हुआ, देखिए दांडी मार्च तो आरंभ ही हो गया था, लेकिन उसी के साथ साथ सविनय अवज्ञा आंदोलन भी आरंभ हो गया था। तो ये आरंभ हुआ था 6 अप्रैल 1930 से, ये आरंभ हुआ था, दांडी से ये आरंभ हो गया था। देखिए इसमें देखिए कुछ कुछ क्वेश्चन है। सबने अयोग्य आंदोलन के दौरान उत्तरी बिहार के सारण जिले में प्रदर्शन हुआ चौकीदारी टैक्स के विरोध में। दांडी मार्च शुरू किया गया था। किसके लिए शुरू किया गया था? आप भी जानते हैं कि गांधी जी ने नमक कानून को तोड़ने के लिए, नमक नमक कानून के उल्लंघन हेतु गांधी जी सितंबर 1932 में अखिल भारतीय छुआछूत विरोधी लीग की स्थापना की है। अखिल अखिल विरोधी नहीं, अखिल भारतीय छुआछूत विरोधी लीग की स्थापना की थी। हरिजन, जो गांधी जी के हरिजन है, ये साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन किया गया है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट देखिए क्या है इसमें, ये घटनाक्रम। देखिए घटनाक्रम क्या हुआ, देखिए स्टार्ट क्या होता है हमारा, आ, दांडी मार्च हमारा स्टार्ट होता है 12 मार्च से, लेकिन जैसे जैसे लोग बढ़ते हैं इसमें तो क्या होता है, 12 मार्च से स्टार्ट होता है, कहाँ से, साबरमती आश्रम से, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि ये जब ये करते हैं तो ये 5 मई को ये गिरफ्तार हो जाते हैं। 5 मई को इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, 5 मई 1930 को गिरफ्तार कर लिया जाता है और इनको, इनको गिरफ्तार करके यरवदा जेल में इनको रखा जाता है। फिर जब इनकी गिरफ्तारी के बाद जो भी है, जो आंदोलन का जो नेता बने, कौन बने, अब्बास तैयब जी ये बने। फिर अब्बास तैयब की गिरफ्तारी के बाद सरोजनी नायडू द्वारा धरसना नमक गोदाम पर धावे का नेतृत्व कर रही थी, जो कि 21 मई 1930 में। और यहाँ पे देखिए उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत में कौन कर रहे थे, खुदाई खिदमतगार संगठन, जिसमें संस्थापक कौन है, खान अब्दुल गफ्फार खान। देखिए इससे भी क्वेश्चन बना है कि खुदाई खिदमतगार संगठन के संस्थापक कौन है, तब आप बताएंगे खान बहादुर गफ्फार खान हैं। आप समझ गए। देखिए इससे भी क्वेश्चन बना है कि सरोजनी नायडू द्वारा यानी कि नमक गोदाम पर धावे का नेतृत्व कर रही थी, ये भी आपसे पूछा गया, पूछा गया है कि इनके बाद अब्बास तैयब की गिरफ्तारी के बाद कौन कर रहा था नेतृत्व, सरोजनी नायडू। मणिपुर में कौन कर रहा था, जिया तरंग आंदोलन, इसके कौन है नेतृत्वकर्ता, रानी गैडी नल्यू, नगा जनजाति की महिला है। कौन है, रानी गैडी नल्यू, ये नगा जनजाति की महिला हैं, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। तो कहने का मतलब ये है कि ये सबने दांडी मार्च स्टार्ट हुआ है 12 मार्च से, 12 मार्च से, और जो सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट हुआ है 6 अप्रैल से, 6 अप्रैल से। लेकिन 5 मई को गांधी जी को गिरफ्तार करके यरवदा जेल में इनको रखा जाता है और इनके गिरफ्तारी के बाद अब अब्बास तैयब जी आंदोलन का नेतृत्व किया और इनकी गिरफ्तारी के बाद कौन किया नेतृत्व, सरोजनी नायडू। और उत्तरी पश्चिमी प्रांत सीमा में कौन कर रहे थे, खान अब्दुल गफ्फार खान नेतृत्व। मणिपुर में जिया तरंग आंदोलन चल रहा था जिसमें नेतृत्व कर रही थी रानी गैडी नल्लू, जो कि नगा जनजाति की महिला है। अब देखिए वर्ष 1931 आता है, गांधी इरविन समझौता आता है। क्या है, गांधी इरविन समझौता 1931 में। देखिए इसमें क्या है, ये किन के बीच हुआ है, कई बार पूछा जाता है कि गांधी इरविन समझौता के में किन के किन के बीच हुआ है, ये भी आपसे पूछा जाता है। जो इनमें मध्यस्थ कौन है इसमें, तो इसमें जो मध्यस्थ थे, इनके मध्यस्थ थे गांधी और इरविन के बीच में कौन थे? तेज बहादुर सप्रू, एम आर जयकर, ये दोनों मध्यस्थ थे। वार्ता कब हुई थी? फरवरी 1931 में प्रारंभ हुई थी। कहाँ पे हुई थी? दिल्ली में। तो आपसे ये पूछा जाएगा कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ था, अभी बताएंगे 1931 में। कहाँ हुआ था? दिल्ली में ये कर रहे थे। समझौते की तिथि भी इंपॉर्टेंट है, 5 मार्च 1931 में। और देखिए सरोजिनी नायडू का कथन क्या है कि गांधी और इरविन दो महात्मा, गांधी और इरविन, इरविन दो महात्मा। देखिए गार्विन इरविन समझौते के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं। देखिए क्या हुआ था, गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने को तैयार हो गई थी। जब गांधी इरविन समझौता हो गया था, गांधी जी के नेतृत्व में जो कांग्रेस थी सबने अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने को तैयार हो गई थी। सभी राजनीतिक बंदियों जिनके विरुद्ध हिंसा का आरोप नहीं है, नहीं था, उनको रिहा करने के इन्होंने आदेश दिए। किसका है ये? ये गांधी जी ऐसे बोल रहे हैं। विदेशी कपड़ों और शराब की दुकानों पर शांतिपूर्ण धरना देने का भी अधिकार हो गया कि विदेशी कपड़ों और शराब की दुकान पर हम, हम धरना दे सकें, इस पे भी इनको अधिकार मिल गया। और समुद्र तटीय प्रदेशों में बिना नमक कर दिए नमक बनाने की अनुमति भी इनको मिल गई है। कांग्रेस द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए भी तैयार हो गई है। गांधी के जीवनीकार एलन कैम्बल जॉनसन के अनुसार गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभ, लाभ थे। क्या इन्होंने क्या कहा कि ये जो है इन, इनको सांत्वना पुरस्कार दे रहे हैं, इन्होंने ऐसे कहा। वायसराय इरविन ने महात्मा गांधी को जेल से रिहा कर दिया गया। कब किया है? 26 जनवरी 1931 को। वर्ष 1930 में अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध प्रसिद्ध पेशावर कांड के नायक थे वीर चंद सिंह गढ़वाली। सबने अयोध्या आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने महत्व दिया रचनात्मक कार्यों को। कहने का मतलब क्या है कि गांधी इरविन समझौते में ये ये पॉइंट रखे गए हैं कि हम ये जो सबने अयोध्या आंदोलन आंदोलन चल रहा है उसको हम स्थगित कर देंगे, इसको हम स्थगित कर देंगे, आप हमारी ये ये बात मान लीजिए, ठीक है, ये हमारी बात मान लीजिए। देखिए सभी राजनीतिक बंदियों जिसमें इनके विरुद्ध हिंसा का आरोप नहीं था। देखिए जो भगत सिंह थे इनको क्यों नहीं बचाया जा सका, क्योंकि इनके जो आ, इनके जो विरुद्ध इल्ज़ाम लगे हुए थे वो हिंसा के लगे हुए थे, इस वजह से इन लोगों को नहीं बचाया जा सका। नेक्स्ट देखिए क्या है, देखिए ये भी कथन पूछा जाता है कि गांधी के जीवनीकार एलन कैम्पबेल जॉनसन के अनुसार गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभ क्या थे, सांत्वना पुरस्कार किसने कहा था, आप क्या बताएंगे? एलन कैम्पबेल जॉनसन। तो ये क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट हमारे क्या है ये का, कांग्रेस का कराची अधिवेशन। कराची अधिवेशन क्या है कि वो 26 से 23 और 26 से 31 मार्च, 26 से 31 मार्च 1931 का कराची अधिवेशन। देखिए इसका जो उद्देश्य है गांधी इरविन समझौतों को मंजूरी देना। इसके जो अध्यक्ष हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं। इसमें पारित प्रस्ताव क्या है, मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रम से ये संबंधित हैं। गांधी का कथन क्या है, देखिए ये इंपॉर्टेंट है। गांधी का कथन क्या है, गांधी मर सकता है पर गांधीवाद नहीं। प्रथम अवसर क्या है, कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वराज परिभाषित किया गया है। इनका अन्य क्या है कि मूल अधिकारों तथा आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प करना जवाहरलाल नेहरू द्वारा इन द्वारा प्रारूपित किया गया था। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, देखिए सुभाष चंद्र बोस के अनुसार इन्होंने क्या कहा कि कांग्रेस का कराची अधिवेशन 1931 महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा है। ये किसने कहा है, सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। अब देखिए पूर्ण स्वराज पर विशेष कुछ तथ्य आइए हम लोग एक एक करके देखते हैं। देखिए पूर्ण स्वराज पर देखिए मुफ्त एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा होनी चाहिए। सभी धर्मों के संबंध में राज्य की तटस्थता होनी चाहिए। जाति, पंथ, लिंग पर ध्यान दिए बिना कानून के समक्ष समानता होनी चाहिए। स्वतंत्र भाषण, प्रेस की स्वतंत्रता, स्वतंत्र विधानसभा और संघ की स्वतंत्रता के बुनियादी नागरिक अधिकार होने चाहिए। और देखिए सार्वभौमिक, सार्वभौमिक, नहीं सार्वभौम या सार्वभौमिक बोल लीजिए, सार्वभौम वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनाव होना चाहिए। कृषि ऋणग्रस्तता से राहत और सूदखोरी पर नियंत्रण होनी चाहिए। निर्वाह मजदूरी के साथ श्रमिकों हेतु बेहतर स्थिति होनी चाहिए। श्रमिकों और किसानों आदि को संगठित करने और संघ बनाने का अधिकार होना चाहिए। तो ये था पूर्ण स्वराज के विशेष तथ्य। अब देखिए नेक्स्ट गोल में गोल मेज सम्मेलन। देखिए इसमें तीन सम्मेलन हुए थे, प्रथम गोल मेज सम्मेलन, द्वितीय और तृतीय। आइए एक एक करके देखते हैं। देखिए जो प्रथम गोल मेज सम्मेलन हुआ था ये लंदन में हुआ था। सबसे पहले आप ये जान लीजिए। और हाँ, इसमें भारतीय प्रतिनिधियों की जो संख्या थी कितनी थी, 89 थी। और इसमें कौन-कौन पार्टिसिपेट कर रहा था, Tej Bahadur Sapru, Mohammad Ali Jinnah, Bhimrao Ambedkar, B S Moonje, M R Jayakar आदि ये लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। इसका आयोजन, आयोजन कब हुआ था, तो ये भी डेट बनती है, तो ये हुआ था 12 नवंबर 1930 से 29 जनवरी 1931 तक ये चला। इसमें विशेष क्या है, इसमें कांग्रेस ने भाग नहीं लिया, लेकिन हाँ गोल मेज सम्मेलन सेकंड में कांग्रेस की तरफ से गांधी जी ने भाग लिया था। ये आप बात ध्यान में रखिएगा। भारतीय ईसाइयों का जो प्रतिनिधित्व कर रहे थे किसके, कौन कर रहे थे, के टी पाल द्वारा।
सम्मेलन का जो उद्घाटन किए थे ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम द्वारा सम्मेलन का उद्घाटन कर रहे थे। उसमें जो अध्यक्ष थे तत्कालीन प्रधानमंत्री रैमजे मैक मैकडोनाल्ड्स थे। रैमजे मैकडोनाल्ड थे। कौन थे? रैमजे मैकडोनाल्ड थे। उस समय ये प्रधानमंत्री थे, वही ये अध्यक्ष बनाए गए थे। तो ये थे प्रथम गोलमेज सम्मेलन से संबंधित कुछ तथ्य। आपको याद क्या रखना है, कहाँ पे हुआ था, लंदन में हुआ था, कब हुआ था, ये भी याद रखना, कौन कौन पार्टिसिपेट किए थे ये भी आपको ध्यान में रखना है। सेकंड देखिए, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो इसकी अवधि थी 7 सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 तक थे। इसमें कौन कौन भागीदारी थे, तो कौन कौन थे देखिए, सरोजनी नायडू, एनी बेसेंट, मदन मोहन मालवीय। देखिए जो महात्मा गांधी जी कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि थे, ये ये किससे गए थे, तो उस जहाज का नाम था S S Rajputana, S S Rajputana, Rajputana जलपोत से लंदन गए थे और लंदन के किंग्सले हॉल में ठहरे थे। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब गांधी जी लंदन गए थे द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में तो कहाँ पे ठहरे थे, आप क्या बताएंगे कि लंदन के किंग्सले हॉल में ठहरे थे। और ये वापस स्वदेश वापसी पर महात्मा गांधी जी का बयान है, उन्होंने क्या कहा है देखिए, ये कहते हैं यह सच है कि मैं खाली हाथ लौटा हूँ, किंतु मुझे संतोष है कि जो ध्वज मुझे सौंपा गया था उसे नीचे नहीं होने दिया और उसके सम्मान के साथ समझौता नहीं किया। कहने का मतलब है कि इन्होंने क्या कहा कि मैं ज़रूर है कि मैं खाली हाथ लौटा हूँ, लेकिन हाँ मुझे इतना संतोष है कि मैं अपने ध्वज को, जो मुझे ध्वज सौंपा गया था मैं उसको नीचे झुकने नहीं दिया, यानी कि उसके सम्मान के साथ मैंने कोई समझौता नहीं किया। तो ये इनका कथन है। अब देखिए जो तृतीय गोलमेज सम्मेलन होता है इसमें ये कब होता है, तो 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 तक जो अवधि होती है तृतीय गोलमेज सम्मेलन की अवधि होती है। इसमें विशेष क्या है, कांग्रेस द्वारा सम्मेलन का बहिष्कार किया गया है। नेक्स्ट देखिए क्या है, अब देखिए सांप्रदायिक पंचाट एवं पूना समझौता पैक्ट। देखिए सबसे पहले हम देखेंगे पूना समझौता। देखिए पूना समझौता जो हुआ था 24 सितंबर 1932 को इसमें साइन किया गया, यानी कि हस्ताक्षर किया गया था। देखिए दलितों की ओर से कौन हुए थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, और शेष हिंदू जाति की ओर से कौन हुए थे, मदन मोहन मालवीय हुए थे। देखिए आपसे जब में पूछा जाता है कि पूना समझौता में कौन कौन से शामिल है, तो आप अगर दे दिया जाता है ऑप्शन कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और आ, और किन के बीच में मदन मोहन मालवीय, तो आप ये आंसर लगाएंगे। और अगर आपने ऑप्शन ये भी दिया है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और गांधी जी, तो आ, गांधी जी, तो आप ये भी लगा देंगे। लेकिन हाँ अगर वहाँ पे आप देखेंगे कि अगर वहाँ पे आप देखेंगे कि मदन मोहन मालवीय नहीं है, मदन मोहन मालवीय नहीं है, तब आप क्या लगाएंगे, गांधी जी ने, गांधी जी, समझ गए।
कहने मतलब ये है, वहाँ पे पुस्तक ये हस्ताक्षर समझौता किनके बीच में हुआ था तो आप क्या बताएंगे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और मदन मोहन मालवीय। ये अगर ऑप्शन में दिया तो आप ये लगाएंगे, अगर यहाँ पे मदन मोहन मालवीय की जगह पर महात्मा गांधी हैं तो आप इनको लगा सकते हैं, ठीक है, ओके। बट महात्मा गांधी ने पूरा समझौता पर हस्ताक्षर नहीं किया था, लेकिन अगर आएगा और मदन मोहन मालवीय नाम नहीं दिया है तब आप महात्मा गांधी लगाएंगे। देखिए इसमें क्या है, 16 अगस्त 1932 को रैमजे मैकडोनाल्ड ने अपने सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा की, जिसे कहा गया सांप्रदायिक पंचाट यानी कि कम्युनल अवार्ड। दलितों को भी, यानी कि पहले तो मुस्लिम मुस्लिमों के लिए तो किए ही थे, अब इन्होंने क्या कर दिया, दलितों को भी अल्पसंख्यक मानकर हिंदुओं से अलग कर दिया गया और उसके अंतर्गत सांप्रदायिक पंचाट के अंतर्गत इसी के विरोध में गांधी जी ने अपना पहला आमरण अनशन प्रारंभ किया सांप्रदायिक अधिनिर्णय के विरोध में। 24 सितंबर 1932 को अंबेडकर और गांधी जी के अनुयायियों के मध्य हुए समझौतों को कहा जाता है पूना समझौता या यरवदा समझौता। देखिए पूना समझौतों को, पूना समझौता को एक और नाम से जाना जाता है जिसे बोलते हैं यरवदा समझौता, ठीक है। देखिए क्या हुआ था, जब मैंने बताया था कि मुस्लिमों के लिए पृथक तो मान ही लिए थे, लेकिन दलितों को भी इन्होंने पृथक वो दे दिए थे, पृथक कर दिए थे हिंदुओं से, अल्पसंख्यक मानकर हिंदुओं से अलग कर दिए थे। लेकिन इसी के विरोध में गांधी जी ने पहला आमरण अनशन प्रारंभ कर दिया गया है और इसी के विरोध में फिर इन पूना में इनको समझ, ये जो समझौता होता है पूना में होता है, इसलिए इसको बोलते हैं पूना समझौता और या यरवदा समझौता, जो कि अंबेडकर और गांधी जी के अनुयायियों के मध्य में होता है। अब आइए नेक्स्ट क्या है, देखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसलिए आप ध्यान में रखिएगा ये सारे पॉइंट्स। अब नेक्स्ट देखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन का द्वितीय चरण। अब देखिए गांधी जी गोलमेज सम्मेलन से भारत वापस लौटे और सविनय अवज्ञा आंदोलन इन्होंने पुनः शुरू किया। गांधी जी समेत अधिकांश अधिकांश नेता गिरफ्तार हुए। मार्शल लॉ स्थापित करने हेतु इन्होंने अध्यादेश पारित किया। वर्ष 1934 में गांधी जी द्वारा आंदोलन वापस लिया गया। कब लिया गया? वर्ष 1934 में गांधी जी द्वारा आंदोलन वापस लिया गया। वापस लेने का कारण क्या है? लोगों की अगली लड़ाई के लिए आराम करने और फिर से संगठित होने की आवश्यकता थी। यानी कि क्या होता है ना, इतना दिनों तक आंदोलन करते करते लोग थक भी जाते हैं, तो उनमें एक रिफ्रेश आ जाए, तो इसीलिए उन्होंने वापस ले लिया। अब देखिए क्या है, खुदाई खिदमतगार आंदोलन। देखिए खुदाई खिदमतगार आंदोलन, सबसे पहले आप ये समझिए कि इसके संस्थापक कौन है। अभी हमने बताया था कि कौन है, अब्दुल गफ्फार खान, ठीक है, ये इसके संस्थापक हैं। देखिए ये जो था आंदोलन था, इसका नेतृत्व उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत में एक पश्तून स्वतंत्रता सेनानी अब्दुल गफ्फार खान, यानी जिन्हें सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है, इन्होंने किया था। ये क्वेश्चन पूछा गया है, भी ध्यान रखिएगा। अंग्रेजी शासन के विरुद्ध ये एक अहिंसक आंदोलन था। आंदोलन औपचारिक रूप से कांग्रेस में शामिल था। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग से समर्थन प्राप्त करने में ये विफल थे, यानी अखिल भारतीय मुस्लिम लीग से इन, इनको समर्थन नहीं मिला है। देखिए इसमें क्या हुआ था, पुरुषों ने वर्दी के रूप में चमकदार लाल शर्ट पहनी, जबकि महिलाओं ने काले कपड़े पहने। ये पहनकर इन्होंने आंदोलन स्टार्ट किया। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में अब्दुल गफ्फार खान और अन्य नेता को गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो ये था खुदाई खिदमतगार आंदोलन। अब देखिए कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी 1934, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी 1934। देखिए all India Congress socialist party, ये मई 1934 की घटना है। कहाँ की? पटना की। कांग्रेस समिति की बैठक के दौरान कुछ सदस्यों की अलग बैठक हुई है, जिसमें all India Congress socialist party स्थापना को औपचारिक मान्यता मिली है। अक्टूबर नवंबर 1934 को बम्बई नीतियाँ एवं कार्य प्रणालियाँ तय की गई है। महासचिव जयशंकर वो जयप्रकाश नारायण है। अध्यक्ष इसके कौन है? नरेंद्र देव है। तो ये थी कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी 1934। अब देखिए जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण के बारे में जानिए। देखिए इन्होंने क्या किया, वर्ष 1934 में अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी के ये संयोजक थे। कहाँ के? पटना में। बिहार सोशलिस्ट पार्टी से भी ये संबंध रखते थे। उपाधि इनकी लोकनायक है, जो कि हमने पहले डिस्कस कर चुके हैं। भारत छोड़ो आंदोलन में इनकी भूमिका क्या थी? ये डॉक्टर राम मनोहर लोहिया तथा अरुणा आसफ अली के साथ मिलकर गुप्त रूप से भारतीय जनता को क्या किए, ये संगठित किए। तो ये इनकी क्या है, ये भारत छोड़ो आंदोलन में भी इनकी भूमिका निभाई है, इन्होंने निभाई है। किसके साथ मिलकर? राम मनोहर लोहिया तथा अरुणा आसफ अली के साथ मिलकर गुप्त रूप से भारतीय जनता को, को इन्होंने एकत्र, एकत्रित किया। पाँच जून 1974 को इन्होंने क्या किया, पटना के गांधी मैदान से संपूर्ण क्रांति का आह्वान किया। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत रत्न सम्मान इनको दिया गया है। मरणोपरांत, मरने के बाद वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत रत्न से इनको सम्मानित किया गया। अब देखिए कुछ मिसलेनियस हैं, आइए देखते हैं हम लोग। देखिए जो ये घटनाएं हैं और इनकी तिथि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जाएगा गांधी इरविन समझौता, तो इसकी डेट भी याद रखिएगा। पाँच मार्च 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था। भगत सिंह को फांसी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 23 मार्च 1931 में इनको फांसी दी गई है। कांग्रेस का कराची अधिवेशन 26 से 31 मार्च 1931 को किया गया है। पूना समझौता 24 सितंबर 1932 को किया गया था। अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, आइए देखते हैं हम लोग। All India scheduled caste federation की स्थापना वर्ष 1942 में किसने की थी? Doctor, doctor B R Ambedkar ने। ये भी क्वेश्चन बना हुआ है। वर्ष 1926 में एम सी राजा की अध्यक्षता में स्थापित संस्था का नाम था, क्या था? All India All India depressed classes association, ये किसके अध्यक्षता में बना है? एमसी राजा की अध्यक्षता में। इतिहास बताता है कि महात्मा गांधी क्षणिक भूत की भांति धूल उठाते हैं, लेकिन स्तर स्तर नहीं उठाते। यह कथन किसका है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर का है। All India depressed classes, all India depressed classes league के संस्थापक कौन थे? बाबू जगजीवन राम। देखिए यहाँ पे क्या था, all India, all India caste federation, all India caste federation की स्थापना डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने की थी। और यहाँ पे पूछता है कि all India depressed classes association, यहाँ पे all India depressed classes league के संस्थापक कौन है? तो बाबू जगजीवन राम। और एसोसिएशन पूछे तो संस्था का नाम क्या था? एम सी राजा की अध्यक्षता में बना ये संस्था, ये आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिए प्रांतीय चुनाव और मंत्रिमंडल का गठन, देखिए इसमें क्या है, ये जुलाई, जुलाई 1937 में छह प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडल गठित की गई। वो छह प्रांत कौन-कौन से हैं, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन से बनते हैं कि छह प्रांत कौन-कौन से हैं। इनमें आपको चार ऑप्शन दे दिया जाएगा, उसमें एक कोई नहीं रहेगा, तो आपसे पूछ लिया जाएगा कि बताइए इनमें से कौन से प्रांत नहीं हैं। तो आप क्या बताएंगे छह प्रांत कौन-कौन से हैं? तो मद्रास, बम्बई, देखिए मद्रास, बम्बई, मद्रास, बम्बई, मध्य प्रांत एवं बरार, उड़ीसा, बिहार, संयुक्त प्रांत। अब याद रखिए फिर से, देखिए मद्रास, बम्बई, मध्य प्रांत एवं बरार, उड़ीसा, बिहार और संयुक्त प्रांत, इस छह प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडल गठित किए गए। लेकिन पांच प्रांतों में, छह में से पांच प्रांतों में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत मिला। वो पांच प्रांत कौन-कौन से हैं? मद्रास है, बिहार है, उड़ीसा, संयुक्त प्रांत, मध्य एवं बरार है। तो इन पांच छह प्रांतों में कांग्रेस को बहुमत मिला है, लेकिन किसमें नहीं मिला है? बम्बई में नहीं मिला है बहुमत, ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, कांग्रेस को बहुमत नहीं, लेकिन लेकिन सबसे बड़ा दल तीन प्रांत है, इसमें बम्बई है, असम है और उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत। देखिए इसमें कांग्रेस को तो बहुमत नहीं मिला है, लेकिन सबसे बड़ा दल है वो तीन दल कौन-कौन से हैं? बम्बई, असम और उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत। देखिए जो जितना मैंने बताया ये सब इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। देखिए बाद में उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत और असम में भी कांग्रेस ने सहयोगी दलों के साथ मिलकर मंत्रिमंडल बना लिए, बाद में यहाँ भी मंत्रिमंडल बन गए हैं। अब देखिए सत्ता में कांग्रेस मंत्रिमंडल द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्य क्या हैं? नागरिक स्वतंत्रता है। आइए हम लोग देखते हैं कि सत्ता में रहकर कांग्रेस मंत्रिमंडल ने कौन-कौन से कार्य किए हैं। देखिए क्या है, आपातकालीन शक्तियां देने वाले कानून निरस्त किए गए हैं। हिंदुस्तान सेवा दल जैसे अवैध घोषित राजनीतिक संगठनों पर लगे प्रतिबंध को हटा दिए गए हैं। प्रेस जो में जो लगा था प्रतिबंध उसको भी हटा दिया गया है। समाचार पत्रों को काली सूची से बाहर कर दिया गया है।
जब्त किए गए शस्त्र और शस्त्र लाइसेंस फिर से बहाल किए गए हैं। राजनीतिक राजनीतिक कैदियों कैदियों एवं क्रांतिकारियों की रिहाई कर दी गई है। सविनय अवज्ञा से जुड़े अधिकारियों की पेंशन भी इसमें दी गई, यानी बहाल कर दी गई है। अब देखिए कुछ कृषि सुधार भी हुए, आइए देखते हैं। काश्तकारी कानून लाया गया है। शाहूकारी से साहूकारों से किसानों की रक्षा और सिंचाई सुविधाओं में भी वृद्धि की गई है। कांग्रेस जमीनों को उनके मूल अधिकारों को वापस दिलाने में सफल रही। जो कांग्रेस है जमीनों को जो उनके मूल मालिकों से, मूल साथ अधिकार मैंने बोला, मूल अधिकार नहीं, मूल मालिकों यानी कि जो जो ज़मीन लिए थे, जो ज़मीन लिए थे उनको फिर से वापस दिला दी गई थी, जिसने ज़मीन छीन गई थी। तो ये कृषि में सुधार किए गए हैं। अब देखिए कुछ सामाजिक कल्याण सुधार ये हुए हैं हरिजनों हेतु। क्या होता था, जो हरिजन थे पहले उनको मंदिर में प्रवेश नहीं दिया जाता था। तो आइए देखते हैं हरिजनों हेतु क्या किया गया। मंदिरों में प्रवेश दिया गया, छात्रवृत्ति भी दी गई, सार्वजनिक सुविधाओं का भी उनको उपयोग करने के लिए दिया गया आदि। प्राथमिक तकनीकों और उच्च शिक्षा एवं सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता पर भी इनको ध्यान दिया गया। खादी को प्रोत्साहन दिया गया। ये सब हरिजनों के लिए है। खादी में खादी को प्रोत्साहन दिया गया। देखिए ये हरिजनों के लिए क्या था, हरिजनों हेतु क्या किया गया था, मंदिरों में प्रवेश, छात्रवृत्ति, सार्वजनिक सुविधाओं का उपयोग किया गया था, ध्यान में रखिएगा। और दूसरा हमारा कौन सा प्रयोग किया गया था, प्राथमिक तकनीकी और उच्च शिक्षा एवं सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता पर ध्यान दिया गया और खादी को भी प्रोत्साहन दिया गया, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं सामाजिक कल्याण सुधार, तो ये सब उसमें दिए गए हैं। कारागार जेल में सुधार दिया गया है, स्वदेशी उद्यमों को प्रोत्साहन दिया गया है, यानी कि जो स्वदेशी इंडस्ट्रियल थे उनको भी प्रोत्साहन दिया गया है। वर्ष 1938 में कांग्रेस अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में स्थापित राष्ट्रीय योजना समिति के माध्यम से योजना के विकास योजना के विकास के प्रयास किए गए हैं। यानी कि ये भी पूछा गया क्वेश्चन, वर्ष 1938 में कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे, तो सुभाष चंद्र बोस थे। ये भी ये भी क्वेश्चन यहाँ से भी बना हुआ है। अब देखिए कांग्रेस शासन का महत्व क्या है, आइए देखते हैं महत्व क्या है। भारतीयों द्वारा किए गए प्रशासनिक कार्यों ने इस भ्रम को दूर की दूर कर दिया है कि भारतीय शासन करने योग्य नहीं है। यानी कि जो जो ये इन्होंने प्रशासनिक जो भी ये कार्य किए हैं तो इनके जो भ्रम को दूर कर दिए हैं, यानी उनका भ्रम ये था कि ये ये शासन नहीं कर सकते हैं, प्रशासनिक कार्यों में में ये ये अपना शासन नहीं कर सकते हैं, तो इन तो इन भ्रम को ये दूर कर दिए हैं। सांप्रदायिक दंगों को नियंत्रित करने में ये सक्षम है। ये देखिए इस बात की पुष्टि हुई कि अमूल चूक परिवर्तन हेतु स्वशासन आवश्यक, अफसरशाही का मनोबल गिरा। देखिए परिषद के कार्यों ने कई पूर्व विरोधी तत्वों यानी जमींदारों आदि को बेअसर करने में मदद की। नेक्स्ट देखिए अब क्या है, देख कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आइए हम लोग देखते हैं।
देखिए, वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में हुए चुनाव में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडलों का कार्यकाल कितने माह तक रहा? 28 माह तक रहा। अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में सभी कांग्रेसी के मंत्रिमंडलों ने त्यागपत्र दिया है। क्यों दिया है? क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों की स्वीकृति के बगैर ब्रिटेन द्वारा भारत को शामिल किए जाने के विरोध में। यानी क्या है, जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था तो भारत ने, जो भारतीयों ने स्वीकृति नहीं दी थी, लेकिन उसके दौरान उसके बगैर ब्रिटेन ब्रिटेन क्या कर रहा था, भारत को शामिल कर रहा था। उसी के विरोध में सभी मंत्रिमंडल ने, कांग्रेस मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दे दिया था। जिन्ना द्वारा भारत के सभी मुसलमानों को 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस के दिन मुक्ति दिवस मनाने का आह्वान किया गया। किसने किया? कांग्रेस मंत्रिमंडलों के त्यागपत्र देने की खुशी में। जब कांग्रेस मंत्रिमंडल त्यागपत्र दे दिए हैं तो इस दिन ये मुक्ति दिवस मनाने का निर्णय लिया है। और किसने कहा है? जिन्ना ने। संयुक्त प्रांत सरकार उन्नीस सौ सैंतीस में कौन प्रधानमंत्री? गोली गोविंद बल्लभ पंत, ये पूछा जाता है। कानून एवं न्याय मंत्री कौन बने? कैलाश नाथ काटजू बने। वित्त मंत्री कौन बने? रफ़ी अहमद किदवई बने, ये वित्त मंत्री बने हैं। तो ये कब बने? संयुक्त प्रांत संयुक्त प्रांत सरकार उन्नीस सौ सैंतीस में बने हैं। अब देखिए देसी रियासतें, जिसमें बटलर समिति आता है। देखिए सबसे पहले ये पूछा जाता है कि बटलर समिति का क्या उद्देश्य है, तो आप क्या बताएंगे? ये ये ब्रिटिश भारत तथा भारतीय रियासतों के मध्य आर्थिक एवं वित्तीय संबंधों में सुधार हेतु ये सिफारिश करता है। यानी कि सीधा इसका मतलब ये है, है कि ये जो संबंधित है वित्तीय संबंधों में सुधार के लिए, ठीक है। तो ये संबंधित है किससे? वित्तीय संबंधों में सुधार हेतु ये सिफारिश करना, ये पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये ध्यान रखिएगा। ये कब आई थी? वर्ष 1927 में आई थी। इसका अन्य नाम क्या था? भारतीय रियासत समिति इसका अन्य नाम था। ब्रिटिश भारत तथा भारतीय रियासतों के मध्य संबंधों की जांच करना इसका मुख्य उद्देश्य है। अब देखिए कुछ और क्वेश्चन है। All India State People's Conference का आयोजन किया गया है दिसंबर उन्नीस सौ सैंतीस में। Bharat Prajamandal All India State People's Conference का अध्यक्ष वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में चुना गया है जवाहरलाल नेहरू को। 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को जम्मू एवं कश्मीर के महाराजा हरि सिंह ने भारत में विलय के लिए हस्ताक्षर पत्र सौंपा था किसको? जवाहरलाल नेहरू को। भारतीय संघ में अधिकांश रजवाड़ों का विलय हुआ कब? वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट। अब देखिए कुछ प्रश्न हम, कुछ हम प्रश्न देखेंगे किसके, द्वितीय विश्व युद्ध से संबंधित कुछ तथ्य भी देखेंगे, ठीक है। आइए हम लोग देखते हैं। सबसे पहले आप ये याद रखिए कि द्वितीय जो विश्व युद्ध है कब से कब तक चलता है, तब क्या बताएंगे? उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक की जो अवधि है द्वितीय विश्व युद्ध इसमें चलता है। इसमें जो प्रारंभ वर्ष कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतालीस में। इसमें कांग्रेस का प्रस्ताव क्या था कि युद्ध में अगर हम समर्थन करें तो उसके बदले में भारत को स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किया जाए, ये हम ये कांग्रेस का प्रस्ताव था। लॉर्ड लिन लिथगो की गतिविधियाँ क्या थी कि भारतीय विधानमंडलों की सहमति बिना भारत को युद्ध में शामिल कर लिया। देश में आपातकाल की घोषणा की। 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस को भारत को जर्मनी के विरुद्ध युद्धग्रस्त घोषित कर दिया गया, लेकिन 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जर्मनी द्वारा पोलैंड पर आक्रमण के साथ ही प्रारंभ हुआ। उस समय जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे नोवेल चैम्बरलेन थे। कौन थे? नोवेल चैम्बरलेन थे, जिनका जो है ये उन्नीस सौ सैंतीस से 1940 तक आ गए। ये जो विंस्टन चर्चिल है ये जो आए हैं 1940 से 45 तथा उन्नीस सौ इक्यावन से 55 तक ये विंस्टन चर्चिल आ गए हैं। तो उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। तो कहने का मतलब ये है कि इस युद्ध में कांग्रेस का प्रस्ताव ये था। अब देखिए पाकिस्तान की मांग, मुस्लिम पाकिस्तान की मांग कौन कर रहा होगा? मुस्लिम लीग लोगों ने किया कर रहे होंगे। देखिए इसकी जो मांग है वर्ष वर्ष इलाहाबाद अधिवेशन में वर्ष 1930 में इनके जो अध्यक्ष है इकबाल, इसमें अध्यक्षीय भाषण में इन्होंने क्या कहा कि मुस्लिमों के लिए एक पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति की है। यानी कहने का मतलब ये है कि वर्ष 1930 से ही इसके पाकिस्तान की मांग स्टार्ट हो गई थी, जिसमें इन्होंने भाषण दिया था इकबाल ने कि मुस्लिमों के लिए एक पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति की है। अब देखिए सेकंड लाहौर अधिवेशन, जिसकी जो अवधि है 22 से 24 मार्च 1940 तक। इसके जो अध्यक्ष कौन है? मोहम्मद अली जिन्ना है। मांग क्या है कि भारत से अलग एक मुस्लिम राष्ट्र हो। अध्यक्षीय भाषण में क्या कहा है? एक अलग मुस्लिम राष्ट्र के अतिरिक्त और कुछ स्वीकार नहीं है। यानी कहने का मतलब है ये मान ही नहीं रहे थे कि अगर मुस्लिम राष्ट्र नहीं होगा तो उसके लिए उसके अलावा हमें कुछ नहीं चाहिए। मान्यता क्या है? जिन्ना के द्विराष्ट्र सिद्धांत को इसमें मान्यता मिली कि जिन्ना सही है। अब देखिए 23 मार्च उन्नीस को पाकिस्तान दिवस का आयोजन किया गया। 23 मार्च उन्नीस को पाकिस्तान दिवस का आयोजन कर दिया गया, यानी कि मान्यता मिल गई कि जो द्विराष्ट्र चाह रहे थे दो राष्ट्र, वो इनको मान्यता मिल गई थी। अब देखिए चौधरी रहमत अली, देखिए जो सबसे पहले आपसे एग्जाम पूछा गया है कि पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया है, तो चौधरी रहमत अली ने किया था। कब किया था? वर्ष 1933 में। ये कौन थे? ये कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के। देखिए जो पैम्पलेट थे उसमें क्या किया, now or never we are to live or perish for ever, ये इनका इनके पैम्पलेट में था। अब देखिए पाकिस्तान नामकरण इन पांच राजनीतिक इकाइयों के नाम पर रखा गया है।
कि इन पे कौन-कौन से पाकिस्तान इनको बोला जाएगा। पंजाब को, बलूचिस्तान को, सिंध को, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस को और कश्मीर को पाकिस्तान नामकरण दे दिया गया है ये, ये सब के नाम पर। अब देखिए नोट देखिए, सरोजनी नायडू ने मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता का दूत कहा था। ये भी पूछा गया था कि हिंदू मुस्लिम एकता का दूत की दूत किसने कहा था, तो सरोजनी नायडू ने कहा था। किसको? मोहम्मद अली जिन्ना को। यानी कि इनका कहने का मतलब था अगर जिन्ना चाहते तो एक कर देते। नेक्स्ट देखिए, व्यक्तिगत सत्याग्रह एवं क्रिप्स मिशन। देखिए ये भी पूछा जाता है कि व्यक्तिगत सत्याग्रह कब आया, डेट इंपॉर्टेंट है 1940 में, एवं क्रिप्स मिशन कब आया तो 1942 में। आइए हम लोग देखते हैं कि व्यक्तिगत सत्याग्रह 1940 में। अगस्त प्रस्ताव, कांग्रेस ने गांधी जी के नेतृत्व में इस प्रस्ताव को पूरी तरह अस्वीकार कर व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ किया। किसने किया? किसने किया? जो अगस्त प्रस्ताव आया था तो गांधी जी ने, ने इस प्रस्ताव को हाँ पूरी तरीके से रिजेक्ट कर दिया था और उसी पर इन्होंने व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ कर दिया था। अब देखिए, प्रतीकात्मक अभिव्यक्ति, ब्रिटिश सरकार की भारत नीति के प्रति नैतिक विरोध की प्रारंभ कब की गई थी? ये 17 अक्टूबर 1940 को प्रारंभ की गई थी। प्रथम सत्याग्रही कौन है? विनोबा भावे थे। द्वितीय सत्याग्रही कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू है। यानी कहने का मतलब है कि विनोबा भावे हैं किससे जुड़े हुए हैं? व्यक्तिगत सत्याग्रह से। अब देखिए क्रिप्स मिशन, आइए देखते हैं क्रिप्स मिशन।
आइए देखते हैं क्रिप्स मिशन 1942। देखिए इसका डेट भी इंपॉर्टेंट आपसे पूछ लिया जाता है कि क्रिप्स मिशन कब आया था, तो आप क्या बताएंगे? ये आया था 1942 को। देखिए आप ये समझिए कि क्रिप्स मिशन के अध्यक्ष कौन है? सर स्टेफोर्ड क्रिप्स है। देखिए इसमें ये कहा गया था कि आप युद्ध हो जाएगा, यानी कि उसमें हमने बताया था कि आपको कि उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा होता है और हमारे हमारे ऊपर ब्रिटिश सरकार का दबाव होता है कि हम उसमें युद्ध में भाग लें, तो तरह तरह की ची-, के चीज़ें हमारे लिए आती हैं। तो उसी उपलक्ष्य में हमारे लिए क्रिप्स मिशन भी आया था और कहा गया था कि देखिए कि जब युद्ध हो जाएगा तो युद्ध के बाद डोमिनियन राज्य का दर्जा भारत को मिलेगा, तो ये इसमें कहा गया था। और देखिए क्या है, संविधान निर्माती परिषद में ब्रिटिश भारत के प्रांतों के निर्वाचित सदस्य तथा देसी रियासतों के प्रतिनिधि इसमें शामिल हैं। संविधान निर्माती परिषद के गठन का भी इसमें उल्लेख है। वायसराय की नई कार्यकारी परिषद में भारतीय जनता के प्रमुख वर्गों के प्रतिनिधि इसमें शामिल हैं। अब देखिए, देखिए क्रिप्स मिशन को महात्मा गांधी ने क्या कहा है, यह उत्तर तिथि चेक है। देखिए ये, ये भी पूछा गया है, इनका कथन है कि उत्तर तिथि चेक महात्मा गांधी जी किसके संदर्भ में कहते हैं, तो आप क्या बताएंगे, वो क्रिप्स मिशन के संदर्भ में कहते हैं। अब देखिए क्रिप्स मिशन के साथ कांग्रेस के आधिकारिक वार्ताकार कौन-कौन है, पंडित जवाहरलाल नेहरू, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ये हैं आधिकारिक वार्ताकार हैं। अब देखिए क्रिप्स मिशन 1942 के कुछ मुख्य बिंदु हैं। देखिए क्या-क्या बिंदु हैं।
भारत के लिए इन्होंने क्या दिया, एक आश्वासन दिया। क्या कहा, देखिए, किसी बाहरी सत्ता के अधीन नहीं होगा। क्या बोला कि भारत के लिए इन्होंने क्या दिया, आश्वासन दिया कि किसी बाहरी सत्ता के अधीन नहीं होगा। संविधान इसमें देखिए निर्मित करने का अधिकार भारतीयों को होगा। युद्ध के बाद एक संविधान निर्माती परिषद का गठन होगा। संविधान निर्माती परिषद में ब्रिटिश भारत के प्रांतों के निर्वाचित सदस्य और देसी रजवाड़ों के नामांकित प्रतिनिधि, यानी कि ये दोनों इसमें शामिल हो गए। तो ये इनको मतलब भारत के लिए क्या किया, ये एक आश्वासन दिया। और देखिए देखिए नोट देखिए, महात्मा गांधी महात्मा गांधी महात्मा गांधी जी ने क्या कहा, सर्वोदय शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया। ये भी पूछा, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि सर्वोदय शब्द का प्रयोग सब सर्वप्रथम किसने किया, तो आप क्या बताएंगे, महात्मा गांधी जी ने किया है। अब देखिए विनोबा भावे, इन्होंने सर्वोदय समाज की स्थापना की और गांधी जी के आदर्शों के प्रचार के लिए भी इन्होंने किया है। नेक्स्ट देखिए भारत छोड़ो आंदोलन, ये भी डेट इंपॉर्टेंट है, भारत छोड़ो आंदोलन 1942। देखिए क्रिप्स मिशन भी आया था 1942 में और भारत छोड़ो आंदोलन भी 1942 में ही आया था। आइए देखते हैं। देखिए महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन का आह्वान करते हुए एक प्रस्ताव तैयार किया का और 14 जुलाई 1942 को कांग्रेस कार्य समिति की वर्धा बैठक में भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया। और उनका देखिए स्लोगन क्या है, नारा क्या है, करो या मरो। क्या है, देखिए ये भी पूछा गया है कि गांधी जी ने नारा कब दिया है करो या मरो का, तो, तो आप क्या बताएंगे कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्होंने ये नारा दिया था। अब देखिए भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित कुछ और, और देखते हैं हम लोग। देखिए कांग्रेस कार्य समिति बैठक, इनकी जो बैठक हुई थी 6 से 14 जुलाई 1942 के मध्य हुई थी। स्थान कहाँ था, वर्धा था। इसके अध्यक्ष कौन थे, अबुल कलाम आज़ाद अध्यक्ष थे। उस समय वो कांग्रेस अध्यक्ष थे, तत्कालीन कांग्रेस अध्यक्ष थे कौन, अबुल कलाम आज़ाद हैं। अब पारित प्रस्ताव कौन सा हुआ था, पारित प्रस्ताव भारत छोड़ो। भाग लेने वाले प्रमुख व्यक्ति कौन कौन से हैं, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, पट्टाभी सीतारमैया, doctor Rajendra Prasad, Mahatma Gandhi, J B Kripalani, G B Pant, Sarojini Naidu, doctor Prafulla Chandra Ghosh, Jawaharlal Nehru, Syed Mahmood, Vallabh Bhai Patel. तो ये सब भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लेने वाले व्यक्ति थे। देखिए कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि बताइए कि भारत छोड़ो आंदोलन में कौन भाग नहीं लिया है तो था, तो आप ये सब याद रखिएगा। आइए एक बार और रिपीट करते हैं। देखिए कौन कौन भाग लिए थे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, पट्टाभी सीतारमैया, महात्मा गांधी, J B Kripalani, G B Pant, Sarojini Naidu, doctor Prafulla Chandra Ghosh, Jawaharlal Nehru, Syed Mahmood, Vallabh Bhai Patel. तो ये सब थे भाग लेने वाले प्रमुख व्यक्ति। अब देखिए हम देखिए भारत छोड़ो आंदोलन का संकल्प, आइए हम लोग देखते हैं। देखिए इनका जो संकल्प है, आइए देखते हैं क्या है। देखिए भारत में ब्रिटिश शासन को इन्होंने क्या किया कि भारत में ब्रिटिश शासन को तत्काल समाप्त करने की मांग उठाई है। और देखिए, फांसीवाद और साम्राज्यवाद के सभी रूपों के विरुद्ध खुद को बचाने के लिए स्वतंत्र भारत की प्रतिबद्धता की घोषणा की है। और देखिए, अंग्रेजों की वापसी के बाद भारत की एक अंतरिम सरकार का गठन होगा और अंग्रेजी शासन के विरुद्ध सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रस्तावित होगा। तो ये थे भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जो भी संकल्प लिए थे, ये सब वो हैं। अब देखिए, अब ये देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन का प्रारंभ एवं इनकी कितनी प्रगति हुई है ये भी आप देखिए है। देखिए आप लोग, देखिए इनकी जो आरंभ तिथि है, कई बार पूछा गया है कि जो आरंभ है कब है, तो 9 अगस्त 1942 को आरंभ किया गया है। ये 9 अगस्त भी याद रखिएगा। ऑपरेशन जीरो आवर, गिरफ्तारी किसकी की गई? गांधी जी एवं कांग्रेस के अन्य शीर्ष नेताओं की गिरफ्तारी की गई थी। अब देखिए कैद स्थल और व्यक्ति, देखिए आगा खां पैलेस इन पूना में गांधी जी को रखा था और सरोजनी और सरोजनी नायडू को रखा गया था। और अहमदाबाद अहम अहमदनगर किला में जवाहरलाल नेहरू को, Abul Kalam Azad, Govind Ballabh Pant, doctor P C Ghosh, Pattabhi Sitaramayya, Syed Mahmud, J B Kripalani, इन सबको अहमदनगर किला में रखा गया था। लेकिन आगा खां पैलेस पूना में गांधी जी और सरोजनी नायडू को रखा गया था। नेक्स्ट देखिए बांकीपुर जेल पटना में किसको रखा गया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। और हजारीबाग में शिव कुमार और रामानंद को। सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन कौन सा था? बम्बई, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, संयुक्त प्रांत एवं मद्रास, ये सबसे ज़्यादा प्रभावित क्षेत्र था। ये भी आप ध्यान में रखिएगा। देखिए स्वतः स्फूर्ति आंदोलन, यानी कहने का मतलब है शीर्ष नेताओं की गिरफ्तारी के कारण ये और भी तेज हो गया हो गया। और देखिए रेडियो कांग्रेस रेडियो ये भी पूछा गया है कि, कि उषा मेहता, उषा मेहता, राम मनोहर लोहिया, तो इन्होंने रेडियो से प्रचार किया, आप ऐसे समझ सकते हैं। देखिए संचालन करने वाले छोटे से दल की भूमिका की महत्वपूर्ण ये सदस्य हैं उषा मेहता। और जो राम मनोहर लोहिया हैं ये नियमित रूप से प्रसारण किए हैं, तो ये भी ध्यान में रखिएगा कि उषा मेहता भी भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित थी। देखिए अब देखिए यहाँ पे छूट गया था ये अखिल भारतीय कांग्रेस कार्य समिति, इनकी जो बैठक हुई थी वर्ष 7 से 8 अगस्त 1942 को हुई थी। कहाँ पे स्थान हुई थी? ऐतिहासिक ग्वालियर टैंक बम्बई से हुई थी। विशेष वर्धा प्रस्ताव यानी कि भारत छोड़ो की यहीं से ही पुष्टि हुई है। और 8 अगस्त 1942 को वर्धा प्रस्ताव स्वीकार किया गया था और 9 अगस्त से भी हमने बताया था कि 9 अगस्त से ये 9 अगस्त 1942 से भारत छोड़ो आंदोलन ये लागू होता है। देखिए वर्धा प्रस्ताव स्वीकार हुआ, लेकिन थोड़े बहुत संशोधन के साथ। घोषणा क्या की गई कि भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ करने की। भारत छोड़ो प्रस्ताव, ये देखिए है प्रस्तावक कौन है, ये भी पूछा गया है कि भारत छोड़ो प्रस्ताव का के प्रस्तावक कौन है? जवाहरलाल नेहरू। समर्थन कौन कर रहे थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। और आलेख किसने किया है? महात्मा गांधी। इनके साथ नेहरू नेहरू जी थे। मौलाना आज़ाद के सहयोग से इन्होंने आलेख किया है। तो ये सब हमारा क्या था? अखिल भारतीय कांग्रेस कार्य समिति, जिनकी बैठक सात से आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को हुई थी। कहाँ से? ग्वालियर टैंक बम्बई से हुई थी। ये भी पूछा गया था कहाँ से? ग्वालियर टैंक बम्बई से हुई थी। और इसमें भारत छोड़ो की पुष्टि हुई है। अब यह हमारा प्रस्ताव इसी समय स्वीकार किया गया और लागू हमारा नौ अगस्त से हो गया। ये आप ध्यान में रखिएगा। यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए मैं आपको बार बार रिपीट करके बता रही हूँ। अब देखिए लुई फिशर के बारे में आपसे पूछा गया है, पूछा गया एक बार कि महात्मा गांधी के जीवनीकार कौन है, मतलब कौन है? तो इन, इन्होंने महात्मा गांधी के जीवनीकार भी लिखा है, तो कौन है ये? लुई फिशर है। ये एक अमेरिकी पत्रकार हैं। इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी जी के ये साथ हैं रहे और भारत की स्वतंत्रता की भी इन्होंने मांग की, भारत की स्वतंत्रता की भी इन्होंने मांग मांग की। तो ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है और ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे, देखिए करो या मरो का नारा दिया गया था, करो या मारो मरो का नारा दिया गया था किसके द्वारा? देखिए यूसुफ मेहर अली के द्वारा करो या मरो का नारा। देखिए जो ये करो मरो का जो नारा था यानी स्लोगन था, ये किसमें स्टार्ट किया था? मैंने बताया था कि भा, कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ये हुआ था, लेकिन इसको दिया किसने था? ये किसके द्वारा दिया गया था? ये यूसुफ मेहर अली के द्वारा ये दिया गया था। ये भी आप ध्यान में रखिएगा। भारत छोड़ो आंदोलन को वर्ष अठारह सौ सत्तावन के बाद सबसे गंभीर विद्रोह कहा गया था वायसराय लिन लिथ, लिन लिथगो ने। यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन को इन मतलब क्या हुआ था कि भारत छोड़ो जो आंदोलन था एक बहुत बड़े पैमाने पर हुआ था। इसमें लोगों के अंदर स्वतः एनर्जी आ जाती थी। क्यों क्यों आ गई थी एनर्जी? क्योंकि बहुत सारे जो नेता थे वो गिरफ्तार कर लिए गए थे, तो लोगों में एक राष्ट्रीय भावना जागृत हो गई थी, आप ऐसे समझ सकते थे। तो इन्होंने क्या कहा कि वायसराय लिन लिथगो ने क्या कहा कि अठारह सौ सत्तावन के बाद सबसे गंभीर विद्रोह था। विद्रोह किसको कहा था? भारत छोड़ो आंदोलन को कहा था। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण फरार हुए थे। कहाँ से फरार हुए थे? ये हजारीबाग सेंट्रल जेल में थे, वहीं से ये फरार हो गए थे। 1942 के, के भारत छोड़ो आंदोलन से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ रहा, राष्ट्रीय जो स्वयंसेवक संघ रहा ये पृथक रहा है। नेक्स्ट देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बम्बई में कहाँ किया गया था? बम्बई में कांग्रेस सम्मेलन में गांधी जी का संबोधन। पट्टाभी सीतारमैया के अनुसार वास्तव में गांधी जी उस दिन अवतार एवं पैगंबर की प्रेरक शक्ति से प्रेरित होकर भाषण दे रहे थे। यानी कहने का मतलब ये है कि जब बम्बई में कांग्रेस सम्मेलन में हुआ था तो गांधी गांधी जी के बारे में ये बोल रहे हैं, कौन बोल रहा है कि पट्टाभी सीतारमैया ये बोल रहे हैं कि उस दिन ऐसा लगा, यानी कि गांधी जी का एक ऐसा अवतार था कि जैसे पैगंबर की प्रेरक एवं शक्ति से प्रेरित होकर ये भाषण दे रहे थे, ऐसा उनको फील हुआ है, वो यही ये बोल रहे थे। बीमारी के आधार पर गांधी जी को रिहा किया गया। कब रिहा किया गया? 6 मई 1944 को बीमारी के आधार पर गांधी जी को रिहा कर दिया गया है। अब देखिए समानांतर सरकार की स्थापना, समानांतर सरकार की स्थापना देखिए तलचर, तलचर कहाँ है? उड़ीसा में। देखिए कहाँ कहाँ पे हुआ है समना, समानांतर सरकार की स्थापना? एक तलचर उड़ीसा में, बलिया, सतारा और तामलुक, ये यहाँ पे सब हुआ है समना, समानांतर सरकार की स्थापना। औसत उड़ीसा में कुछ समय तक, कुछ समय तक समानांतर सरकार यहाँ पे बनी है। और बलिया में अगस्त 1942 के बयालीस में बनी है। किसके नेतृत्व में? चित्तू पांडे के नेतृत्व में बनी है। नेक्स्ट देखिए सतारा में, सतारा कहाँ है? महाराष्ट्र में है। इसकी जो अवधि है उन्नीस सौ तिरालीस से, से मई 1946 तक था। इसमें देखिए विशेष क्या है, लंबे समय तक चलने वाली ये सरकार है बनी है सतारा में और प्रति सरकार नामकरण हुआ है। प्रमुख नेता कौन इसके? why we, why we Charan और नाना पाटिल इसके प्रमुख नेता। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना पूछे कि लंबे स-, कि सतारा में सबसे लंबे समय तक चलने वाली सरकार वहाँ पे बनी है। तामलुक मिदनापुर यहाँ पे बंगाल में। इसकी जो अवधि है दिसंबर उन्नीस सौ बयालीस से, बयालीस से अगस्त 1944 तक हुआ है। विशेष क्या है, जातीय सरकार तूफान पीड़ितों की सहायता के लिए कार्यक्रम प्रारंभ किए हैं। नेक्स्ट देखिए सुभाष चंद्र बोस और आज़ाद हिंद फौज के बारे में हम लोग कुछ आइए देखते हैं। आइए देखते हैं सुभाष चंद्र बोस के बारे में। देखिए सबसे पहले आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि भारत के बाहर, किसके बाहर? भारत के बाहर आज़ाद हिंद सरकार का गठन सुभाष चंद्र बोस ने कहाँ किया था? तो आप क्या बताएंगे? सिंगापुर में किया था। देखिए क्या हुआ था कि सिंगापुर में स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार, जिसको बोलते हैं आज़ाद हिंद सरकार का इन्होंने गठन किया था। कब किया था? 21 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस को इन्होंने गठन किया था। आइए इनके बारे में जानते हैं। देखिए इनका जो जन्म स्थान है कहाँ पे हुआ था? इनका जन्म कटक उड़ीसा में हुआ था। कब हुआ था? तो तेईस जनवरी, तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को कटक उड़ीसा में हुआ था। इन्होंने स्नातक की उपाधि वर्ष 1919 में कलकत्ता विश्वविद्यालय से इन्होंने प्राप्त की थी। भारतीय नागरिक सेवा वर्ष 1920 में इन्होंने उत्तीर्ण की थी और ये कांग्रेस के दो बार अध्यक्ष रहे हैं। एक बार थे ये वर्ष 1938 में और वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में, ये दो बार अध्यक्ष थे। इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की भी स्थापना की है, यानी कि इनको फॉरवर्ड ब्लॉक के, के संस्थापक भी बोला जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की कब इन्होंने किया है, तो कब बताएंगे आप? उन्नीस सौ उनतालीस में इन्होंने किया है। विशेष देखिए क्या है, वर्ष उन्नीस सौ तिरालीस में आज़ाद हिंद फौज की इन्होंने कमान संभाली है। उपाधि क्या है? इनको नेताजी बोला जाता है। देश नायक इनको कौन कहा है? रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा प्रदान किया गया है। शब्द क्या है? देश नायक है। महात्मा गांधी जी ने इनको क्या दिया है? देशभक्तों का देशभक्त महात्मा गांधी जी ने, ने इनको दिया है। देखिए ये सब इनकी उपाधि है, तो उपाधि से भी क्वेश्चन बनते हैं, तो आप इसको इग्नोर मत करिएगा, जरूर देख कर जाइएगा। अब देखिए इनका प्रसिद्ध नारा है, देखिए क्या है,
तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये इनका प्रसिद्ध स्लोगन है। ये बात ध्यान में रखिएगा कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, इनका ये प्रसिद्ध नारा है। नेक्स्ट देखिए, आज़ाद हिंद फौज के गठन की वास्तविक रूपरेखा क्या है। आइए देखते हैं कि इनकी वास्तविक रूपरेखा क्या है। देखिए, सबसे पहले आप ये ध्यान रखिए कि Indian National Army, Indian National Army ये कब गठन हुआ था इनका गठन, तो ये जब गठन हुआ था प्रारंभ में फरवरी या मार्च 1942 में कैप्टन मोहन सिंह द्वारा, और प्रथम डिवीजन की औपचारिक घोषणा थी, और जो कि कब घोषणा की गई, सितंबर 1942 की। अब नेक्स्ट आइए देखिए क्या है, काउंसिल ऑफ एक्शन। देखिए, देखिए बैंकॉक सम्मेलन हुआ था, कब हुआ था बैंकॉक सम्मेलन, ये 1942 जून 1942 में हुआ था। इसमें जो प्रस्ताव आया था, क्या आया था इनका कि काउंसिल ऑफ एक्शन और एक, एक का गठन किया गया था और दूसरा प्रतिनिधि समिति का भी गठन किया गया था, ये दोनों का गठन किया गया था। और इनका प्रदान किया गया दायित्व तो क्या है, देखिए इंडियन इंडिपेंडेंस लीग और इंडियन आर्मी और इंडियन नेशनल आर्मी के मध्य समन्वय तथा अधीक्षण करना ये इनका इन, इन, इनका दायित्व था। समझ गए, ये किसका था, तो ये सब था किसका, आज़ाद हिंद फौज के गठन की वास्तविक रूपरेखा। यानी कि क्या हुआ कि पहले इंडियन नेशनल आर्मी बनी, इंडियन नेशनल आर्मी बनी, फिर बैंकॉक सम्मेलन हुआ, बैंकॉक सम्मेलन हुआ, फिर इनमें ये बोला गया कि इंडियन इंडिपेंडेंस लीग और इंडियन नेशनल आर्मी के मध्य क्या हुआ, समन्वय तथा अधीक्षण हुआ। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट देखिए ये इंडियन नेशनल आर्मी, देखिए जुलाई, जुलाई 4 जुलाई 1943 को सुभाष चंद्र बोस द्वारा इंडियन नेशनल आर्मी का नेतृत्व ग्रहण कर लिया गया। अब ये जो सुभाष चंद्र बोस ने इंडियन नेशनल आर्मी का नेतृत्व अपने हाथ में ले लिया, यानी कि ये ग्रहण कर लिया कब, 1943 में। सुविधा के लिए इसे द्वितीय इंडियन नेशनल आर्मी की संज्ञा भी दी जाती है। इसे ही हिंदी में आज़ाद हिंद फौज कहा जाता है। ये आप ध्यान में रखिएगा। कहने, कहने का मतलब है कि सुविधा के लिए इसे द्वितीय इंडियन नेशनल आर्मी की संज्ञा भी दी जाती है और इसे ही हिंदी में आज़ाद हिंद फौज कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, लाल किला मुकदमा, ये भी पूछा जाता है कि लाल किला मुकदमा में कौन-कौन अभियुक्त है, तो कौन-कौन इसमें है, राशद, राशिद अली, प्रेम कुमार सहगल, गुरबख्श सिंह ढिल्लन, सहना, सहनवाज, ये सब इसमें अभियुक्त हैं। इनको क्या किया गया है, देखिए जो राशिद अली हैं इनको 7 वर्ष का कारावास दे दिया गया है। लेकिन और ये जो और भी बचे प्रेम कुमार सहगल, गुरबख्श सिंह ढिल्लन और शहनाज वाज, इनको आजीवन निर्वासन कर दिया गया है। अब देखिए इनका लाल किला मुकदमा कब चला है, 1945 में। इन अब देखिए नेक्स्ट, आज़ाद हिंद फौज बचाओ समिति, इसमें कौन-कौन से शामिल है, अभी पूछा गया है कि आज़ाद हिंद फौज बचाओ समिति में कौन-कौन प्रमुख सदस्य हैं, तो तेज बहादुर सप्रू, कैलाश नाथ काटजू, आसफ अली,
और प्रमुख और जवाहरलाल नेहरू, ये सब प्रमुख सदस्य हैं। नेतृत्व कौन कर रहे थे? भूला भा, भूला भाई देसाई, ये नेतृत्व कर रहे थे आज़ाद हिंद फौज बचाओ समिति का। समझ गए? इस प्रमुख सदस्य कौन कौन से? तेज बहादुर सप्री, सप्रू, कैलाश नाथ काटजू, आसफ अली, जवाहरलाल नेहरू, ये सब प्रमुख इसके सदस्य हैं। नोट देखिए, कमांडर इन चीफ आचिन लेक ने अपने विशेषाधिकारों का प्रयोग करते हुए लाल किला मुकदमे की सज़ा को माफ़ कर दिया। जो लाल किला मुकदमा था, ये सब जो सज़ा मिली हुई थी इनको माफ़ कर दिया। कमांडर इन चीफ आचिन लेक ने अपने विशेषाधिकारों को इन्होंने जो इनको मिला था विशेषाधिकारों का इन्होंने प्रयोग किया और जो इतना मुकदमा मुकदमा मिला था सज़ा, उन सबको इन्होंने माफ़ कर दिया है। अब देखिए नेक्स्ट कैबिनेट मिशन। आइए देखते हैं कैबिनेट मिशन 1946। देखिए इसका जो भारत में आगमन हुआ है 24 मार्च 1946 में इसमें इसका आगमन हुआ है। देखिए इसके शिष्टमंडल कौन है? एक अध्यक्ष है और एक सदस्य है। अध्यक्ष कौन है? लॉर्ड पैथिक लॉरेंस इसके अध्यक्ष है, जो कि भारत मंत्री है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि कैबिनेट मंत्री के अध्यक्ष कौन है, तो आप क्या बताएंगे? लॉर्ड पैथिक लॉरेंस है। सदस्य कौन है? स्टैफोर्ड क्रिप्स है, है जो कि बोर्ड ऑफ ट्रेड के अध्यक्ष हैं, और ए वी अलेक्जेंडर हैं जो कि नौसेना मंत्री हैं। सुझाव क्या दिया गया था? त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था, ये सुझाव दिया गया था। प्रस्ताव के प्रमुख बिंदु कौन-कौन से हैं? मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग अस्वीकृत कर दी। जो मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान की मांग की थी ये इसमें रिजेक्ट कर दिया गया था। भारत, और क्या कहा गया था कि भारत एक संघ होगा जिसमें ब्रिटिश भारत के प्रांत तथा देसी रियासतें शामिल होंगी। नेक्स्ट देखिए, संविधान सभा का गठन प्रांतीय विधानसभाओं तथा देसी रियासतों के प्रतिनिधियों द्वारा होगा। नोट देखिए, गांधी जी कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में पूरी तरह से थे। अब देखिए संविधान सभा मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, ये है, ये पॉलिटी के लिए भी हो जाता है और हिस्ट्री के लिए तो है ही है। देखिए इसकी प्रथम अधिवेशन पूछा जाता है कि प्रथम अधिवेशन के अस्थायी अध्यक्ष कौन बने हैं, तो अस्थायी अध्यक्ष बने हैं डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा बने हैं और स्थायी अध्यक्ष बने हैं राजेंद्र प्रसाद बने हैं। कब बने हैं? देखिए तिथि, तिथि कब है ये, है, तो नौ से तेईस दिसंबर 1946 में प्रथम अधिवेशन आया हुआ है, ये आप ध्यान में रखिएगा। 9 से 23 दिसंबर 1946 को प्रथम अधिवेशन आया था, जिसके अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा बने हैं और इस, फिर बाद में स्थायी अधिवेशन, वो स्थायी अध्यक्ष बने हैं राजेंद्र प्रसाद हैं। अब देखिए संविधान सभा के गठन से पूर्व की गतिविधियां क्या थीं? स्वराज विधेयक उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में संविधान सभा के सिद्धांत का सर्वप्रथम दर्शन किया था। बाल गंगाधर तिलक के निर्देशन में ये तैयार किया गया था। महात्मा गांधी, ये देखिए, फिर भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार ही होगा, ये महात्मा गांधी जी ये कहते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या है, मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू जब वर्ष 1924 में ब्रिटिश सरकार के सम्मुख संविधान सभा के निर्णय की मांग की। जो मोतीलाल नेहरू थे ये ब्रिटिश सरकार के सामने जाकर बोल थे कि संविधान निर्माण, संविधान सभा निर्माण करने की इन्होंने मांग की थी। अब देखिए एम एन रॉय औपचारिक रूप से संविधान सभा के विचार का प्रतिपादन किया है। यह भी क्वेश्चन पूछा गया है कि संविधान सभा के विचार का प्रतिपादन किसने किया है, वो भी औपचारिक रूप से, तो कोई आप बताएंगे एम एन रॉय। राय। जवाहरलाल नेहरू संविधान सभा के विचार को मूर्त रूप दिया है। नेक्स्ट देखिए कि कांग्रेस का फैजपुर अधिवेशन जो कि दिसंबर 1936 में हुआ था, संविधान के अर्थ तथा महत्व की व्याख्या की है। कैबिनेट मिशन प्लान कब आया था? 1946 में आया था। इसके अंतर्गत संविधान सभा का गठन किया गया था। देखिए ये थी इसकी संविधान सभा के गठन से पूर्व की गतिविधियाँ। आइए एक बार और हम आपको रिकॉल करवा दे रहे हैं रिवीजन से। देखिए क्या है कि संविधान सभा के सिद्धांत का सर्वप्रथम दर्शन बाल गंगाधर तिलक के निर्देशन तैयार हुआ। फिर महात्मा गांधी ने कहा कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा के अनुसार ही होगा। फिर मोतीलाल नेहरू ने ब्रिटिश सरकार के सम्मुख जाकर संविधान सभा के निर्माण की मांग की है। फिर एम एन रॉय ने संविधान वो औपचारिक रूप से संविधान सभा के विचार का प्रतिपादन किया है और जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा को मूर्त रूप दिया है। फिर कांग्रेस का जो फैजपुर अधिवेशन हुआ है इसमें संविधान के अर्थ और महत्व की व्याख्या की गई है। और फिर 1946 में कैबिनेट मिशन प्लान आया है जिसके अंतर्गत संविधान सभा के गठन गठन हुआ है। अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। देखिए कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा के चुनाव हुए हैं जुलाई 1946 में। संविधान सभा के निर्माण के लिए प्रत्येक प्रांत को 10 लाख लोगों के लिए एक प्रतिनिधि के अनुपात में जनसंख्या के सांप्रदायिक आधार पर स्थान दिए जाने की व्यवस्था थी। कैबिनेट मिशन योजना में संविधान सभा के लिए चुनाव दो सौ छियानवे सदस्य थे, जिनमें ब्रिटिश भारत के प्रांतों से, जिसमें निर्वाचित सदस्य सदस्य देखिए 208 भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के थे और तिहत्तर मुस्लिम लीग से थे और पंद्रह जो थे अन्य दल से, जिसमें स्वतंत्र उम्मीदवार थे। संविधान सभा में कुल 389 सदस्यों का प्रावधान था। कितने थे? 389 सदस्यों का प्रावधान था। अपने देखिए अंतरिम सरकार, अंतरिम सरकार गठन के लिए जो निमंत्रण भेजा गया था 12 अगस्त 1946 को, इसके द्वारा वायसराय लॉर्ड वेवेल द्वारा जवाहरलाल नेहरू को, किसको भेजा गया था? जवाहरलाल नेहरू को। घोषणा क्या की गई है? कब? 24 अगस्त 1946 को घोषणा की गई है जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में भारत की पहली अंतरिम राष्ट्रीय सरकार की। गठन कब किया गया है? दो सितंबर 1946 को गठन किया गया है। प्रारंभ में मुस्लिम लीग की भागीदारी नहीं थी। 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्यवाही दिवस हेतु सुनिश्चित किया गया है। अक्टूबर 1946 के मुस्लिम लीग के पाँच सदस्य अंतरिम सरकार को शामिल किया गया है। अब देखिए, अंतरिम सरकार 2 सितंबर 1946, अंतिम सरकार, अंतरिम सरकार का जो गठन हुआ है कब हुआ है? 2 सितंबर 1946 को, ठीक है। प्रारंभ में क्या हुआ था? मुस्लिम लीग, लीग ने भाग नहीं लिया था। और फिर क्या किया है कि 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्यवाही दिवस हेतु इन्होंने निश्चित किया है। और फिर अक्टूबर 1946 में मुस्लिम लीग के पाँच सदस्य शामिल हो गए हैं, बाद में ये शामिल हो गए हैं। अब देखिए, अब इसमें ये याद रखिएगा कि खाद्य एवं यानी अंतरिम सरकार में कौन बना है? खाद्य एवं कृषि मंत्री तो बने हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और रक्षा मंत्री बने हैं बलदेव सिंह। विदेश मामले हैं किसके अंतर्गत आते थे? जवाहरलाल नेहरू के अंतर्गत आते थे। तो ये सब में, में सरकार बने हैं। अब देखिए, देखिए इसमें कुछ नहीं था, यही था कि अंतरिम सरकार के लिए गठन के लिए निमंत्रण लॉर्ड वेवेल ने भेजा है किसको? जवाहरलाल नेहरू को। ये कब भेजा है? 12 अगस्त 1946 को। फिर घोषणा की है कि 24 अगस्त 1946 को किसके नेतृत्व में? जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में। फिर भारत की पहली अंतरिम राष्ट्रीय सरकार बनी है, ठीक है। तो यही सब था। जैसे देखिए भारत का संवैधानिक विकास, देखिए भारत का संवैधानिक विकास जब मैं आपको पढ़ा रही थी पॉलिटी तो उसमें मैंने बहुत अच्छे से बताया, बट कोई नहीं, इसमें से इसमें मैं एक बार फिर से आप लोगों को रिवीजन करा दे रही हूँ। देखिए आइए, भारत का संवैधानिक विकास, देखिए कंपनी के शासन हेतु प्रमुख अधिनियम कौन-कौन से हैं सबसे पहले हम ये देखेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट पढ़ेंगे, फिर पढ़ेंगे पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी का पढ़ेंगे, फिर आप क्या पढ़ेंगे, हम लोग पढ़ेंगे चार्टर एक्ट 1833 का। ये सब इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। फिर चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन में, फिर नेक्स्ट आ जाएगा ब्रिटिश ताज के शासनाधीन अधिनियम, किसके साथ? अब ब्रिटिश ताज के। तो आइए सबसे पहले हम पढ़ते हैं कंपनी के शासन हेतु प्रमुख अधिनियम, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में तिहत्तर। आइए देखते हैं, ब्रिटिश सरकार द्वारा ये पारित किया गया था और इसमें क्या कहा गया था कि कंपनी में व्याप्त भ्रष्टाचार और कुप्रशासन को दूर करना इसका प्रमुख उद्देश्य था। किसका? रेगुलेटिंग एक्ट का। आपसे पूछ लेता है रेगुलेटिंग एक्ट कब आया तो आप क्या बताएंगे? सत्रह सौ तिहत्तर। और इसका उद्देश्य क्या था? तो भ्रष्टाचार और कुप्रशासन को दूर करना। इसका प्रावधान क्या हो गया? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मद्रास प्रेसिडेंसी और बम्बई प्रेसिडेंसी को कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया है। जो मद्रास प्रेसिडेंसी और बम्बई प्रेसिडेंसी को कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया है। अब बंगाल का गवर्नर बना दिया गया है। बंगाल का गवर्नर को क्या बना दिया गया है? बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया गया है। अच्छा, आप ये बताइए कि बंगाल का गवर्नर जनरल सबसे पहला कौन है? मैंने आपको बताया है, आप बताइए कमेंट बॉक्स में इसका आंसर। इस और इसी टाइम इसमें सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई है। ये पूछा जाता है आपसे कि सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस रेगुलेटिंग एक्ट के तहत किया गया है, तो आप क्या बताएंगे? सत्रह सौ तिहत्तर रेगुलेटिंग एक्ट के तहत किया गया है। ओके, नेक्स्ट आइए आप बताइए पिस्ट इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी, इसके प्रमुख प्रावधान क्या है? अब जो कंपनी के मामलों में सरकारी नियंत्रण में वृद्धि हो गई, जो कंपनी के मामलों में सरकारी नियंत्रण जो था उसमें वृद्धि की गई, इनमें सरकारी कंट्रोल में वृद्धि कर दी गई। कंपनी के व्यापार में हस्तक्षेप की नीति अपनाई गई, जो कंपनी के व्यापार है उसमें हस्तक्षेप की नीति अपनाई गई। कंपनी के व्यापारिक एवं राजनीतिक कार्यों को एक दूसरे से अलग कर दिया गया, यानी कि राजनीतिक कार्यों को भी अलग कर दिया गया और व्यापारिक कार्यों को भी अलग कर दिया गया, दोनों के लिए अलग अलग बना दिया गया। बस इतना याद रखिए। अब नेक्स्ट देखिए चार्टर एक्ट सत्रह सौ छियासी, इसमें क्या कहा गया है कि गवर्नर जनरल को विशेष अवस्था में अपने परिषद के निर्णय को रद्द करने तथा अपने निर्णयों को लागू करने का अधिकार प्रदान किया गया है। यानी कि गवर्नर जनरल अगर चाहे तो अपने जो अपने जो निर्णय को वो रद्द कर सकता है और अपने निर्णय को वो लागू भी कर सकता है। ठीक है, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह इंपॉर्टेंट है, ये जो पॉइंट बताने जा रही हूँ। इसमें क्या है, कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार समाप्त हो गया है, लेकिन चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर कंपनी को, लेकिन किसको, देखिए कंपनी के जितने भी व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिए गए, लेकिन चाय और चीन के व्यापार को छोड़कर, ठीक है, चाय और भी चीन के साथ व्यापार को छोड़कर और सारे व्यापार को जो व्यापारिक अधिकारी थे वो समाप्त कर दिया गया है, ये आप ध्यान में रखिएगा। लेकिन हाँ, कंपनी को अगले बीस वर्षों के लिए भारतीय प्रदेशों तथा राजस्व पर नियंत्रण का अधिकार दिया गया है। लेकिन जब ये जो चाय और चीन के व्यापार को भी हम अगले बीस वर्षों में खत्म कर देंगे, ये ध्यान में रखिएगा। और हाँ, इसमें एक और चीज़ हुआ था, प्रथम बार शिक्षा पर खर्च का प्रावधान प्रति वर्ष एक लाख रुपए रखा गया। देखिए इसमें जितने पॉइंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट एक पॉइंट ये है कि कंपनी के व्यापारिक एक अधिकार को समाप्त कर दिया गया है, किसको छोड़कर, चाय और चीन के व्यापार के साथ छोड़कर। दूसरा पॉइंट क्या है, कंपनी को अगले बीस वर्षों के लिए भारतीय प्रदेशों तथा राजस्व पर नियंत्रण का अधिकार दिया गया है। तीसरा पॉइंट क्या है, प्रथम बार शिक्षा पर खर्च का प्रावधान प्रतिवर्ष एक लाख रुपए इसमें रखा गया है। नेक्स्ट देखिए क्या है, नेक्स्ट देखिए चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस। अब देखिए इसमें, इसमें देखिए अठारह सौ तैंतीस, देखिए यहाँ पे जो भी व्यापार थे चीन और चाय के साथ वो भी इसमें समाप्त कर दिए गए हैं। आइए देखते हैं, देखिए कंपनी के सभी वाणिज्यिक अधिकार समाप्त कर दिए गए हैं, कंपनी को केवल राजनीतिक कार्य करने का प्रावधान है। अब बंगाल का गवर्नर जनरल बंगाल का जो गवर्नर जनरल है वो अब, अब समूचे भारत का गवर्नर जनरल बन गया है। देखिए जो बंगाल का पहले गवर पहले गव, बंगाल का बंगाल का गवर्नर था तो बाद में उसको जो बना दिया गया था बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया था। अब बंगाल का जो गवर्नर जनरल रहेगा वो अब समूचे यानी पूरे भारत का गवर्नर जनरल बन जाएगा। अब आप बताइए, मैंने अभी पॉइंट डिस्कस किया है कि बंगाल का गवर्नर जनरल मतलब कि वो सबसे पहले आप ये बताइए कि भारत का पहला बंगाल का गवर्नर जनरल कौन है। सेकंड क्वेश्चन का आंसर आप ये दीजिए कि भारत का गवर्नर जनरल सबसे पहले किसको बनाया गया है, आप ये ये भी बताइए। नेक्स्ट देखिए इसमें क्या किया गया है, कानून बनाने के लिए गवर्नर जनरल की परिषद में एक कानूनी सदस्य सम्मिलित रूप से मैकाले को प्रथम विधि सदस्य के रूप में में इनको बनाया गया है। देखिए इसमें क्या किया गया है चेंजेस, जो बंगाल का गवर्नर जनरल था अब इनको पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया है और गवर्नर जनरल की परिषद में एक कानूनी कानूनी सदस्य भी सम्मिलित कर दिया गया है, जो कानून के रूप में कौन आया, प्रथम मैकाले आया है और सभी आ, आ, कंपनी के सभी वाणिज्यिक अधिकार समाप्त कर दिया गया है, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन, देखिए नियंत्रण बोर्ड और उसके अन्य अन्य पदाधिकारियों का वेतन सरकार द्वारा निश्चित होगा। यानी कि चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन में यह कहा गया है कि नियंत्रण बोर्ड और उसके अन्य पदाधिकारियों का जो वेतन है सरकार द्वारा निश्चित होगा। धन है, धन कंपनी देगी, कौन देगा कौन, धन कंपनी देगी। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट, डायरेक्टरों की संख्या जो है 24 से घटाकर 18 कर दी गई है, 6 क्राउन द्वारा मनोनीत किया जाएगा। अब हम देखेंगे नेक्स्ट दूसरा पॉइंट, ब्रिटिश ताज के शासनाधीन अधिनियम। अब ब्रिटिश ताज के शासनाधीन अधिनियम कौन कौन से हैं, आइए सबसे पहले हम देखेंगे। भारत सरकार सॉरी भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, क्या देखेंगे, भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन हम देखेंगे। देखिए इसमें क्या हुआ है कि जो भारतीय प्रशासन का जो नियंत्रण है कंपनी से छीन कर किसको दे दिया गया है, ब्रिटिश क्राउन को। देखिए अठारह सौ अट्ठावन इसलिए बोलते हैं क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जो भी शासन की बागडोर है वो ब्रिटिश क्राउन के हाथ में चली जाती है, कंपनी से छीन लेती है क्योंकि उन्हें डर है, उन्हें डर है, तो इसलिए जो भी है अब डायरेक्ट ब्रिटिश यहाँ पे आएंगे वो राज करेंगे। इसके भारत सचिव क्या है, देखिए भारत सचिव court of director and board of control दोनों के समस्त अधिकार भारत सचिव को प्रदान किए गए हैं, जो वहाँ पे बना दिए गए थे ब्रिटिश इंडिया एक्ट में कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बनेंगे और बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनेंगे, दोनों अलग अलग जो है, तो अब दोनों के समस्त अधिकार भारत सचिव को दे दिया गया है। नेक्स्ट देखिए भारत के गवर्नर जनरल का नया नाम क्या दिया जाएगा, वायसराय दिया जाएगा। भारत में ब्रिटिश क्राउन ताज का जो कि प्रत्यक्ष प्रतिनिधि होगा, जो वायसराय रहेगा वो भारत में ब्रिटिश क्राउन या ताज का प्रत्यक्ष प्रतिनिधि रहेगा। समझ गए आप लोग कि भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन का है, इससे पूछा जाता है तो आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ, देखिए इसमें क्या है, देखिए वायसराय को आपातकाल में अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई है और अध्यादेश लागू रहने की अधिकतम अवधि छह माह है। ये क्वेश्चन बना हुआ है, क्या बताइए कि अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस, आ, किस, किस में दिया गया था? आप क्या बताएंगे? भारत परिषद अधिनियम 1861 में दिया गया है। नेक्स्ट देखिए, वायसराय को परिषद को कानून बनाने की भी शक्ति दी गई, वायसराय की परिषद को कानून बनाने की भी शक्ति दी गई है। अब देखिए प्रधान लॉर्ड कैनिंग, ये भारत में विभागीय प्रणाली के जनक इनको माना जाता है, हैं। अब वो देखिए जो लॉर्ड कैनिंग को क्या माना जाता है, भारत में विभागीय प्रणाली के जनक माना जाता है। वायसराय की कार्यकारी परिषद का जो विस्तार है न्यूनतम छः तथा अधिकतम बारह अतिरिक्त सदस्यों की ये नियुक्ति होगी। बम्बई तथा मद्रास प्रांतों को पुनः प्रदान, पुनः अधिकार प्रदान किए गए हैं, जो छीन लिए गए थे रेगुलेशन एक्ट में, कलकत्ता के अधीन कर दिए गए थे, अब इनको पुनः अधिकार दे दिए गए थे। और ये क्या कर सके, ये अपने लिए कानून बना सके तथा संशोधन करने का भी इनको अधिकार दिया गया था। तो ये जो भी हो रहे हैं चेंजेस भारत परिषद अधिनियम 1861 में हो रहे हैं, ये सब पूछते हैं इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ। नेक्स्ट देखिए भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे में, देखिए अठारह सौ बानवे में, में क्या कहा गया था। देखिए इसमें एक क्वेश्चन अभी पूछा गया है कि बताइए किस भारत, किस अधिनियम में विधानमंडल के सदस्यों को बजट पर अपने विचार प्रकट करने का अधिकार प्रदान किया गया तो किसमें अठारह सौ बानवे में। सार्वजनिक हित के मामलों में विधानमंडल के सदस्यों को छः दिन की सूचना देकर प्रश्न पूछने का भी अधिकार है, यानी कि अगर सार्वजनिक हित के मामले में विधानमंडल के सदस्य आप आ, कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं, वो भी छः दिन की सूचना देकर। सीमित एवं अप्रत्यक्ष निर्वाचन का भी सिद्धांत इसमें स्वीकार है। देखिए भारत परिषद अधिनियम 1909 मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका अन्य नाम क्या है, मार्ले मिंटो सुधार 1909, 1909। देखिए 1909 में क्या कहा गया है कि सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की की व्यवस्था की गई है और इसमें केंद्रीय विधानमंडल के सदस्यों को बजट पर मत देने का अधिकार नहीं दिया गया है, बजट पर मत देने का अधिकार नहीं दिया गया है। देखिए प्रसिद्ध कथन है क्या है, गांधी जी ने क्या कहा है कि मार्ले मिंटो सुधार ने हमारा सर्वनाश कर दिया गया है और रैमजे मैकडोनाल्ड ये सुधार प्रजा, ये क्या कहते हैं, ये सुधार जो है प्रजातंत्रवाद और नौकरशाही के मध्य एक अधूरा और अल्पकालीन समझौता था। ये रैमजे मैकडोनाल्ड कहते हैं। क्यों इसको गांधी जी ने कहा कि सर्वनाश कर कर दिया गया, क्योंकि इसमें मुस्लिमों के लिए अलग से निर्वाचन मंडल की व्यवस्था की गई थी, इसमें मतलब इसकी मांग स्वीकार कर ली गई थी, आप ऐसे समझ सकते हैं। देखिए भारत शासन अधिनियम 1919, इसका अन्य नाम क्या है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। देखिए मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार इसका नाम है और मार्ले मिंटो सुधार 1909 का नाम है, ध्यान रखिएगा। इसमें क्या किया जाता, किया गया है, प्रांतों में।
किसमें? प्रांतों में द्वैध शासन का प्रारंभ किया गया है और पहली बार उत्तरदायी शासन शब्दों का भी प्रयोग किया गया है। पहली बार पहली बार उत्तरदायी शासन शब्दों का भी प्रयोग, स्पष्ट प्रयोग किया गया है। प्रांतीय विषय एक है एक है आरक्षित विषय और एक है हस्तांतरित विषय, इसमें दोनों में विभाजित कर दिया गया है। अधिनियम का आधार क्या है? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट, ये अधिनियम का आधार है। अब देखिए नेक्स्ट है भारत शासन अधिनियम 1935, इसके प्रावधान क्या है? इसका देखिए गठन, संघीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया है जो आप जानते हैं अभी। अखिल भारतीय संघ की स्थापना की गई है। द्वैध शासन, देखिए द्वैध शासन कहाँ लगा था? प्रांतों में लगा था। अब प्रांतों से समाप्त करके केंद्र में लागू हो गया। वहाँ पे 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रांतों में द्वैध शासन लगा था, लेकिन यहाँ पे द्वैध शासन है समाप्त कर दिया गया और केंद्र में लागू कर दिया गया। स्वायत्तता प्रांतों को दी गई है। उत्तरदायी शासन जो है प्रांतों को और दोहरे शासन के स्थान पर उत्तरदायी शासन लाई गई है प्रांतों को और दोहरे शासन के स्थान पर। गवर्नर अध्यादेश जारी करने का उनको अधिकार दिया गया है। विस्तार सांप्रदायिक तथा वर्गीय मतदाता मंडलों का आधार स्रोत क्या है? भारत के वर्तमान संवैधानिक ढांचे का काफी हद तक इसका आधार स्रोत है। द्विसदनी केंद्रीय विधानमंडल, द्विसदनी जो है, जो केंद्रीय विधानमंडल है ये द्विसदनी है। अब देखिए शक्तियों का जो विभाजन है, केंद्र एवं प्रांतों के बीच शक्तियों का विभाजन किया गया। स्थापना फेडरल न्यायालय न्यायालय की स्थापना किसकी की गई? फेडरल न्यायालय की स्थापना की गई। देखिए जवाहरलाल नेहरू का कथन आइए हम लोग देखते हैं। देखिए एक कार, एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है। सेकंड देखिए गुलामी का अधिकार। थर्ड देखिए दासता का आज्ञा पत्र, अनुदेश प्रपत्र, अंतर्वृष्ट। नेक्स्ट देखिए राज्य की नीति के निदेशक तत्व के रूप में समाविष्ट। तो ये सब है मैं जवाहरलाल नेहरू के कथन। भारत के संविधान में संविधान में वर्ष 1950 में क्या बोला, राज्य के नीति के निदेशक तत्व के रूप में समाविष्ट किया है कि भारत के संविधान में वर्ष 1950 में। नोट देखिए कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन जब 1936 में भारत शासन अधिनियम 1935 क्या कर दिया गया था, इसको रिजेक्ट कर दिया गया था, अस्वीकृत कर दिया गया था। अब देखिए नेक्स्ट भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस आइए हम देखते हैं। ये देखिए अब देखिए इसमें अविभाजित भारत का विभाजन कर भारत एवं पाकिस्तान दो स्वतंत्र अधिराज्यों की स्थापना की। ठीक है, तो उनका जो पहले पहले जो भारत एक बहुत बड़ा था, अब उसको विभाजन करके दो अधिराज्य की भी स्थापना की है, दो स्वतंत्र अधिराज्य की स्थापना की है। एक बना है भारत बना है, एक पाकिस्तान बना है, ये सब आप लोग जानते हैं। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश संप्रभुता की समाप्ति कर दी गई है। दोनों अधिराज्यों की संविधान निर्माती सभा को संविधान बनाने का अधिकार, जो दोनों अपना अलग अलग संविधान बना सकते हैं। दोनों अधिराज्यों को ब्रिटिश राष्ट्रमंडल से अलग होने की स्वतंत्रता हो गई है। भारत का राज सचिव पद समाप्त कर दिया गया है। तो ये कब किया गया, गया था कि ये भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस का है। अब देखिए कुछ हैं विविध मिसलेनियस। देखिए अरुणा आसफ अली, अरुणा आसफ अली के बारे में आइए हम लोग कुछ देखते हैं। देखिए ये राष्ट्रवादी नेत्री थी, स्वतंत्रता सेनानी थी, मूल नाम अरुणा गांगुली था। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के भूमिगत आंदोलन की प्रमुख संगठन कत्री हैं। महत्वपूर्ण भूमिका जो निभाई है कम्युनिस्ट पार्टी की महिला wing National Federation of Indian Women के गठन में। और नेक्स्ट देखिए उन्नीस सौ अट्ठावन में दिल्ली नगर निगम की मेयर ही निर्वाचित हुई हैं। इसका जो प्रकाशन है पैट्रियाट समाचार पत्र लिंक पत्रिका, तो ये इसका प्रकाशन है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हम देखेंगे आधुनिक भारतीय इतिहास, कुछ मिसलेनियस तथ्य देखते हैं। आइए देखते हैं हम लोग। देखिए जो तथ्य होते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, मैंने आपको कई बार बताया। आइए देखते हैं एक एक करके। लॉर्ड माउंटबेटन ने भारत विभाजन के लिए उत्तरदायी ठहराया था किसको? मोहम्मद अली जिन्ना ने। यानी कहा था, माउंटबेटन ने क्या कहा था कि भारत विभाजन के लिए कौन जिम्मेदार है, तो मोहम्मद अली जिन्ना को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के आधिकारिक इतिहासकार थे कौन थे? डॉक्टर पट्टाभी सीतारामैया, ये आधिकारिक इतिहासकार थे। गुट निरपेक्ष देशों का प्रथम शिखर सम्मेलन सितंबर 1961 में आयोजित किया गया बेलग्रेड में। नेक्स्ट देखिए, भारत ने सेना भेजकर गोवा को मुक्त कराया वर्ष 1961 में। अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में कलकत्ता विश्वविद्यालय के प्रथम स्नातक थे कौन थे? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय एंड जदुनाथ बोस। कौन थे? अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में कलकत्ता विश्वविद्यालय के प्रथम स्नातक कौन थे? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय और जदुनाथ बोस थे। भारत में प्रथम उन्नीस सौ सत्तावन में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई है केरल में। अठारह सौ छाछठ और सड़सठ में उड़ीसा में पड़े भीषण अकाल को क्या कहा गया था? सम, प्रकोप का समुद्र कहा गया था। अकाल पड़ा था तो उनको बोला गया था प्रकोप का समुद्र। उड़ीसा अकाल के बाद एक समिति नियुक्त हुई थी सर जॉर्ज कैंपबेल की अध्यक्षता में। उन्नीसवीं शताब्दी के आरंभिक वर्षों में पिंडारियों के तीन प्रमुख नेता कौन थे? चीतू, बासिल मुहम्मद और करीम खां, ये पिंडारियों के तीन प्रमुख नेता थे। सात जुलाई अठारह सौ छियानवे को बम्बई के वाटसन होटल में मार्बल ऑफ द सेंचुरी के नाम से भारत में पहला सिनेमा शो आयोजित किया गया था। कहाँ पे? फ्रांस द्वारा। किसके द्वारा? फ्रांस द्वारा। फ्रांस में ये फ्रांस के हैं ल्यू ल्यूमिएरे बंधुओं, ल्यू ल्यूमिएरे बंधुओं ये फ्रांस के हैं। इन्हीं के द्वारा वाटसन होटल, बम्बई के वाटसन होटल में मार्बल ऑफ द सेंचुरी के नाम से भारत में पहला सिनेमा शो आयोजित किया गया था। किसके द्वारा? ल्यूमिएरे बंधुओं, जो कि फ्रांस के हैं। प्रथम राष्ट्रवादी नेता जिन्होंने जनता से निकट संबंध स्थापित करने का प्रयत्न किया, बाल गंगाधर तिलक। जय जवान जय किसान का प्रसिद्ध नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री दिए थे। ये इनका प्रसिद्ध नारा था। भारत का आर्थिक विकास गांधी जी ने कौन कौन से किए थे? लघु कुटीर, लघु कुटीर उद्योगों के विकास पर बल दिया था। जवाहरलाल नेहरू जो थे भारी औद्योगिकरण के पक्ष थे। गांधी गांधी जी ये चाहते थे कि जो लघु कुटीर हम लोग स्टार्ट करें, जिसमें उद्योगों के विकास पर बल दिया था, लेकिन जवाहरलाल नेहरू चाहते थे कि भारी औद्योगिकरण नहीं चाहते थे। नेक्स्ट देखिए, राइटर्स बिल्डिंग्स, ये कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है। मुख्यमंत्री कार्यालय इसी भवन में स्थित है। निर्माण का उद्देश्य क्या है? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जूनियर सर्वेंट्स राइटर्स के लिए लिए ये बनाया गया था। वास्तुविद कौन है? थॉमस ली। यानी ये सब ऐसे देख लीजिए, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। राइटर्स बिल्डिंग ये मुख्यमंत्री कार्यालय इसी भवन में स्थित है, आप ऐसे समझ सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, भारत का विभाजन एवं स्वतंत्रता। अब देखिए क्लीमेंट आर इटली, क्लीमे, क्लीमेंट आर इटली के बारे में आइए हम जानते हैं, आइए देखते हैं। कार्यकालीन का है 1945 से उन्नीस सौ इक्यावन में, यानी कहने का मतलब ये है कि ये सब जो हैं भारत के विभाजन और स्वतंत्रता के लिए जिम्मेदार हैं। अब देखिए, ये ब्रिटिश प्रधानमंत्री है क्लीमेंट आर इटली। भारत की स्वतंत्रता के समय ये ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे। घोषणा 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को किए थे। हाउस ऑफ कॉमन्स में जून 1948 के पहले ही उत्तरदायी लोगों को सत्ता हस्तांतरित करके करने के उपरांत भारत छोड़ देंगे, यानी कि ये यही कहे थे। ये वहाँ पे हाउस ऑफ कॉमन्स में इन्होंने घोषणा की थी कि जून 1948 से पहले ही हम लोग उत्तरदायी लोगों को सत्ता देकर हम भारत छोड़ देंगे। बयान देखिए क्या है, ब्रिटिश सरकार भारत के विभाजन के लिए उत्तरदायी नहीं है। ये कहते हैं जो भारत भारत का जो विभाजन है इसे ब्रिटिश सरकार कोई को उत्तरदायी कोई नहीं ठहराया गया, यानी कि वो कोई जिम्मेदार नहीं है। नियुक्ति क्या है? बेबेल के स्थान पर माउंटबेटन की नियुक्ति की गई वायसराय पद पर। नेक्स्ट देखिए क्या है, नेक्स्ट देखिए लॉर्ड माउंटबेटन यही आती है, पद ग्रहण किए थे 24 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में। निष्कर्ष क्या निकला? इन्होंने भारत का बंटवारा करा दिया और पाकिस्तान की स्थापना की गई, आवश्यक अब हो गई। देखिए माउंटबेटन योजना आई है, ये एग्जाम पूछा गया है कि माउंटबेटन योजना कब आई है, तो 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन योजना आई है। इटली के वक्तव्य के दायरे में तैयार भारत विभाजन की योजना आ गई है। इटली के वक्तव्य के दायरे में तैयार भारत विभाजन की योजना आ गई है। बाल्कन प्लान गुप्त नाम वैकल्पिक योजना। गठित सीमा आयोग पंजाब सीमा आयोग जिसके अध्यक्ष थे सिरिल, सिरिल रेडक्लिफ, ये बंगाल सीमा आयोग के भी अध्यक्ष थे। पंजाब सीमा आयोग के भी अध्यक्ष थे, बंगाल सीमा आयोग के अध्यक्ष थे, ये दोनों सिरिल रेडक्लिफ है। अब देखिए गांधी जी से इन्होंने प्रथम मुलाकात की 31 मार्च 1947 को। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल है ये। पूछा जाता है आपके एग्जाम में कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन है, तो आप बताएंगे लॉर्ड माउंटबेटन है। नेक्स्ट देखिए कुछ और कथन है, आइए देखते हैं। आर कोपलैंड का कथन क्या है? भारतीय राष्ट्रवाद तो अंग्रेजी राज्य की ही संतति थी। के एम पणिक्करम, के एम पणिक्कर का कथन क्या है? ब्रिटिश शासन की सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि भारत का एकीकरण था। डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू का विचार क्या था? राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण। ये सब, अ, कथन थे। नेक्स्ट आइए देखते हैं हम लोग।
देखिए, भारत के विभाजन का जो प्रस्ताव है स्वीकृत किया गया है कांग्रेस महासमिति द्वारा 15 जून 1947 को दिल्ली में। इस सम, उस समय कांग्रेस के जो अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी थे। प्रस्तुत किया है गोविंद बल्लभ पंत द्वारा। समर्थन कौन किया है? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद द्वारा समर्थन दिया गया है। नेक्स्ट देखिए, कांग्रेस जो अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी थे, ये थे नवंबर 1946 से नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस तक। फिर नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस में जे बी कृपलानी ने त्यागपत्र दिया था। फिर जे बी कृपलानी के त्याग पत्र के बाद डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसके अध्यक्ष बन गए। फिर 1948 में पट्टाभी सीतारमैया बने। फिर आप देखिए 1950 में पुरुषोत्तम दास टंडन बने। फिर उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ चौवन के पंडित जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष बने। तो ये थे इसके कांग्रेस अध्यक्ष। भी पूछा जाता है कि आपसे कि स्वतंत्रता के समय कौन थे, स्वतंत्रता के समय कौन थे अध्यक्ष, ठीक है, ये इससे क्वेश्चन बनता नहीं। देखिए 14 से 15 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को संपन्न अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक में खान अब्दुल गफ्फार खान, जिन्हें सीमांत गांधी भी बोला जाता है, ने मतदान किया था किसका? भारत विभाजन के पक्ष में, भारत विभाजन के विपक्ष में इन्होंने मतदान किया था। नेक्स्ट देखिए, पंजाब प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर किचलू थे, विभाजन के प्रबल विरोधी, यानी कि ये सब विभाजन के प्रबल विरोधी थे, कोई नहीं चाहता था कि विभाजन हो। 1948 से 1950 के दौरान स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय और अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? सी राजगोपालाचारी, ये भी पूछा गया है। स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि मंत्री बी आर अंबेडकर। भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन की सत्ता किस थी? लेबर पार्टी की। भारतीय स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के जो महाराजा थे जॉर्ज षष्ठ महाराजा थे। तो ये सब आप ध्यान में रखिएगा। अब आइए कुछ देखते हैं हम लोग मिसलेनियस टॉपिक, जिसमें पत्रिकाएं, पुस्तकें और उनके लेखक, इसे क्वेश्चन बन जाते हैं। अब आइए देखते हैं अमार सोनार बांग्ला गीत, इसकी जो रचना की गई थी 1905 में की गई थी, किसके द्वारा? रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा। बंग बंग भंग आंदोलन के दौरान की गई थी। तो संगीत क्या है? गगन हरकारा के गीत अमी अमी कोढ़े पाबो तार से प्रेरित होकर प्रथम दस पंक्तियाँ हैं। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में बांग्लादेश द्वारा राष्ट्रगान के रूप में स्वीकार कर लिया गया है अमार सोनार बांग्ला गीत। अंग्रेजी अनुवादक कौन है? सईद अली एहसान अंग्रेजी वादक। देखिए गांधी, महात्मा गांधी जी की कुछ पुस्तकें हैं। ये देखिए हिंद स्वराज जो हैं ये गुजराती भाषा में है। ब्रिटिश संसद की बाज और बेस्या से तुलना की गई है। गोखले माई पॉलिटिकल गुरु, ये भी इनकी पुस्तकें हैं। जैसे देखिए कुछ पुस्तकें हैं और हैं और लेखिकाएं जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए Mahatma Gandhi, the story of my experiments with truth, Chittaranjan Das जिसे सी आर दास बोलते हैं, India for Indians, India for Indians, doctor P Mishra, living an era, Aurobindo Ghosh, the foundations of Indian culture, Bhagat Singh मैं अनिश्वरवादी क्यों हूँ, lady Catherine Mayo, mother India, Ram Manohar Lohia, guilty men of India's partition, Dominique, Dominique Lapierre and Larry Collins, free, freedom at midnight, W A Fairservice, the roots of ancient India. देखिए इसमें आपको याद क्या रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप ये याद रखिए महात्मा गांधी जी का, चितरंजन दास का, अरविंद घोष का, भगत सिंह का, राम मनोहर लोहिया और W A, W A Fairservice का। तो ये सब आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, आइए देखते हैं कुछ लेखिका हैं और कुछ और पुस्तकें हैं जो कि पूछी जाती हैं। देखिए बंकिम चंद्र चटर्जी, इनकी जो पुस्तकें हैं Durgesh Nandini, Abul Kalam Azad, India, India wins freedom, Bal Gangadhar Tilak, Shrimad Bhagavad Gita Rahasya, Lala Lajpat Rai, unhappy India. तो ये सब ध्यान में आप रखिएगा। मनु बहन, बापू my mother, Raja Ram Manohar, Raja Ram Mohan Roy, precepts of Jesus, W W Hunter, the Indian Musalmans, Valentine Chirol, Indian unrest, Subhash Chandra Bose, the Indian struggle, Jayaprakash Narayan, Jayaprakash Narayan towards struggles, और नेक्स्ट देखिए Hugh Toye, the springing tiger, the Rajendra, doctor Rajendra Prasad, Indian divided, Michael Madhusudan Dutt, the, the captive lady, Sarojini Naidu, the broken wing, Sachindra Nath Sanyal, Bandi Jeevan. देखिए ये सब आप दो तीन, दो से तीन बार पढ़ेंगे ना तो आपको याद हो जाएगा। एम जी देवा सहायम, भारत की दूसरी स्वतंत्रता, अ, ले general Brijmohan Kaul, the untold story, Aurobindo Ghosh, the life divine, Raf-, Rafiq Zakaria, the man who divided India, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये सब दो, दो से तीन बार आप पढ़ेंगे और मैं थोड़ा सा पीडीएफ, अ, कुछ जो मुझे लगेगा इंपॉर्टेंट मैं शेयर कर दूंगी, तो उससे भी आप रिवीजन कर सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट, राष्ट्र कवि मैथिली शरण गुप्त की रचनाएं, इनकी क्या क्या है कभी भी पूछ लेता है, ठीक है। भारत भारती, ये मैथिली शरण गुप्त की रचनाएं हैं। पंचवटी, साकेत, यशोधारा, जयद्रथवध। जवाहरलाल नेहरू की पुस्तकें कौन सी है? Discovery of India, glimpses of world history, ये सब जवाहरलाल नेहरू जी की पुस्तकें हैं। नेक्स्ट देखिए कुछ और मिसलेनियस है, कुंभ मेला। देखिए कुंभ मेला, देखिए इस कहाँ कहाँ पे लगता है? चार जगह लगता है। कहाँ पे? देखिए हरिद्वार, प्रयागराज, उज्जैन और नासिक में लगता है। हरिद्वार कहाँ पे है? गंगा नदी के तट पर है। कि कहाँ पे, कौन से राज्य में? उत्तराखंड में है। प्रत्येक वर्ष मेला आयो-, आयोजित होता है। प्रत्येक छठे वर्ष को बोलते हैं अर्ध कुंभ मेला और प्रत्येक बारहवें वर्ष में मो-, को बोलते हैं पूर्ण कुंभ या कुंभ मेला बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए प्रयागराज, प्रयाग, प्रयागराज में गंगा भी है, यमुना भी है और आदर्श सरस्वती नदी के संगम पर, तो प्रयागराज उसको बोलते हैं। ये उत्तर प्रदेश में है।
प्रत्येक वर्ष मेला आयोजित हो होता है। प्रत्येक छठे वर्ष को अर्ध कुंभ मेला बोलते हैं। प्रत्येक बारहवें वर्ष को पूर्ण कुंभ या कुंभ मेला बोलते हैं। उज्जैन कहाँ है? पूछा जाता है उज्जैन क्षिप्रा नदी के तट पर उज्जैन है, ये मध्य प्रदेश में है। प्रत्येक वर्ष मेला आयोजित किया जाता है। छठे वर्ष को प्रत्येक अर्ध कुंभ और प्रत्येक बारहवें वर्ष को पूर्ण कुंभ या कुंभ मेला। नासिक गोदावरी नदी के तट पर नासिक है, है कहाँ पे? महाराष्ट्र में है। यहाँ भी मेला आयोजित होता है और प्रत्येक छठे वर्ष को अर्ध कुंभ मेला, प्रत्येक बारहवें वर्ष को पूर्ण कुंभ या कुंभ मेला बोलते हैं। देखिए देखिए बारह कुंभ या पूर्ण कुंभ मेले के बाद अर्थात एक सौ चालीसवें वर्ष आयोजित होने वाला मेला महाकुंभ कहलाता है। आप देखिए जो बारह कुंभ हो, बारह कुंभ, बारह कुंभ जब पड़ जाएगा, यानी कि जो बारह कुंभ के बाद के कौन सा वर्ष पड़ेगा, एक सौ चालीसवें वर्ष में होने वाला जो भी मेला होगा उसको बोलेंगे महाकुंभ बोलते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने प्रयागराज में वर्ष उन्नीस सौ वर्ष दो हज़ार उन्नीस में लगने वाले अर्ध कुंभ का नाम बदल कर कुंभ तथा प्रत्येक बारह वर्ष पर होने वाले कुंभ का नाम बदल कर महाकुंभ कर दिया गया है। यानी कहने का मतलब है कि ये जो बारह वर्ष पे लगता है उसको महाकुंभ, महाकुंभ कर दिया गया है और जो, जो छः वर्ष पे लगता था अर्धकुंभ तो उसको कुंभ बोल दिया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने इसको बदल दिया है। नेक्स्ट देखिए चार मठ है, कौन कौन से? देखिए चार मठ है। एक है ज्योतिष मठ जिसको जोशी मठ बोलते हैं, ये उत्तराखंड में है। है कहाँ पे? उत्तर दिशा में। गोवर्धन मठ है, ये पूरी उड़ीसा में है, पूरब की ओर है। द्वारिका पीठ, द्वारिका गुजरात में, द्वारका पीठ द्वारका ये गुजरात ये पश्चिम में है। श्रृंगरा श्रृंगेरी श्रद्धा पीठम ये श्रृंगेरी कर्नाटक दक्षिण में है। चार मठ है, चार स्थानों पे है। इसकी स्थापना जो की गई थी आदि शंकराचार्य द्वारा ये की गई थी। अब देखिए कुछ परंपरागत पुरस्कार है, ये हम लोग सब देखते हैं, ये सब मिसलेनियस टॉपिक है, हाँ, पर इससे क्वेश्चन बनते हैं, आप जानते होंगे मिसलेनियस टॉपिक से। कालिदास सम्मान नामक पुरस्कार प्रदान किया जाता है कला के क्षेत्र में। भारतीय औद्योगिक तथा वैज्ञानिक अनुसंधान परिषद द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार प्रदान किया जाता है विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए 45 वर्ष तक के शोधकर्ताओं को दिया जाता है। फिलीपींस के रेमन फिलीपींस के रेमन मैग्सेसे फाउंडेशन द्वारा स्थापित वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में मैग मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्तकर्ता प्रथम भारतीय कौन थे? आचार्य विनोबा भावे थे। द्रोणाचार्य पुरस्कार प्रदान किया जाता है खेल कूद के उत्कृष्ट प्रशिक्षण हेतु। खेल कूद में उत्कृष्टता के लिए दिए जाने वाला भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा? मेजर ध्यानचंद पुरस्कार है। पूर्व में राजीव गांधी इसको बोलते थे, खेल रत्न पुरस्कार है। अब नेक्स्ट देखिए पद्मश्री सम्मान, पद्मश्री सम्मान पाने वाली पहली भारतीय अभिनेत्री कौन है? नरगिस दत्त। मैंने बताया जो पहली हो वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। बुकर पुरस्कार जीतने वाले भारतीय मूल के प्रथम व्यक्ति कौन है? बी एस नायपाल हैं। व्यास सम्मान पाने वाले प्रथम महिला चित्रा चित्रा मुदगल हैं। ज्ञानपीठ ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला साहित्यकार कौन है? आशापूर्णा देवी हैं। ऑस्कर पुरस्कारों के लिए नामांकित पहली भारतीय फिल्म कौन सी है? Mother India. अब देखिए भारत रत्न पुरस्कार, भारत का ये जो है सब सर्वोच्च नागरिक सम्मान होता है। इसकी जो स्थापना हुई है 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को स्थापना हुई है। प्रथम भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति कौन है? Doctor Sarvepalli Radhakrishnan, C Rajagopalachari, C V Raman, ये सब भारत रत्न पाए हुए हैं। जैसे देखिए भारत के शास्त्रीय नृत्य देखिए, इनके जो देखिए भारत के शास्त्रीय नृत्य की जो संख्या है वो आठ हैं। भारतनाट्यम, कथक, कुचिपुड़ी, मोहिनीअट्टम, कथकली, कथकली, उड़ीसी, मणिपुर और सत्रिया, ये सब आप देख रहे हैं। ये देखिए कथक आप देख रहे हैं, कथक ये उत्तर प्रदेश में है। सत्रिया ये देखिए हमारे कहाँ है, मणिपुर बताइए, मणिपुरी मणिपुर में है। उड़ीसा वो उड़ीसा में उड़ीसी, उड़ीसी है। कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी कहाँ है? ये आंध्र प्रदेश में है। तमिलनाडु में भरतनाट्यम है। कथकली केरल में है। कथकली और, और मोहिनीअट्टम ये दोनों केरल में है, ठीक है। और ये, ये सत्रिया असम में है। इनके अब देखिए नेक्स्ट देखिए मंदिर आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये मंदिर ये उत्तर प्रदेश में धमेक स्तूप सारनाथ है। ये बिहार में महाबोधि मंदिर है। यहाँ पे देखिए राजा रानी मंदिर है, यहाँ पे राजा रानी है उड़ीसा में। आंध्र प्रदेश में, में आप देखिए श्री भीमेश्वर स्वा-, स्वामी वरी देवस्थानम दशरामम है। बृहदीश्वर मंदिर तमिलनाडु में है। कर्नाटक में श्री विद्या शंकर मंदिर है। कैलाश मंदिर एलोरा ये महाराष्ट्र में है। गुजरात में सूर्य मंदिर मोढेरा है। कंदरिया महादेव मंदिर ये मध्य प्रदेश में है। तो ये सब प्रमुख मंदिर थे, ठीक है। देखिए अब से ये पूरा हमारा ये था पूरा कंप्लीट मॉडर्न हिस्ट्री, भारत का आधुनिक इतिहास, ये पूरा कंप्लीट हो गया है। देखिए लेक्चर देखने के बाद आप लोग फीडबैक जरूर शेयर करेंगे, आपको लेक्चर कैसा लगा। देखिए मैंने आपको बताया कि एग्जाम देने, देने जाने से पहले आप इस सीरीज को जरूर देख कर जाएँ। आप खुद देख के जाएंगे आपको खुद लगेगा कि कितना हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, बहुत कम टाइम पे कितना अच्छा रिवीजन हो जाएगा। Okay friends, thank you.